हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप लोग? होप आप सब बढ़िया होंगे बच्चों, मैं भी एकदम बढ़िया हूं। तो आज बच्चों हम करने वाले हैं the general clauses act. बहुत सारे बच्चों की रिक्वेस्ट आई थी मेरे पास कि सर इस चैप्टर में थोड़ी सी हमें डिफिकल्टी आ रही है, तो आप अच्छा होगा अगर मॉड्यूल से थोड़ा पढ़ा देंगे तो हेल्प हो जाएगी और थोड़ा डिटेल में पढ़ा देंगे। तो जैसा आपने डिमांड किया है बेटा, वैसा ही ये लेक्चर थोड़ा सा डिटेल्ड होने वाला है। यहाँ पर हम हर एक बात को डिस्कस करने वाले हैं और इस लेक्चर को अगर आप देख लेंगे तो आपका बेटा general clauses act hundred percent complete हो जाएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी एग्जाम में इस क्वेश्चन को, इस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चंस को आंसर करने में। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले general clauses act में हम लोग मॉड्यूल से पढ़ने वाले हैं, साथ में मैंने कुछ पॉइंटर्स बना रखे हैं, वो पॉइंटर्स भी मैं आपको दे दूंगा, यूट्यूब के वीडियो के लिंक में ही आपको दे दिया जाएगा। तो चलो स्टार्ट किया जाए इस चैप्टर को। सबसे पहले देखो, हम पढ़ने वाले हैं general clauses act अठारह सौ सत्तानवे। इस एक्ट को बाहर के लोग इंटरप्रिटेशन एक्ट के नाम से भी जानते हैं, मतलब हम इसे general clauses act बोलते हैं, कुछ लोग इसे इंटरप्रिटेशन एक्ट भी बोलते हैं। तो one and the same thing, आपको कंफ्यूज नहीं होना। अगर एम सी क्यू आ जाए कि general clauses act को और किस नाम से जाना जाता है और उसमें ऑप्शन हो इंटरप्रिटेशन एक्ट, तो आप उसको टिक लगा देना। ये इसका बैकग्राउंड समझते हैं। देखो सबसे पहले क्या है, ये एक्ट तब आया था जब देश आजाद नहीं हुआ था, यानी ब्रिटिशर्स के द्वारा ये एक्ट लाया गया था। तो सबसे पहले बेटा एक एक्ट आया था general clauses act अठारह सौ अड़सठ, जिसमें सिर्फ दस सेक्शन थे। फिर ब्रिटिशर्स को लगा कि नहीं यार, इस एक्ट में अभी सही से ये बना नहीं है, तो उन्होंने एक और एक्ट ला दिया general clauses act अठारह सौ सत्तासी, जिसमें आठ सेक्शन थे। जब वो general clauses act अठारह सौ सत्तासी लाए ना, तब उन्होंने पुराने एक्ट को रिपील नहीं किया, मतलब अठारह सौ अड़सठ वाला भी चल रहा था और अठारह सौ सत्तासी वाला भी चल रहा था, यानी दोनों एक्ट पैरेलल चल रहे थे। ठीक है, फिर गवर्नमेंट को लगा अठारह सौ सत्तानवे में यार, ब्रिटिशर्स को लगा कि यार ये भी काम नहीं कर रहा और चेंजेस की जरूरत है। तब जाकर उन्होंने क्या किया, पुराने दोनों एक्ट को कंसोलिडेट करके मर्ज कर दिया और एक नया एक्ट बनाया general clauses act अठारह सौ सत्तानवे। इतना ही नहीं मेरे बच्चा, उन्होंने पुराने सेक्शन, देखो पहले दस सेक्शन थे, यहां आठ है, दस प्लस आठ अठारह सेक्शन हो गए।
अठारह सेक्शन हो गए। बट जो नया एक्ट आया उसमें इकतीस सेक्शंस आए। तो यहां पर मर्ज तो किया ही गया, साथ में एक्सटेंड भी किया। एक्सटेंड का मतलब है पुराने एक्ट्स में और चीजें डाली गई, पुराने एक्ट्स को मर्ज करते हुए और नए पॉइंट्स ऐड करे। और फिर ये ग्यारह मार्च अठारह सौ सत्तानवे को नया एक्ट आ गया। सर ये एक्ट करता क्या है, ये एक्ट क्यों बनाया गया है? तो मेरे बच्चा ये general clauses act का शॉर्ट फॉर्म जी सी ए। इसमें दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट है, दो बातों में आपको इसमें समझेगा। एक, इसमें अलग अलग वर्ड्स की क्या दी गई है डेफिनेशन, जैसे कि फाइनेंशियल ईयर, ईयर क्या होता है, फाइनेंशियल ईयर क्या होता है, मूवेबल प्रॉपर्टी क्या होती है, इमूवेबल प्रॉपर्टी, इसमें डेफिनेशंस दी हुई हैं। ये डेफिनेशंस का इस्तेमाल कहां कर सकते हैं? तो इस एक्ट में लिखी हुई डेफिनेशंस का इस्तेमाल, यूज कहां करा जा सकता है? सेंट्रल एक्ट्स में किया जा सकता है, यानी पार्लियामेंट्स के द्वारा बनाए गए एक्ट्स में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। अब इससे फायदा क्या हुआ बेटा? इससे सबसे बड़ा बेनिफिट यह हुआ कि अगर हम मूवेबल प्रॉपर्टी की डेफिनेशन हर सेंट्रल एक्ट में डालते तो उससे सेंट्रल एक्ट और बड़ा हो जाता। तो जो कॉमन डेफिनेशन थी हमने क्या करा, एक जगह डाल दी। तो इसकी वजह से जो सेंट्रल एक्ट की जो लैंग्वेज है वो शॉर्ट हो गई, मतलब हमें वहां पर जाकर डेफिनेशन नहीं डालनी पड़ी। दूसरा फायदा क्या हुआ कि जिन जिन सेंट्रल एक्ट्स में, मतलब जो पार्लियामेंट के द्वारा बनाए गए एक्ट्स हैं, उनमें अब आप कोई भी एक्ट पढ़ोगे तो मूवेबल प्रॉपर्टी का मतलब नॉर्मली सेम ही होने वाला है। हमें डेफिनेशंस कहां मिलती है? हम अगर एक्ट पढ़ते हैं तो एक्ट के सेक्शन टू में नॉर्मली हमें डेफिनेशन मिल जाती है। अब वहां पर सारे वर्ड्स की डेफिनेशन तो नहीं दी होती, तो कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिसकी डेफिनेशन वहां नहीं दी गई। तो लॉ कहता है अगर तुम्हें वहां डेफिनेशन नहीं मिली, मान लो कंपनी में वो कंपनीज एक्ट में बोला गया है कि भाई एफिडेविट देना है, और आपने देखा कि वहां ढूंढा यार एफिडेविट की डेफिनेशन तो नहीं दी, एफिडेविट क्या होता है, तो आप जा सकते हो general clauses act में पढ़ने और वहां पर हो सकता है आपको उसकी डेफिनेशन मिल जाए। तो इससे क्या हो गया, यूनिफॉर्मिटी आ गई, सब जगह एक ही मीनिंग हो गया। तीसरा फायदा बेटा general clauses act का यह हो गया कि अगर हम अलग अलग एक्ट में सेम वर्ड की डेफिनेशन डालते, मान लो स्टैंप एक्ट में गवर्नमेंट के स्टैंप एक्ट में मूवेबल प्रॉपर्टी की डेफिनेशन अलग डाल दी, कंपनीज एक्ट में मूवेबल प्रॉपर्टी की डेफिनेशन अलग हो गई, तो उससे क्या दिक्कत आ जाती? उससे बेटा हम डालना तो कॉमन चाहते थे, बट हो सकता है कोई कॉमा आगे लग गया डेफिनेशन में, कोई कॉमा पीछे लग गया, कोई वर्ड ऐड हो गया। तो गार्ड अगेंस्ट, ये हमें प्रोटेक्ट करता है कि कोई ओवरसाइट हो जाती लॉ बनाने में, अब वो नहीं होगी क्योंकि सारी जगह आपको कॉमन एक ही डेफिनेशन पढ़नी है।
ये तो एक पॉइंट हो गया बेटा किस चीज का, general clauses act का। दूसरी चीज, this is part one कि आपको यहां पर डेफिनेशन पढ़ने को मिलती है, डेफिनेशन। दूसरी चीज क्या होती है बेटा, जनरल प्रिंसिपल ऑफ इंटरप्रिटेशन। अगर आप कोई सेंट्रल लॉ पढ़ रहे हो, अगर आप कोई सेंट्रल लॉ पढ़ रहे हो और उसको इंटरप्रेट करना है तो उसके कुछ रूल्स यहां general clauses act में दिए गए हैं। जैसे कि आप जानते हैं, हमने डिविडेंड चैप्टर आपने पढ़ा होगा कंपनीज एक्ट में, तो वहां लिखा है कि कंपनी डिक्लेयर करने के तीस दिन के अंदर क्या कर देगी, डिविडेंड को जमा कर देगी। तीस दिन को डिविडेंड कहां दे देगी भैया, पांच दिन के अंदर बैंक अकाउंट में और तीस दिन में मेंबर्स को दे देगी। अब ये जो थर्टी डेज की काउंटिंग है, इसमें डेट जिस दिन डिक्लेयर किया है उसको काउंट करेंगे या नहीं करेंगे ये पता ही नहीं है। तो ये बात आपको कहां पता चल गई, general clauses act ने बता दी कि उसकी काउंटिंग कैसे होगी, यानी आपको इंटरप्रिटेशन करने का एक रूल यहां पर बता दिया। ऐसे ही बड़े सारे इंटरप्रिटेशन के रूल आपको यहां बताए गए हैं जो आप सेंट्रल लॉज को पढ़ते हुए इंटरप्रेट कर सकते हो। ठीक है, okay sir. Now to state इसमें मेंशन होते हैं, कन्वीनियंट रूल्स दिए होते हैं जिससे कि आप सेंट्रल एक्ट्स को क्या कर सकते हो, कंस्ट्रक्शन कर सकते हो, उनका इंटरप्रिटेशन कर सकते हो, उनको समझ सकते हो कि इसका मतलब क्या है, इसको कैसे पढ़ना है। ठीक है सर, चलिए आगे चलते हैं, कुछ बातों को ध्यान रखते हैं और मॉड्यूल पे अपना वापस हम लोग चलते हैं। देखिए इंट्रोडक्शन, जो मैंने चीजें कट कर रखी हैं वो आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, जितना मैं पढ़ा रहा हूं उतना पढ़ लीजिएगा। इंट्रोडक्शन, सबसे पहले बेटा क्या लिखा हुआ है, हम general clauses act क्यों पढ़ते हैं। हम general clauses act इसलिए पढ़ते हैं, क्यों पढ़ते हैं, क्योंकि देखो ये क्या करता है, कंसोलिडेट ये पुराने general clauses act यानी अठारह सौ अड़सठ को और पुराने अठारह सौ सत्तासी को इसने क्या किया है, कंसोलिडेट किया है। कंसोलिडेट यानी मर्ज किया है, उनके सारे सेक्शंस इसमें आ गए। और इतना ही नहीं, उनको एक्सटेंड और कुछ नए सेक्शन भी इस एक्ट में डाले गए। और इस एक्ट को कब लाया गया, ग्यारह मार्च अठारह सौ सत्तानवे को ये लाया गया था। ये आपको याद करनी है एम सी क्यू के लिए, ये डेट आपकी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ओके सर। फिर आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि भाई क्यों इस एक्ट को क्यों लाया गया। बेटा इस एक्ट का ऑब्जेक्ट क्या था, इस ऑब्जेक्ट का पर्पस क्या था, इस एक्ट की इंपॉर्टेंस क्या थी, ये सारे पॉइंट्स भी मैंने कवर करा दिए आपके। देखिए इस एक्ट का क्या पर्पस था, सबसे पहला सेंट्रल एक्ट्स की लैंग्वेज को छोटा कर दिया। क्यों? डेफिनेशन एक ही एक्ट में दे दी तो बार बार देने की जरूरत नहीं हुई, तो उससे क्या हो गया, छोटा हो गया सेंट्रल एक्ट्स। अगर movable property, financial year, year, ये जो डेफिनेशन general clauses act में दी है, अगर वो हम हर एक एक्ट में डालते तो वो एक्ट पहले से बड़े हो जाते, बट अब ऐसा नहीं है। दूसरा, क्योंकि आपको हर सेंट्रल एक्ट में सेम डेफिनेशन यूज करनी है general clauses act की, इसीलिए यूनिफॉर्मिटी है, यानी एक एक्ट में मूवेबल प्रॉपर्टी का जो मतलब है वही सेम मतलब दूसरे एक्ट में भी मूवेबल प्रॉपर्टी का है, दूसरे एक्ट में मूवेबल प्रॉपर्टी का है, क्योंकि दोनों ही जगह पर डेफिनेशन कौन सी इस्तेमाल हो रही है, जो general clauses act में दी गई है वही इस्तेमाल हो रही है, इसीलिए दोनों में सेम मतलब यूनिफॉर्मिटी आ गई। तीसरा, इसमें रूल्स दिए हुए हैं, किस चीज के, सेंट्रल एक्ट्स को इंटरप्रेट और कंस्ट्रक्ट करने के रूल दिए हुए हैं। एंड एंड अगर हम हर एक्ट में अलग अलग डेफिनेशन डालते, अगर हम अलग अलग एक्ट में डेफिनेशन डालते तो उससे क्या होता, उससे लॉ मेकर से कोई गलती हो सकती थी। मतलब वो तो सेम डेफिनेशन डालना चाहता था, बट हो सकता है कॉमा इधर लग जाता, कॉमा उधर लग जाता, उससे डालते हुए कोई ओवरसाइट हो जाती तो दोनों का मतलब चेंज हो जाता ना। एक्ट वन में उसने मूवेबल प्रॉपर्टी में कॉमा अलग जगह लगा दिया, एक्ट टू में उसने मूवेबल प्रॉपर्टी में कॉमा अलग जगह लगा दिया, या कोई एंड और कर दिया, कुछ हल्का बहुत चेंज कर दिया, तो उससे तो लॉ का मतलब पूरा चेंज हो जाएगा डेफिनेशन का, है ना। तो इसीलिए इससे क्या होता है, प्रोटेक्शन मिल जाता है कि डेफिनेशन एक ही जगह दी हुई है तो कोई भी ओवरगार्ड वगैरह हो जाता है, कोई भी गलती होने के चांसेस कम हो जाते हैं, ठीक है। फिर सेम पर्पस उन्होंने दोबारा रिपीट किया, यानी कोई नई पॉइंट नहीं लिख रहे। एक केस लॉ हुआ था जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने general clauses act क्यों बनाया गया है, उसका क्या पर्पस है वो बताया। देखो इस एक्ट का पर्पस सुप्रीम कोर्ट के हिसाब से क्या है, इस एक्ट को हमने एक सिंगल एक्ट बनाया जिसमें डिफरेंट प्रोविजन डाल दिए इंटरप्रिटेशन करने के शब्दों के और लीगल प्रिंसिपल डाल दिए। अगर हम ये general clauses act में ये बात नहीं लिखते तो हमें हर एक्ट के अंदर ये बात अलग से बतानी होती। यानी ये जो थर्टी डेज का रूल है, ये जो रूल है कि फर्स्ट डे काउंट नहीं होगा, यानी डेट ऑफ डिक्लेरेशन काउंट नहीं होगा, उसके बाद से थर्टी डेज काउंट होंगे, ये बात general clauses act में लिख दी। अगर वो ऐसा नहीं लिखते general clauses act में तो उन्हें हर एक्ट में जाकर ये वाला रूल बताना होता कि भाई इसको ऐसे पढ़ना है, इसको ऐसे पढ़ना है, इसको ऐसे पढ़ना है। तो इससे क्या बच गया भैया, इससे क्या हो गया, हमारी मेहनत बच गई। किसकी मेहनत? लॉ मेकर की मेहनत बच गई। बाकी जो कट है वो आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये वाला जो एग्जाम्पल टू है ये हम लोग इमूवेबल प्रॉपर्टी की डेफिनेशन में पढ़ेंगे, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट बेटा ये बोलता है general clauses act, general clauses act किसको एप्लीकेबल होता है? जैसे आप जानते हो companies act whole of India पे एप्लीकेबल होता है, आप जानते हो Indian partnership act whole of India पे एप्लीकेबल होता है, Indian contract act whole of India पे एप्लीकेबल होता है। ऐसे ही general clauses act कहां एप्लीकेबल होता है तो बताया ही नहीं। नॉर्मली ये बात हर एक्ट का सेक्शन वन बताता है, जिसको हम बोलते हैं टेरिटोरियल एक्सटेंट। टेरिटोरियल मतलब कौन सी टेरिटरी में ये लागू होगा। बट general clauses act के सेक्शन वन में सिर्फ ये बताया गया है कि इस एक्ट को हम general clauses act कहेंगे, लेकिन ये नहीं बताया गया कि वो इंडिया में एप्लीकेबल होगा, जम्मू कश्मीर में कहां एप्लीकेबल होगा, बताया ही नहीं। सर ऐसा क्यों किया, क्यों नहीं बताया सर? Because देखो general clauses act का इस्तेमाल कहां होता है? दूसरे एक्ट को इंटरप्रेट करने में आया ना। मान लो आप कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह को पढ़ रहे हो और उसका यूज general clauses act का आप यूज कर रहे हो कंपनीज एक्ट को पढ़ने में। कंपनीज एक्ट कहां पर एप्लीकेबल होता है? इंडिया में। तो ऑटोमेटिकली जी सी ए भी कहां हो जाएगा उस एक्ट में, जैसे करोगे इंडिया में। अगर आप दूसरा एक्ट पढ़ने की कोशिश कर रहे हो, कोई और सेंट्रल एक्ट पढ़ने की कोशिश कर रहे हो general clauses act की हेल्प लेके, तो उस एक्ट की एप्लीकेबिलिटी कहां है? तो सिंपल, इसीलिए general clauses act की नहीं बताया गया कि वो इंडिया में एप्लीकेबल होगा। क्यों? क्योंकि वो एक्ट खुद से नहीं है, उस एक्ट का खुद का कोई एग्जिस्टेंस नहीं है, वो एक्ट दूसरे एक्ट को पढ़ने में हेल्प करने के लिए बनाया गया है। यानी कहा जाए तो देखो, if a central act, अगर कोई सेंट्रल एक्ट जिसे आप पढ़ने के लिए general clauses act की मदद ले रहे हो, सेंट्रल एक्ट जैसे कि कंपनीज एक्ट, अगर वो इंडिया के लिए एप्लीकेबल है, अगर वो टेरिटरी तक एप्लीकेबल है, तो ऑटोमेटिकली general clauses act भी उस एक्ट के लिए उस टेरिटरी तक अप्लाई हो जाएगा। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर आपने बोला कि general clauses act central acts को इंटरप्रिटेशन करने के काम आता है, तो पहला क्वेश्चन आता है सर सेंट्रल एक्ट्स होते क्या हैं, और दूसरा क्वेश्चन आता है सर क्या स्टेट एक्ट को पढ़ने के लिए general clauses act के रूल्स एप्लीकेबल होंगे या नहीं होंगे। तो मेरे बच्चा स्टेट एक्ट को पढ़ने के लिए general clauses act के ये वाला general clauses act applicable नहीं होता। स्टेट लॉज के लिए हर स्टेट अपना general clauses act खुद बना सकता है, ये वाला पढ़ने की वहां पर ये वाला लागू नहीं होता। सेकंड क्वेश्चन जो आपका आया कि सर ये general clauses act किस पर एप्लीकेबल होता है सर?
सेंट्रल एक्ट्स पर एप्लीकेबल होता है। सर सेंट्रल एक्ट्स होते क्या हैं, what is this central act? तो देखो मैं आपको एक चार्ट से बताता हूं, ठीक है, ध्यान देना। हमारा देश कब आजाद हुआ था? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। Yes sir. हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया कब आया था? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। Yes sir. तो यहां पर देखना, अब तीन टाइम पीरियड हो गए, एक इससे पुराना, एक इससे पुराना। तो इस वाले पीरियड में जो लॉ बनते हैं उसको बोलते हैं इंडियन लेजिस्लेचर। उसको क्या बोलते हैं? Indian legislature. पंद्रह अगस्त से लेकर छब्बीस जनवरी के बीच जो लॉ बने उनको बोला गया डोमिनियन लेजिस्लेचर। और पन, और जो छब्बीस जनवरी के बाद जो लॉ बनाए गए that is उन्हें पार्लियामेंट बनाया जाता, पार्लियामेंट बनाता है, तो उन्हें बोला गया एक्ट ऑफ पार्लियामेंट। ठीक है, Indian legislature, dominion legislature, act of parliament. यहां पर बेटा इन तीनों को हम कंबाइंड बोलेंगे सेंट्रल एक्ट। इन तीनों को क्या बोलेंगे? Central act. लेकिन एक बात भूल गए आप, क्या भूल गए आप? ये भूल गए कि ये एक्ट कौन सी तारीख को लाया गया। अभी तो बताया था बेटा ग्यारह मार्च को। ग्यारह मार्च, देखो शुरू में ही बताया मैंने आपको, ग्यारह मार्च अठारह सौ सत्तानवे को लाया गया। तो ग्यारह मार्च अठारह सौ सत्तानवे के बाद जितने भी एक्ट बने, जितने भी एक्ट बने, चाहे वो फिर इंडियन लेजिस्लेचर के हो, चाहे वो फिर डोमिनियन लेजिस्लेचर के हो, चाहे वो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट हो, सबको हम सेंट्रल एक्ट के नाम से बुलाएंगे। और इन्हें इंटरप्रेट करने के लिए आप general clauses act का सहारा ले सकते हो, general clauses act का सहारा ले सकते हो। यहां तक ओके? यस सर, यहां तक टोटली ओके। तो यही बात है। देखो general clauses act कौन से एक्ट पे लगता है? पार्लियामेंट के द्वारा बनाए गए एक्ट पर, डोमिनियन लेजिस्लेचर, ठीक है। और उस टाइम पे देखो पार्लियामेंट से पहले क्या हुआ, आजादी से पहले कौन करता था साइन? गवर्नर करते थे, ठीक है। Act pass before the commencement of constitution by the governor, general governor, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, बाकी आपको और कुछ भी यहां पर रीड करने की जरूरत नहीं है। सीधा अब आ जाते हैं पॉइंट नंबर फोर्थ पर। पॉइंट नंबर फोर्थ की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर देखो बेसिक अंडरस्टैंडिंग ऑफ लेजिस्लेचर, ये वाला पॉइंट बेटा आपके next chapter interpretation of statute में दोबारा से पूरा का पूरा रिपीटेड है। तो यहां पढ़ लो या वहां पढ़ लो, एक ही बात है। और वहां पर यह पढ़ना ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये उससे ही रिलेट करता है, ये general clauses act का एज सच पार्ट नहीं है, तो इसीलिए हम इसको कहां पर कवर करेंगे, next chapter that is interpretation of statute में। ये जो प्रियम्बल है या जो भी लिखा हुआ है, प्रियम्बल, डेफिनेशंस, मींस इंक्लूड्स, जो भी लिखा हुआ है वो सारी बातें डिटेल में हम लोग कहां कवर करेंगे, इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट में कवर करने वाले हैं। तो अब आ जाते हैं, अब मेनली हम स्टार्ट करने जा रहे हैं general clauses act को, जिसमें हमें डेफिनेशंस पर फोकस करना है। ठीक है, ओके सर। सबसे पहला आता है सेक्शन वन। सेक्शन वन में क्या बताया गया? सेक्शन वन में सिर्फ इतनी बात बताई गई है general clauses act के कि इस एक्ट को हम किस नाम से बुलाएंगे, general clauses act eighteen ninety seven के नाम से इस एक्ट को पुकारा जाएगा। यह बात आपके सेक्शन वन में लिखी है। नॉर्मली नॉर्मली किसी भी सेक्शन वन में क्या क्या बातें लिखी होती है, शॉर्ट टाइटल, कमेंसमेंट, एप्लीकेबिलिटी, लेकिन यहां पर बेटा सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट टाइटल ही दिया हुआ है, सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट टाइटल ही दिया हुआ है। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आते हैं, that is definition. हम ये डेफिनेशंस क्यों पढ़ने वाले हैं? हम एक्ट की डेफिनेशन पढ़ने वाले हैं, एफिडेविट की डेफिनेशन पढ़ने वाले हैं, सेंट्रल एक्ट की बहुत सारी डेफिनेशंस हम आज पढ़ने वाले हैं। बट ये डेफिनेशन क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि इन वर्ड्स का इस्तेमाल किसी और इन वर्ड्स का इस्तेमाल किसी और किसी और सेंट्रल एक्ट में हुआ होगा तो वहां पर हम इसका यूज कर सकते हैं, वहां पर हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसीलिए ये डेफिनेशन हम पढ़ने जा रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं, देखिए सेक्शन थ्री से, यहां से सबसे पहली डेफिनेशन है एक्ट। अब आप इसको कंफ्यूज कर लोगे companies act, general clauses act, वो वाले एक्ट से नहीं बेटा, नॉर्मल इंग्लिश वाले एक्ट में चले जाओ। एक्ट का मतलब होता है कुछ काम करना। नॉर्मली एक्ट का मतलब क्या होता है? किसी चीज को करना, उसे बोलते हैं एक्शन लेना। एक्ट मतलब टू एक्ट। तो यहां पर यह उस रेफरेंस में बोला गया है कि देखो पढ़ते हैं, एक्ट का मतलब होता है अगर किसी ऑफेंस में, अगर किसी ऑफेंस, ऑफेंस का मतलब होता है लॉ को तोड़ देना, लॉ को तोड़ना, या अगर आप कोई सिविल रॉन्ग करते हो उसमें एक्ट का मतलब क्या होता है? एक्ट का मतलब होता है सीरीज ऑफ एक्ट, या तो आपने मल्टीपल कुछ ऐसे एक्शन लिए जिसकी वजह से वो ऑफेंस हो गया, या it also includes illegal omission. Omission का मतलब होता है कोई काम नहीं करना। तो एक्ट में सीरीज ऑफ एक्ट, कुछ करना तो एक्ट है ही, अगर आपने कोई काम नहीं किया तो वो भी एक्ट में काउंट हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि देखो, इंडियन पेनल कोड में, इंडियन पेनल कोड में भैया अगर किसी का मर्डर कर देते हैं तो भैया सजा मिल जाती है। किसी का मर्डर कर देते हैं इंडियन पेनल कोड में तो सजा मिल जाती है। एक्ट, एक्ट किया आपने, मर्डर करने का एक्ट किया। अब एग्जाम्पल में देखना क्या हुआ, एक बंदा था, ठीक है, मिस्टर एक्स, उसने क्या करा, जेड को जेड को एक कमरे में बंद कर दिया। पहला एक्ट क्या करा, कमरे में बंद कर दिया। उसके बाद उसे बहुत मारा, बहुत मारा, वो मरा नहीं, उसे बहुत मारा, उसे मारता गया मारता गया, ठीक है, ओके। और फिर उसे खाना देना बंद कर दिया, उसे मारा और उसे खाना देना बंद कर दिया। और जब उसे खाना प्रॉपर टाइम पे नहीं मिला तो वो बेचारा भूख से मर गया उसी कमरे में। तो यहां पर अब वो बंदा जाकर कोर्ट में कह रहा है कि यार मैंने तो कोई गलत काम नहीं किया, मैंने उसे मारा था, उसका मर्डर थोड़ी करा, और मैंने उसे खाना नहीं दिया। ये एक्ट टू मर्डर कहां है? मैंने खाना नहीं दिया तो मैंने कुछ नहीं किया ना। एक्ट का मतलब तो कुछ करना होता है, मैंने तो खाना नहीं दिया, ये तो रिवर्स है। तो लॉ ने कहा भाई देख, एक्ट में हम कुछ करने को भी इंक्लूड कर लेंगे और कुछ ना करने को भी इंक्लूड कर लेंगे। मतलब ये जो तूने उसे मारा, ये तो सीरीज ऑफ एक्ट हो गया, तूने उसे बेचारे को मारा, उसे बंद कर दिया, और ये जो तुमने उसे खाना नहीं दिया ये हो गया इलीगल ओमिशन, यानी as per Indian penal code तूने मर्डर का एक्ट किया है एक्स, और तुझे सजा मिलेगी जैसे कि तूने जेड का मर्डर किया है। ठीक है, ओके सर। तो शॉर्ट में एक बारी दोबारा बता देता हूं, एक्ट का मतलब होता है सीरीज ऑफ एक्ट या इलीगल ओमिशन, या कुछ इलीगल जो तुम्हें करना चाहिए था बट तुमने नहीं किया, वो भी एक्ट माना जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं मेरे बच्चा, नेक्स्ट डेफिनेशन जो कि इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, मैं जिसको इंपॉर्टेंट बता रहा हूं उसको आपको अच्छे से कर लेना, बाकी अगर आपने ध्यान से नहीं भी करी चलेगा, बट वो पक्का से करके जानी है क्योंकि एग्जाम में आने के उसके चांसेस बहुत ज्यादा है। ठीक है, एफिडेविट, एफिडेविट, एफिडेविट क्या होता है? अगर मैं लेमैन लैंग्वेज में बात करूं, एफिडेविट का मतलब होता है एक रिटर्न स्टेटमेंट। एफिडेविट का मतलब क्या होता है लेमैन लैंग्वेज में? एक रिटर्न स्टेटमेंट जिसमें आप लिखते हो कि हां मैं ये डिक्लेयर कर रहा हूं कि मैंने ये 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 किया है। आपने कंफर्मेशन दिया, आपने अफर्मेशन दिया एक पेपर पे राइटिंग पर लिखकर, ठीक है, और जिसको यूज करा जा सकता है, जिसको यूज करा जा सकता है कोर्ट में एज एविडेंस। ठीक है, लेकिन अगर आप एफिडेविट की टेक्निकल डेफिनेशन पढ़ते हो तो लेमन लैंग्वेज डेफिनेशन हो गई कि एफिडेविट एक कागज पर कुछ लिखकर दे दिया जिसको कि कोर्ट में एविडेंस की तरह यूज करा जा सकता है, उसे एफिडेविट कहते हैं। टेक्निकल डेफिनेशन पे अगर मैं जाता हूं तो एफिडेविट का मतलब होता है, एफिडेविट का मतलब होता है कि आपने कोई बात कंफर्म करी या किसी बात का अगर आपने डिक्लेरेशन दिया, वो ऐसा माना जाएगा जैसे कि आपने कटघरे में खड़े होकर कसम खाई हो। क्या बोले सर? अगर आप कोई एफिडेविट पर चीज लिखकर देते हो, अगर आप मान लो कंपनीज एक्ट में कई बार पढ़ते हैं ना कि डायरेक्टर को इस चीज का एफिडेविट देना है, डायरेक्टर को उस चीज का एफिडेविट देना है, पढ़ते हैं। इसका मतलब है कि उसने लिखकर दे दिया भैया एफिडेविट में, उसने कहा भाई हाँ हाँ जो आपने मांगा आर ओ सी के पास फाइल कर दिया एफिडेविट पे। लॉ कहता है जब आप एफिडेविट सबमिट करते हो, इसका मतलब है कि आपने कोर्ट में कटघरे में खड़े होकर कसम खाई है, ऐसा हम मानते हैं, यानी आपको वो सजा मिलेगी अगर आप कोर्ट में खड़े होकर झूठ बोलते हो, वो वाली सजा आपको मिलेगी। मतलब कोर्ट में आप गए, आपने झूठ बोला, ओथ खाई, इसको हम बोलते हैं ओथ लेना या स्वेयर करना। एफिडेविट पर झूठ बोलना is totally equivalent, totally equivalent to swearing और ओथ इन the court, और उस पर सजा उतनी ही है, इसीलिए एफिडेविट पर झूठ नहीं बोलना चाहिए। सो यही बात यहां पर लिखी है। एफिडेविट का मतलब है अगर कोई पर्सन अफर्मेशन देता है या डिक्लेरेशन देता है, इंस्टेड कसम खाने की जगह अगर वो अफर्मेशन या डिक्लेरेशन दे देता है तो उसको एफिडेविट बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं? एफिडेविट बोला जाएगा। ओके सर, now अगर आप general clauses act की डेफिनेशंस में पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि एफिडेविट और दो वर्ड्स हैं, आगे जाकर मैं बता दूंगा, एक स्वेयर की डेफिनेशन और एक ओथ की। ये तीनों की डेफिनेशन क्या दी हुई है? सेम दी हुई है। कसम खाने की डेफिनेशन, स्वेयर की डेफिनेशन और एफिडेविट की डेफिनेशन, तीनों डेफिनेशन सेम है वर्ड टू वर्ड, क्योंकि तीनों एक के बराबर एक है। मतलब आपको क्या करना है, आपने एक की डेफिनेशन याद कर ली तो आपको तीनों की डेफिनेशन याद होगी। अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे define affidavit, define swear, define oath as per the general clauses act, तो आप क्या करने वाले हो, बिल्कुल क्या करने वाले हो, बिल्कुल सेम टू सेम तीनों में एक ही आंसर जाने वाला है। नेक्स्ट आता है सेंट्रल एक्ट। ये तो हमने ऑलरेडी कवर कर लिया बेटा। सेंट्रल एक्ट का मतलब क्या है, क्योंकि हम बोल रहे हैं general clauses act लगेगा सेंट्रल एक्ट पे, यानी general clauses act बनाया गया है सेंट्रल एक्ट को इंटरप्रेट करने के लिए। तो ये सेंट्रल एक्ट होता क्या है? तो बेटा सेंट्रल एक्ट का मतलब होता है, फिर से वापस चलते हैं, पार्लियामेंट के द्वारा बनाया गया एक्ट, डोमिनियन लेजिस्लेचर में बनाया गया एक्ट और इंडियन लेजिस्लेचर। तो यही बात यहां पर लिखी है। सेंट्रल एक्ट का मतलब होता है पार्लियामेंट के द्वारा बनाया गया एक्ट, डोमिनियन लेजिस्लेचर में बनाया गया एक्ट और इंडियन लेजिस्लेचर में बनाया गया एक्ट। और ये एक्ट कौन बनाता था बेटा? गवर्नर जनरल बनाते थे। गवर्नर जनरल बेटा ये एक्ट को बनाते थे, तो इसी को हम सेंट्रल एक्ट बोलेंगे। इन सारे एक्ट्स पे क्या लागू होगा? जनरल क्लॉजेज एक्ट का इंटरप्रिटेशन लागू होगा। नेक्स्ट आता है, अगर किसी भी एक्ट में सेंट्रल गवर्नमेंट वर्ड यूज होता है, अगर किसी भी एक्ट में सेंट्रल गवर्नमेंट वर्ड यूज होता है तो सेंट्रल गवर्नमेंट का मतलब क्या है? इसमें आपको सारा नहीं पढ़ना है, सिर्फ दो पॉइंट्स याद रखने हैं। पहला पहला कॉन्स्टिट्यूशन के आने से पहले सेंट्रल गवर्नमेंट का मतलब था गवर्नर जनरल, यानी नाइनटीन फिफ्टी में कॉन्स्टिट्यूशन आया, नाइनटीन फिफ्टी से कॉन्स्टिट्यूशन आने से पहले जहां जहां हम सेंट्रल गवर्नमेंट की बात कर रहे थे वहां पर उसका मतलब था गवर्नर जनरल। और कॉन्स्टिट्यूशन आने के बाद क्या मतलब हो गया? President of India. बस इतना ही पॉइंट आपको याद रखना है, बाकी ये पॉइंट्स आपको पढ़ने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। ये दो पॉइंट्स अगर आप लिख देंगे आपका काम हो जाएगा। इतनी बड़ी डेफिनेशन में दो पॉइंट्स आपको याद करने हैं। नेक्स्ट यहां पर एक और बात लिखी हुई है, कुछ पार्ट ए स्टेट्स क्या होते हैं, पार्ट बी स्टेट्स क्या होते हैं, पार्ट सी स्टेट्स क्या होते हैं और पार्ट डी स्टेट्स क्या होते हैं। इसको आपको यहां से नहीं पढ़ना बेटा, मैंने एक चार्ट बनाया है, उस चार्ट से आपको कवर कर लेना है और उतना आपको पढ़ लेना है। क्या हुआ था ना, जब इंडिया आजाद हुआ था तब इंडिया के ना बहुत छोटे छोटे टुकड़े थे। जैसे आज आप इंडिया को देखते हो कि भैया स्टेट्स है इतने, यूनियन टेरिटरी है, पहले ऐसा नहीं हुआ करता था। पहले बहुत सारे टुकड़े हुआ करते थे और इन टुकड़ों को part A, part B, part C ऐसे क्लासिफाई किया हुआ था। फिर बाद में बेटा इनको एक एक्ट लाया गया, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट, और उनसे कंसोलिडेट किया गया, जोड़ा गया। लेकिन जब नया नया कॉन्स्टिट्यूशन आया था तब ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में जो है इंडिया का विभाजन किया हुआ था। तो state A, part A states क्या होते हैं आपको इस चार्ट से देखना है, मैं आपको दिखा रहा हूं, बस इतना समझ लेना। Part A, part B, part C, part D. देखो पार्ट ए स्टेट कौन से स्टेट थे?
इनको हम बोला करते थे गवर्नेंस, गवर्नर प्रोविंसेस। क्यों गवर्नर प्रोविंसेस बोला करते थे? क्योंकि इन पर रूल कौन करता था? गवर्नर करता था। और इस गवर्नर को किसने अपॉइंट किया था बेटा? प्रेसिडेंट ने अपॉइंट किया हुआ था। फिर part B states, part B states कौन से थे? इनको हम प्रिंसली स्टेट्स, प्रिंसली स्टेट मतलब जहां पर प्रिंस, जहां पर रूलर का राज चलता था, तो यहां पर कौन गवर्न करता था बेटा? रूलर होते थे उस एरिया में, जिनको हम बोलते थे राज प्रमुख। उन स्टेट्स में, उन एरियाज में रूलर देखता था सब कुछ। फिर आते हैं बेटा पार्ट सी स्टेट्स। कौन से स्टेट? पार्ट सी स्टेट्स, जिनमें कौन देख, इनको हम क्या नाम से बुलाते थे पार्ट सी को? Chief commissioner provinces. इनका नाम ये क्यों रखा गया? Because इन्हें कौन गवर्न करना था बेटा? चीफ कमिश्नर गवर्न करता था, जिसे किसने अपॉइंट किया था? प्रेसिडेंट ने अपॉइंट किया था, जिसे प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है। और लास्ट आता है बेटा पार्ट डी। इसमें बड़े सारे स्टेट नहीं थे बेटा, इसमें एक सिंगल टेरिटरी थी अंडमान एंड निकोबार आइलैंड की, जिसे कौन गवर्न करना था बेटा? Lieutenant governor, L G govern करते थे। और इसे कौन अपॉइंट करता था? सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करता था, सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करता था। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि बेसिक ऐसा था। अगर वो पूछ ले, वैसे चांसेस नहीं है, बट अगर पूछ ले what is part A, what is part B, what is part C, तो आपको part A governor, part B आपके princely state, part C chief commissioner और पार्ट डी आपका अंडमान निकोबार। ये चार बातें आप लिख देंगे, आपका काम खत्म हो जाएगा कि कौन रूल करता था और कौन अपॉइंट करता था, बस। ठीक है, चलिए नेक्स्ट डेफिनेशन पर चलते हैं। नेक्स्ट डेफिनेशन, अब यहां से हम सीधा आएंगे कमेंसमेंट की डेफिनेशन पर। कमेंसमेंट, ये कमेंसमेंट वर्ड बेटा कहां यूज होता है? कंपनीज एक्ट कब कमेंस हुआ, जी एस टी एक्ट कब कमेंस हुआ, यानी एक्ट को फोर्स में कब लाया गया, एक्ट को किस दिन फोर्स में लाया गया। कमेंसमेंट जो है बेटा, अगर हम किसी एक्ट या रेगुलेशन को कमेंस कहते हैं कि ये इस दिन कमेंस हुआ था, इसका मतलब होता है वो किस दिन, वो किस दिन फोर्स में लाया गया, वो किस दिन लागू किया गया। कई बार ऐसा हो जाता है कि लॉ बना लिया, लॉ बना लिया, लेकिन हमने वो पावर दे दी किसको? गवर्नमेंट को पावर दे दी कि गवर्नमेंट बनाता कौन है लॉ? पार्लियामेंट, आप जानते हो, है ना। और लॉ में ये लिख दिया कि गवर्नमेंट तुम्हारे पास, सेंट्रल गवर्नमेंट तुम्हारे पास पावर है कि तुम जब चाहो इसके सेक्शंस को नोटिफाई कर सकते हो। जैसे कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह में हुआ था कि उसके सेक्शन डिफरेंट डिफरेंट डेट्स पर नोटिफाई हुए थे। तो जब तक वो नोटिफाई नहीं होगा, यानी तब तक वो कमेंस नहीं हुआ। यही बात कमेंसमेंट का यहां पर मतलब है। कमेंसमेंट का सिंपल सा मतलब है कमिंग इनटू फोर्स, जिस दिन वो लागू हुआ, जिस दिन वो लागू हुआ उसे कहते हैं कमेंसमेंट, उसे कहते हैं कमेंसमेंट। जैसे एक केस हुआ था मान लो एक लॉ बन तो गया, एक लॉ बन तो गया, लेकिन उसे अभी तक उसे अभी तक फोर्स में नहीं लाया गया, या जिसको पावर दी गई थी, जिस अथॉरिटी को पावर दी गई थी कि तुम इसे ऑफिशियल गैजेट में नोटिफाई करके कमेंसमेंट कर सकती हो, अगर उसने अपनी पावर एक्सरसाइज नहीं करी, अगर उसने अपनी पावर एक्सरसाइज नहीं करी उसे इन फोर्स में लाने की, तो तब तक हम ये मानेंगे कि वो एक्ट या जो रेगुलेशन है वो कमेंस नहीं हुई, वो कमेंस नहीं हुई। नेक्स्ट एक और इंपॉर्टेंट डेफिनेशन आती है बेटा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। कौन सी डेफिनेशन? डॉक्यूमेंट की डेफिनेशन। कौन सी डेफिनेशन? डॉक्यूमेंट की डेफिनेशन। चलिए डॉक्यूमेंट को हम लोग समझते हैं, इसको आपको सिर्फ चार्ट से ही रीड करना है, ठीक है। चार्ट में पूरा जो है डेफिनेशन कवर है। डॉक्यूमेंट का मतलब होता है कि अगर आप किसी चीज को भी रिकॉर्ड कर रहे हो, अगर आप किसी मैटर को रिकॉर्ड कर रहे हो, किसी भी मैटर को अगर आप रिकॉर्ड कर रहे हो, रिकॉर्ड क्यों करते हैं? ताकि फ्यूचर में उसे यूज करा जा सके एज अ एविडेंस, फ्यूचर में उसका इस्तेमाल किया जा सके। तो डॉक्यूमेंट का मतलब किसी मैटर को रिकॉर्ड करना। रिकॉर्ड करने के लिए क्या लगेगा? किसी सब्सटेंस पे रिकॉर्ड करोगे, पेपर पे कर सकते हो आप, पत्थर पे कर सकते हो आप, दीवारों पर कर सकते हो, किसी भी सब्सटेंस पर अगर आप किसी मैटर को लिख रहे हो, एक्सप्रेस कर रहे हो, उसे रिकॉर्ड करने के लिए, तो वो डॉक्यूमेंट है। अब आपके पास सब्सटेंस तो आ गया, सब्सटेंस मतलब कोई डॉक्यूमेंट, कोई फाइल, किसी भी चीज में, किसी भी फॉर्मेट में वो रिकॉर्ड हो रहा है। अब आप उसको क्या करोगे? या तो लेटर्स लिख कर करोगे, या नंबर्स में करोगे, या हो सकता है कोई साइन बनाकर कर सकते हो, कोई साइन वाइन बनाकर, कोई कोड बनाकर भी कर सकते हो रिकॉर्ड, है ना। तो उसको हम क्या मानेंगे? डॉक्यूमेंट मानेंगे। तो डॉक्यूमेंट का मतलब बहुत सिंपल है बेटा, डॉक्यूमेंट इंक्लूड कोई भी मैटर, चाहे वो लिखा हो चाहे वो एक्सप्रेस हो, किसी भी सब्सटेंस पर, पेपर पे होना जरूरी नहीं है। हम लोग ये समझते हैं डॉक्यूमेंट मतलब पेपर, डॉक्यूमेंट मतलब paper, but general clauses act बोलता है अपनी सोच को थोड़ा बड़ा करो। किसी भी चीज पर कोई भी चीज अगर आप लिख देते हो, आपने पत्थर पे लिख दी, दीवार पे लिख दी, कोई भी चीज अगर आपने लिख दी और वो वहां पर रिकॉर्ड बन गया उसका, तो वहां पर हम उसको डॉक्यूमेंट मान लेंगे। यानी आप कोर्ट में उस डॉक्यूमेंट को क्या कर सकते हो, पेश कर सकते हो। जैसे कि एग्जाम्पल देखो, कोई किताब डॉक्यूमेंट है? हाँ है। कोई फाइल डॉक्यूमेंट है? हाँ। इवन पेंटिंग, हाँ सर पेंटिंग कैसे डॉक्यूमेंट हो सकती है? अरे बेटा क्या उससे कोई रिकॉर्ड बन रहा है? हाँ बन रहा है, तो वो है। कोई कंप्यूटर फाइल? हाँ है। बस करेंसी नोट को, करेंसी नोट्स को कवर नहीं किया गया, बाकी सारी चीजें यहां पर कवर हो गई डॉक्यूमेंट में। अब एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, देखो डॉक्यूमेंट की डेफिनेशन ना general clauses act में भी दी गई है और इंडियन एविडेंस एक्ट में भी दी गई है। क्वेश्चन ये आता है कि सर इन दोनों में डिफरेंस क्या है? एग्जाम में आ सकता है कि what is the difference between definition of document under general clauses act and definition of document under Indian Evidence Act. Almost same है, सिर्फ एक छोटा सा चेंज है बेटा। general clauses act में इंक्लूड लिखा है, लेकिन यही इंडियन एविडेंस एक्ट में क्या हो जाता है, इंडियन एविडेंस एक्ट में मींस, यानी यहां पर इंक्लूसिव डेफिनेशन है, इंक्लूसिव डेफिनेशन है, और वहां पर रेस्ट्रिक्टेड डेफिनेशन है। वहां पर क्या है? रेस्ट्रिक्टेड डेफिनेशन है, रेस्ट्रिक्टेड डेफिनेशन है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, आपको लर्न करनी है। ओके सर, नेक्स्ट आता है इनेक्टमेंट। इनेक्टमेंट क्या होता है बेटा? ये ना सब्स्टिट्यूट वर्ड है लॉ का, ये सब्स्टिट्यूट वर्ड है एक्ट का, ये यहां नहीं चलता, ये बाहर बहुत ज्यादा चलता है इनेक्टमेंट। इनेक्टमेंट का सिंपल मतलब अगर मैं बताऊं तो कोई भी एक्ट या रेगुलेशन बनती है उसको हम क्या कहते हैं? इनेक्टमेंट कहते हैं। कोई भी रेगुलेशन या एक्ट बनती है उसको हम इनेक्टमेंट बोला जाता है। ये बात यहां पर भी लिखे, देखो इनेक्टमेंट का मतलब होता है एक्ट, चाहे वो फिर पार्लियामेंट ने बनाया हो, चाहे वो स्टेट लेजिस्लेचर ने बनाया हो, और और एक्ट का मतलब पूरा एक्ट नहीं है, even it also includes the sections provisions of the act. यानी इनेक्टमेंट जब मैं बोलता हूं तो मैं पूरे एक्ट को भी रेफर कर सकता हूं या उसके किसी सेक्शन को भी रेफर कर सकता हूं, उसके किसी सेक्शन को भी रेफर कर सकता हूं। ओके सर, इसका चर्चा आगे जाकर दोबारा होगी, थोड़ी सी चर्चा बाकी है, मैं दोबारा इस पर चर्चा बाद में करूंगा। ठीक है, चलिए ओके। इवन लॉ के रूल्स और रेगुलेशन, रूल्स और रेगुलेशन कुछ अलग नहीं होते, but it is the part of the law, it is the part of the law. चलिए नेक्स्ट डेफिनेशन आती है मेरे बच्चा फाइनेंशियल ईयर की। तो अगर मैं बात करता हूं फाइनेंशियल ईयर की, आ आ आ चलिए फाइनेंशियल ईयर में मेरे बच्चा देखो दो डेफिनेशन है, एक है financial year general clauses act में और एक है ईयर। ठीक है, फाइनेंशियल ईयर का मतलब होता है एक अप्रैल से स्टार्ट होना और इकतीस मार्च पर खत्म होना, और ईयर का मतलब होता है ब्रिटिश कैलेंडर। ईयर का मतलब क्या होता है? British calendar. और ब्रिटिश कैलेंडर का क्या है यहां पर? एक जनवरी से लेकर इकतीस दिसंबर। तो अगर कंपनीज एक्ट में कहीं पर वर्ड ईयर यूज हो रहा है तो नॉर्मली उसका मतलब क्या माना जाएगा? एक जनवरी से इकतीस दिसंबर माना जाएगा, एक जनवरी से। तो यही बात यहां पर लिखी देखो, financial year means the year starting on the first day of April, on the first day of April. वहीं पर ईयर का मतलब क्या है? ईयर का मतलब होता है ईयर रिकॉर्ड मतलब calculated according to British calendar, that is जनवरी से लेकर दिसंबर, that is जनवरी से लेकर दिसंबर। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, what is the difference between financial year and calendar year as per the general clauses act. तो आपका आंसर यही होना चाहिए, फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होता है एक अप्रैल से और कैलेंडर ईयर स्टार्ट होता है एक जनवरी से। ठीक है, ओके सर। नेक्स्ट डेफिनेशन आती है गुड फेथ की। नेक्स्ट डेफिनेशन कौन सी आती है? गुड फेथ की। गुड फेथ की जो डेफिनेशन है वो एग्जाम में बहुत बार पूछी गई है और इसीलिए ये very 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 important है। गुड फेथ की डेफिनेशन और एक इमूवेबल प्रॉपर्टी की आगे जाकर आएगी, ये डेफिनेशन आपको बहुत अच्छे से करनी है। गुड फेथ का मतलब क्या होता है? कई बार हम बहुत सारे एक्ट्स में पढ़ते हैं कि अगर ये काम आपने गुड फेथ में किया तो आप बच जाओगे। तो गुड फेथ का मतलब होता है अगर आप किसी काम को ऑनेस्टली करते हो, ठीक है। गुड फेथ का क्या मतलब होता है? अगर आप, पहले मैं general clauses act की बात कर रहा हूं, general clauses act में इसका मतलब है अगर आप कोई काम ऑनेस्टली यानी ईमानदारी से करते हो, मतलब आपने वो काम गुड फेथ में किया है, इससे फर्क नहीं पड़ता कि आपने वो काम लापरवाही से किया है या नहीं किया, नेग्लिजेंस और नॉट, आपका इंटेंशन गलत नहीं था वो काम करने का। हाँ, आपने वो काम हो सकता है लापरवाही में किया हो, लेकिन आपका इंटेंशन गलत नहीं था, यानी आपने वो काम क्या किया, गुड फेथ में किया, आपने वो काम क्या किया। सो गुड फेथ का मतलब होता है कोई भी काम deem to be in good faith में तब कहा जाता है जब वो काम ऑनेस्टली किया जाता है, यानी ईमानदारी से किया जाता है। इससे फर्क नहीं पड़ता कि आपने वो काम नेग्लिजेंटली किया है या नहीं किया है, इससे फर्क नहीं पड़ता। मतलब आपने वो काम लापरवाही किया नहीं किया, ईमानदारी इंटेंशन थी ना, तो general clauses act बोलता है भाई तुमने ये काम गुड फेथ में किया है, तुम बच गए। लेकिन ये डेफिनेशन हर जगह एप्लीकेबल नहीं होती, ये डेफिनेशन हर जगह एप्लीकेबल नहीं होती। इसके लिए ये वाला केस लो एक इंपॉर्टेंट है, Maung Aung Pu versus Maung Si Maung, Maung Aung Pu versus Maung Si Maung. इसमें क्या हुआ था बेटा, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में गुड फेथ की डेफिनेशन नहीं दी गई है। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में गुड फेथ का वर्ड तो यूज हुआ है, गुड फेथ का वर्ड यूज हुआ है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में कई बार, लेकिन उसकी डेफिनेशन वहां नहीं दी हुई है। अब आप बोलोगे सर वहां नहीं दी हुई है तो general clauses act की डेफिनेशन पढ़ लो ना। बेटा general clauses act कब आया है? अठारह सौ सत्तानवे में। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट कब आया है? अठारह सौ बहत्तर में। तो ये तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट तो पहले आ गया, general clauses act बाद में आया। तो इस एक्ट पर general clauses act की डेफिनेशन लागू नहीं होगी। यानी ये जो अभी डेफिनेशन मैंने आपको पढ़ाई, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में अगर कहीं पर वर्ड यूज होता है गुड फेथ, तो आप ये वाली डेफिनेशन को फॉलो नहीं करेंगे। सर फिर कौन सी डेफिनेशन को फॉलो करेंगे? बेटा फिर आप डेफिनेशन को फॉलो करेंगे जो डेफिनेशन जनरली यूज होती है सिविल लॉ में। जो सिविल लॉज दिए हुए हैं, गुड फेथ की डेफिनेशन जो सिविल लॉज में दी हुई है ना, वो डेफिनेशन इस्तेमाल होगी इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट अठारह सौ बहत्तर में। सर वहां पे क्या बताया गया है गुड फेथ का मतलब, वो तो बता दो। बेटा वहां पर बोला गया है गुड फेथ मतलब, गुड फेथ मतलब वहां पे आपने ऑनेस्टली तो करना ही करना है, लेकिन ध्यान से करना है। ओ my God, ध्यान से करना है मतलब attention is expected with a man of ordinary prudence. Attention is expected with a man of ordinary prudence. तो यहां पर general clauses act जहां बोल रहा था कि लापरवाही कर भी दोगे बट इंटेंशन साफ होनी चाहिए, गुड फेथ में है, वहीं बेटा इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के लिए ऑनेस्टी तो होनी ही चाहिए, ऑनेस्टी तो होनी ही चाहिए, साथ में ड्यू केयर भी होनी चाहिए, साथ में ड्यू केयर भी होनी चाहिए। अगर आपने वो काम ऑनेस्टली किया बट आपने ध्यान से नहीं किया तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में आपको गुड फेथ का दर्जा नहीं मिलेगा। यानी जो बेनिफिट एक गुड फेथ वाले को नॉर्मली बेटा यही होता है कि अगर आप कोई काम गुड फेथ में करते हो ना तो लॉ आपको कुछ बेनिफिट्स दे देता है। जैसे कि हमने सेल ऑफ गुड्स एक्ट में, हो सकता है बहुत बच्चों ने नहीं पढ़ा होगा, सेल ऑफ गुड्स एक्ट में क्या होता है कि अगर आप किसी चोर से गुड्स खरीदते हो, अगर आप किसी से चोर से गुड्स खरीदते हो और आप परचेजर हो, ठीक है, और आप गुड फेथ में खरीद लेते हो, आप गुड फेथ में खरीद लेते हो, तो लॉ कहता है ये जो चोर का टाइटल, चोर तो ओनर नहीं था, तो इसका टाइटल क्या था? डिफेक्टिव टाइटल था। लेकिन अगर आप ये काम गुड फेथ में करोगे तो आपका टाइटल क्या होगा? आपका टाइटल गुड टाइटल होगा, आपका टाइटल गुड टाइटल होगा, क्योंकि आपने काम गुड फेथ में किया, यानी आप जो है उस सामान के मालिक बन जाओगे। लेकिन लेकिन यहां पर यही बात है, अगर कोई ऑनेस्ट परचेजर है, मतलब मैं बायर हूं, मैंने एकदम इंटेंशनली, मेरी नीयत एकदम साफ थी, लेकिन मैंने केयरलेसली बिना चोर से इंक्वायरी करे वो सामान खरीद लिया, तो इस केस में इस केस में मुझे, मैंने काम गुड फेथ में नहीं किया, क्योंकि मैंने ऑनेस्टली तो किया लेकिन ड्यू केयर से नहीं किया ना, तो भैया गुड टाइटल मेरे पास नहीं आएगा, गुड टाइटल मेरे पास नहीं आएगा। ठीक है, ओके सर। नेक्स्ट आता है गवर्नमेंट। कई सारे एक्ट्स में गवर्नमेंट वर्ड बार बार यूज होता है कि अगर गवर्नमेंट कंपनी हो गया है, जो भी गवर्नमेंट वर्ड बार बार यूज होता है बहुत सारे एक्ट में, तो वहां पर ये गवर्नमेंट वर्ड का मतलब कौन सी गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट। तो general clauses act बोलता है कहीं पर भी अगर वर्ड गवर्नमेंट या the government लिखा हुआ है तो उसमें दोनों आते हैं, मतलब उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट को भी हम बोल रहे हैं और स्टेट गवर्नमेंट को भी हम बोल रहे हैं। अगर किसी लॉ में लिखा हुआ है कि भैया कंपनी को अगर गवर्नमेंट से पैसा मिला तो माफ हो जाएगा, उसे डिपॉजिट नहीं माना जाएगा, तो वहां पर दोनों कवर हो जाएंगी, सेंट्रल भी और स्टेट भी। अब गवर्नमेंट के भी ना बेटा विंग्स होते हैं। गवर्नमेंट के क्या होते हैं? एक गवर्नमेंट के, किसी भी गवर्नमेंट के तीन विंग्स होते हैं। कितने विंग्स होते हैं? तीन विंग्स होते हैं, ठीक है। एक होता है उसका लेजिस्लेचर विंग्स, मतलब हिस्से। एक होता है लेजिस्लेचर विंग जो लॉ बनाता है, जो लॉ बनाता है। एक होता है एग्जीक्यूटिव विंग, एक होता है एग्जीक्यूटिव विंग जो उस लॉ को इंप्लीमेंट करता है। और तीसरा होता है जुडिशियरी विंग जो उस लॉ को क्या करता है, इंटरप्रेट, जैसे कि आपके कोर्ट्स वगैरह हो गए, ठीक है, ओके। तो लॉ कह रहा है यहां पर यहां पर गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट के इंटरप्रिटेशन के दो तरीके हैं। अगर कहीं पर गवर्नमेंट वर्ड लिखा हुआ है ना, तो आप उसे ब्रॉडर सेंस में भी इंटरप्रेट कर सकते हो, नैरो सेंस में भी। ब्रॉडर सेंस से इंटरप्रेट करोगे मतलब आप तीनों विंग्स की बात कर रहे हो, उसमें लेजिस्लेचर भी आ जाएगा, एग्जीक्यूटिव भी आ जाएगा और जुडिशियरी भी आ जाएगा। बट अगर कंटेक्स्ट पढ़ के, यानी आपको उसके आजू बाजू के शब्द पढ़कर ये लग रहा है कि नहीं नहीं इसमें ये लोग सारे विंग्स की बात नहीं कर रहे, ये गवर्नमेंट के सिर्फ और सिर्फ एग्जीक्यूटिव विंग की बात कर रहे हैं, तो नैरो सेंस में हम सिर्फ किसको मानते हैं, एग्जीक्यूटिव विंग को माना जाता है, सिर्फ एग्जीक्यूटिव। तो यही बात यहां पे लिखी है, देखो गवर्नमेंट का, गवर्नमेंट से आपको ये तो पता चल गया कि गवर्नमेंट बार बार यूज होता है, लेकिन गवर्नमेंट को इंटरप्रेट, कॉन्स्टिट्यूट मतलब इंटरप्रेट करने के दो तरीके हैं। एक है ब्रॉडर तरीका, दो तरीके हैं, टू सेंसेस मतलब दो, एक आप उसे ब्रॉडर तरीके से कर सकते हो और एक आप उसे नैरो तरीके से कर सकते हो। अब गवर्नमेंट जनरली जो होता है ना, उसका मतलब होता है उसके तीन हिस्से, तीनों हिस्से। अगर कहीं पर गवर्नमेंट लिखा है मतलब हम उसके तीनों हिस्सों की बात कर रहे हैं, उसके लेजिस्लेचर हिस्से की भी, उसके एग्जीक्यूटिव हिस्से की भी, उसके जुडिशियरी हिस्से की भी। बट अगर नैरो सेंस में उसे इंटरप्रेट करने चाहोगे तो वहां पर कौन से हिस्से की बात हो रही है, एग्जीक्यूटिव। अब आपका क्वेश्चन आएगा सर, अगर कहीं पर गवर्नमेंट वर्ड मैंने सेंट्रल एक्ट में पढ़ लिया तो ये ब्रॉडर है या नैरो है, मुझे कैसे पता चलेगा, मैं कैसे डिसाइड करूं कि इसको कैसे इंटरप्रेट? तो वो कह रहे हैं आप कौन सा मीनिंग असाइन करना है ये डिपेंड करेगा कि उस शब्द को किस कंटेक्स्ट में यूज करा गया, उस शब्द को किस कंटेक्स्ट में यूज करा गया। वो आजू बाजू के शब्द पढ़ना आपको समझ जाएगा कि ये तीनों विंग्स की बात कर रहा है या सिर्फ एग्जीक्यूटिव विंग की बात कर रहा है या सिर्फ एग्जीक्यूटिव विंग की बात कर रहा है। नेक्स्ट आती है बेटा डेफिनेशन गवर्नमेंट सिक्योरिटीज की। गवर्नमेंट सिक्योरिटी क्या होती है, सिक्योरिटीज क्या होती है तो आप जानते हो, सकरा में बता रखा है भैया, शेयर्स वगैरह वो सब है ना। तो अगर कोई सिक्योरिटी सेंट्रल गवर्नमेंट इशू करती है वो भी गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, अगर कोई सिक्योरिटी स्टेट गवर्नमेंट इशू करती है वो भी सिक्योरिटी है, ठीक है, ओके। लेकिन इसमें पार्ट बी की पार्ट बी की सिक्योरिटीज को काउंट नहीं करेंगे। अब सर पार्ट बी क्या है? अरे बेटा part B state princely states, जो राजा महाराजा, तो अगर राजा महाराजा के वहां से कोई सिक्योरिटी इशू होगी उसे गवर्नमेंट सिक्योरिटी का पार्ट नहीं माना जाएगा। So it does not include, so it does not include securities of the government of any part B state. यानी गवर्नमेंट सिक्योरिटी सेंट्रल गवर्नमेंट ने दी, स्टेट गवर्नमेंट ने दी, वो तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हैं, लेकिन अगर पार्ट बी स्टेट से कोई गवर्नमेंट सिक्योरिटी इशू होती है तो उसे गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का दर्जा नहीं दिया गया है। चलिए अब आ गई very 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 important, इस पे आपको हंड्रेड स्टार्स बनाने हैं। कितने स्टार्स बनाने हैं बेटा? हंड्रेड स्टार्स बनाने हैं। That is immovable property और मूवेबल प्रॉपर्टी। ये डेफिनेशन बहुत जगह पे यूज होती है, जैसे कि मान लो स्टैंप एक्ट, अगर मैं बात करूं स्टैंप एक्ट की, ठीक है, अगर मैं बात करता हूं स्टैंप एक्ट की, है ना, तो स्टैंप एक्ट में मान लो मूवेबल प्रॉपर्टी पर मूवेबल प्रॉपर्टी पर पांच परसेंट है और इमूवेबल प्रॉपर्टी पर इमूवेबल प्रॉपर्टी पर बारह परसेंट स्टैंप ड्यूटी है। मतलब गवर्नमेंट को ये टैक्स जाएगा। अगर आप मूवेबल प्रॉपर्टी बेचोगे तो पांच परसेंट टैक्स जाएगा, इमूवेबल प्रॉपर्टी बेचोगे तो बारह परसेंट टैक्स जाएगा। अब यहां पर आपको नहीं लगता कि बड़ा ज्यादा जरूरी है बाइफोरकेट करना कि मूवेबल प्रॉपर्टी क्या होती है, इमूवेबल प्रॉपर्टी, क्योंकि उससे यह डिसाइड होगा कि खर्चा कौन सा होने वाला है, खर्चा कौन सा होने वाला है, उस पॉइंट से यह डिसाइड होने वाला है। तो चलिए इस पर डिटेल डिस्कशन करते हैं। आइए देखो, सुनो, प्रॉपर्टी दो टाइप की होती है, एक होती है मूवेबल प्रॉपर्टी और एक होती है इमूवेबल प्रॉपर्टी। मूवेबल प्रॉपर्टी की डेफिनेशन दुनिया की सबसे सिंपल डेफिनेशन है। क्या डेफिनेशन है? कोई भी प्रॉपर्टी जो कि इमूवेबल प्रॉपर्टी नहीं है वो मूवेबल प्रॉपर्टी होती है। मैंने वाह वाह, जैसे कि शेयर्स, इलेक्ट्रिसिटी, मैगी का पैकेट, है ना, तो जो इमूवेबल प्रॉपर्टी नहीं है वो मूवेबल प्रॉपर्टी होती है। ठीक है, हमने कहा ओके। तो इसके लिए अब हमें जाकर सीखना पड़ेगा इमूवेबल प्रॉपर्टी क्या होती है। तो इमूवेबल प्रॉपर्टी पहला वर्ड ही क्या है बेटा? इंक्लूड्स। पहला ही वर्ड क्या है बेटा? इंक्लूड्स। यानी ये कौन सी डेफिनेशन है? इंक्लूसिव डेफिनेशन है। क्या बोला गया? इसमें चार चीजें आएंगी। कितनी चीजें? चार चीजें। सबसे पहला लैंड, इमूवेबल प्रॉपर्टी होता है सबसे पहला, इसमें मैं ऐड कर लेता हूं फिर डिस्कस करते हैं। देखो उन्होंने सबसे पहले बोला इमूवेबल प्रॉपर्टी में लैंड। लैंड इमूवेबल प्रॉपर्टी, अगर एक पर्सन दूसरे पर्सन को प्लॉट ऑफ लैंड बेच रहा है, मतलब भाई इमूवेबल प्रॉपर्टी की बात हो रही है। दूसरा, कोई भी चीज जो अर्थ को अटैच कर दी गई है, जैसे कि कोई बिल्डिंग। अब बिल्डिंग है भैया, क्या वो अर्थ को अटैच है? The answer is yes. क्या वो अर्थ को अटैच है? The answer is yes. तो क्या ये भी इमूवेबल प्रॉपर्टी होगी? हाँ। जैसे कि आप देखते हो मेट्रो स्टेशन बना होता है, मेट्रो स्टेशन पिलर पे बना दिया जाता है, यस और नो। क्या वो भी अर्थ को अटैच कर दिया गया? बनाने के बाद भाई वो अटैच हो गया, अब ऐसे तो हट नहीं जाएगा। तोड़ सकते हो, मानता हूं, तोड़ तो आप बिल्डिंग को भी सकते हो, बट वो अर्थ को अटैच कर दी गई ना। हाँ, तो इसको क्या बोलेंगे भैया? इमूवेबल प्रॉपर्टी बोलेंगे, इमूवेबल प्रॉपर्टी बोलेंगे। उसके बाद उन्होंने बोला next point, things attach to earth.
Things attach to earth के बाद उन्होंने क्या बोला, थिंग्स अटैच टू अर्थ के बाद, थिंग्स अटैच टू अर्थ में आप समझ गए बिल्डिंग। कोई भी चीज अगर आप परमानेंटली फास्टन बांध देते हो कोई ऐसी चीज के ऊपर जो अर्थ से अटैच है, फॉर एग्जाम्पल बिल्डिंग किसको अटैच है, अटैच टू अर्थ है, बिल्डिंग अटैच टू अर्थ है। हमने बिल्डिंग पे क्या किया, हमने बिल्डिंग में डोर्स लगवाए, हमने बिल्डिंग के अंदर विंडोज लगवा दी। अब वहां पर वो फिट हो चुकी हैं, वो दरवाजे वो विंडोज क्या हो गई हैं, फिट हो गई हैं बिल्डिंग में। तो लॉ कह रहा है क्या आपने इन्हें परमानेंटली फास्टन कर दिया? अरे सर ये तो निकाले जा सकते हैं, निकाले जा सकते हैं बिल्कुल, बट परमानेंटली फास्टन मतलब आपने उन्हें जोड़ दिया, भैया पेच वेच लगा के आपने जोड़ दिया। तो हमारी यही तो इंटेंशन होती है कि भैया ये यहीं लगे रहेंगे जब तक खराब नहीं होते, है ना। तो वहां पर degree of degree of separation में एफर्ट्स ज्यादा लगते हैं। तो अगर कोई भी चीज परमानेंटली फास्टन कर दी जाती है अर्थ ऐसी चीज के साथ जो अर्थ से अटैच थी, तो वो भी इमूवेबल प्रॉपर्टी में काउंट हो जाएगी। यानी ये जो डोर्स जो बिल्डिंग में लग चुके हैं वो तब तक इमूवेबल प्रॉपर्टी माने जाएंगे जब तक कि वो जब तक कि वो लगे हुए हैं बिल्डिंग में। अब एक क्वेश्चन आता है, सर ट्रीज, सर पेड़ बताओ ना सर, सर ट्रीज बताओ ना सर, ट्रीज, सर क्या ट्रीज इमूवेबल प्रॉपर्टी होगी या मूवेबल? ट्रीज क्या अटैच टू अर्थ है? हाँ सर अटैच टू अर्थ है। बट अगर ट्रीज को कट कर दिया जाए, जैसे कि हम टिम्बर, इसको हम बोलते हैं टिम्बर, अगर हम ट्रीज को कट कर दें टिम्बर छोटे छोटे टुकड़ों में, तो क्या ये ट्रीज अब मूवेबल प्रॉपर्टी बन जाएंगे? हाँ। So timber is a movable property but trees is a immovable property. Is it clear? Yes और नो? Yes sir. तो हमें पहला पॉइंट क्लियर हो गया, land, things attach to earth और permanently fasten to anything attach to earth. अब लास्ट आता है जो बच्चों को बहुत ज्यादा दिक्कत देता है, वो है benefits to arise out of land. आपने लैंड से अगर कोई बेनिफिट आने वाले हैं उसको भी क्या बोला जाएगा? इमूवेबल प्रॉपर्टी बोला जाएगा। उसको भी क्या बोला जाएगा? इमूवेबल प्रॉपर्टी बोला जाएगा। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए गवर्नमेंट ने एक कंपनी को माइन माइन में से रिसोर्सेज निकालने का एक्सेस दे दिया कि तुम यहां से, हम तुम्हें राइट they रहे हैं, माइन में जितने भी मिनरल रिसोर्सेज है तुम निकाल सकते हो। माइन कहां है? लैंड में। क्या वहां से हमें बेनिफिट होने वाला है? हाँ, हमें वहां से बेनिफिट होने वाला है। तो लॉ कहता है इसको क्या माना जाएगा? इमूवेबल प्रॉपर्टी। ये जो राइट है, right to access resources from mine is benefit to be arise of land, benefit to be arise of land. तो देखना मैं यहां पर ट्रांजैक्शन बनाता हूं। गवर्नमेंट ने के जी एफ कंपनी को राइट दिया, के जी एफ कंपनी को राइट दिया क्या कि आप इस माइन से जितना चाहो उतना गोल्ड निकाल सकते हो, ये राइट दिया, ठीक है। तो ये राइट क्या होगा? इमूवेबल प्रॉपर्टी है। राइट क्या है? इमूवेबल। के जी एफ ने क्या करा, उसमें से हजार के जी गोल्ड निकाला, हजार के जी गोल्ड निकाला और लोगों को, कस्टमर्स को बेचा। तो ये जो हजार के जी गोल्ड है ये क्या है? मूवेबल प्रॉपर्टी है। सर अभी तो आपने बोला था कि सर ये जो हमने राइट लिया, ये बेटा अगर कोई बेनिफिट लैंड से फ्यूचर में होने वाला है, अगर कोई बेनिफिट लैंड में फ्यूचर में होने वाला है और मैं उसको असाइन कर रहा हूं, वो इमूवेबल प्रॉपर्टी है। बट ये गोल्ड तो हम निकाल चुके हैं ना लैंड से, ये बेनिफिट ऑलरेडी अराइज हो चुका है, अब बस हम इसे सेल कर रहे हैं, तो ये क्या होगा बेटा? Movable property. Clear? Yes और नो? Yes sir. चलिए वापस चलते हैं डेफिनेशन पर आइए। इमूवेबल प्रॉपर्टी का मतलब होता है land, benefits arise out, benefits to arise, जो होंगे लैंड से अराइज, जो होंगे लैंड से arise, things attach to the earth, things attach to the earth, या कोई चीज जो परमानेंटली फास्टन कर दी गई है, ऐसी चीज को जो अर्थ से अटैच है। ये अगेन वही है, सेम पॉइंट तो दोबारा रिपीट करे गए हैं, तो दोबारा क्या, बस ये इंक्लूसिव डेफिनेशन है क्योंकि इंक्लूड लिखा हुआ है, बाकी आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। चलिए एग्जाम्पल नंबर सिक्सटीन पढ़ते हैं। देखो Shantabai versus Shantabai Shantabai versus state of Bombay में सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला था कि ट्रीज क्योंकि वो लैंड से अटैच होते हैं, इसीलिए क्योंकि वो लैंड से अटैच होते हैं इसीलिए हम उन्हें क्या मानेंगे, इमूवेबल प्रॉपर्टी मानेंगे। हम उन्हें क्या मानेंगे, इमूवेबल प्रॉपर्टी मानेंगे। ठीक है, नेक्स्ट आता है एग्जाम्पल नंबर सेवनटीन। अगर आप किसी को राइट देते हो एक्सेस करने का एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, मान लीजिए ये लैंड मेरी है और यहां पर ए की लैंड है और यहां पर बी की लैंड है, तो मैंने उसे यहां से एक्सेस करने का राइट दे दिया और उसके बदले मैं उससे पैसे चार्ज कर रहा हूं, तो ये जो लाइन, ये जो एक्सेस करने का राइट मैंने दिया है, ये किसकी वजह से आ रहा है, लैंड की वजह से आ रहा है, बेनिफिट टू वो भी अराइज आउट ऑफ लैंड। तो वही कह रहे हैं right of way to access from one place to another may come within the definition of immovable property. लेकिन अगर वाटर का ड्रेन निकालने की बात करेंगे तो वो इमूवेबल प्रॉपर्टी नहीं माना जाएगा। नेक्स्ट, अगर हम किसी बड़ी मशीन को सॉइल से अटैच कर देते हैं, सॉइल से अटैच कर देते हैं या तो इनको हम क्या मानेंगे, इमूवेबल प्रॉपर्टी माना जाएगा general clauses act में। एक पॉइंट बाकी अभी खत्म नहीं हुआ, एक पॉइंट मैंने आपको बोला था लास्ट में बताएंगे, शुरू में वहां पे, अभी दिखाता हूं रुको, कहां बताया था, कहां बताया था, जहां चैप्टर स्टार्ट हुआ था, जहां चैप्टर स्टार्ट हुआ था मैंने कहा था जब इमूवेबल प्रॉपर्टी की डेफिनेशन पढ़ेंगे तब इसके बारे में चर्चा होगी। ये देखो ये आ गई, covered in the definition of immovable property, ये डिस्कशन आ गया। सिंपल सा है, इसमें क्या बोला था कोर्ट ने, क्या फाइनल बोला, देखो एक पॉन्ड है, वो लैंड पे है, पॉन्ड लैंड पे है, और आपने उस पॉन्ड में किसी को मछली पकड़ने का राइट दे दिया, that is right to catch the fish, ये राइट they दिया, तो क्या वो बेनिफिट लैंड से अराइज होने वाला है? हाँ, फिश निकाल कर अगर आप बेच रहे हो तो मूवेबल प्रॉपर्टी है, because fish is a movable property. But अगर आप पॉन्ड में से मछली पकड़ने का राइट they देते हो, वो क्या है, benefits to arise out of land, और इसीलिए उसे क्या माना जाएगा, इमूवेबल प्रॉपर्टी। और ये बात ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट, तो यहां पर देखिए a claim of the right to catch the fish came, इस केस में आया था Ananda Behera versus state of Odisha में, जहां पर कोर्ट को डिसाइड करना था कि फिश को कैरी करना, फिश को कैरी करने का राइट, फिश को कैच करने का राइट अगर बेचा गया है तो ये मूवेबल प्रॉपर्टी है या इमूवेबल प्रॉपर्टी है, जिसमें कोर्ट ने फाइनल डिसीजन क्या दिया, कोर्ट ने फाइनल डिसीजन ये दिया कि भैया फिश को कैच करना जो है इमूवेबल प्रॉपर्टी है। एक बार इसको रीड कर लेते हैं बुक से। Section three clause twenty six of general clauses act बोलता है इमूवेबल प्रॉपर्टी मतलब land, benefits arouse of land, things attach to earth या permanently attach to the earth. फिर ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट आ जाता है। ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी जहां पर प्रॉपर्टी ट्रांसफर होती है उसकी बात हो रहे हैं, उसमें यहां पर कुछ बताया गया नहीं गया है, लेकिन उन्होंने ये बोला कि इमूवेबल प्रॉपर्टी में ये ये पॉइंट नहीं आते, यानी स्टैंडिंग टिम्बर वगैरह नहीं आता। अब fish fish general clauses act में मूवेबल है कि इमूवेबल है, ये हमें पता करना था, और ये पता करने के लिए हमने कौन से पॉइंट में उसे कवर कर दिया, benefits to be arouse out of land वाले पॉइंट में कवर कर दिया। बस इतना सा आपको याद रखना है, तीन चार बातें लिखनी है, आपका काम हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। कहां चला गया भैया, कहां चली गई डेफिनेशन? चलिए चलिए चलिए, अरे चलिए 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 भैया, कहां चली गई? नेक्स्ट डेफिनेशन है इम्प्रिजनमेंट। आप कंपनीज एक्ट में कई बार पढ़ते हो कि डायरेक्टर को इम्प्रिजनमेंट हो जाएगी, ऑफिसर इन डिफॉल्ट को इम्प्रिजनमेंट हो जाएगी। ये इम्प्रिजनमेंट का मतलब क्या होता है? इम्प्रिजनमेंट का मतलब होता है इम्प्रिजनमेंट है, इम्प्रिजनमेंट का मतलब होता है इम्प्रिजनमेंट।
ये कैसी वाहियात डेफिनेशन है? कह रहे इंप्रिजनमेंट में आपको, इंप्रिजनमेंट मतलब हम भी जानते हैं कि जेल भेजना है, लेकिन कौन सी जेल? दो टाइप की जेल में होता है, एक होता है कहां गया भैया सिंपल, और एक होता है रिगरस। इंप्रिजनमेंट दो टाइप के होते हैं, सिंपल इंप्रिजनमेंट और रिगरस इंप्रिजनमेंट। सिंपल में भैया काम ज्यादा थोड़ा बहुत कराया जाता है, ज्यादा नहीं कराया जाता, बट रिगरस इंप्रिजनमेंट में हार्ड लेबर कराई जाती है, पत्थर वत्थर तोड़वाए जाते हैं। तो यहां पर मेरे बच्चा इंडियन पेनल कोड में बताई गई है दो टाइप की इंप्रिजनमेंट, और ये कौन डिसाइड करता है? ये कोर्ट डिसाइड करता है। कोर्ट डिसाइड करता है, ये कोर्ट की मर्जी है कि वो उस अपराधी को सिंपल इंप्रिजनमेंट देना चाहता है या रिगरस इंप्रिजनमेंट देना चाहता है। ये कौन डिसाइड करता है? कोर्ट की मर्जी होती है ये कौन से, और वो डिपेंड करता है उसने ऑफेंस किस नेचर का किया है। सो, यही बात यहां पर लिखी है कि इंप्रिजनमेंट दो टाइप की होती है, रिगरस इंप्रिजनमेंट, सिंपल इंप्रिजनमेंट। अगर किसी भी एक्ट में इंप्रिजनमेंट बोली गई है, जैसे कंपनी एक्ट में बोला गया है कि डायरेक्टर को चार साल की जेल होगी, तो ये जो चार साल की जेल होगी ये सिंपल होगी या रिगरस वाली होगी, ये कौन सी होगी? तो भैया वो कह रहा है कोर्ट डिसाइड करेगा कौन सी होगी, बट इंप्रिजनमेंट का मतलब दोनों टाइप की इंप्रिजनमेंट होता है। नेक्स्ट पॉइंट है बेटा इंडियन लॉ। इंडियन लॉ को आपको ऐसा पढ़ने की जरूरत नहीं है, इंडियन लॉ को आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट मंथ, मंथ का मतलब होता है ब्रिटिश कैलेंडर वाला मंथ, यानी जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, वो वाले मंथ की बात ये कर रहे हैं। फिर आता है मूवेबल प्रॉपर्टी, ये मैंने अभी आपको पढ़ा दी। मूवेबल प्रॉपर्टी मतलब other than immovable property, other than immovable property, जैसे कि डेट, शेयर, इलेक्ट्रिसिटी, ये सारी क्या होती है, मूवेबल प्रॉपर्टी होती है। उसके बाद ओथ की डेफिनेशन कवर कर ली थी बेटा, एफिडेविट की डेफिनेशन में पढ़ लो, सेम है। Oath shall include affirmation, declaration in case of a person by allowed to affirm और डिक्लेयर इंस्टेड ऑफ स्वेयरिंग, यानी कसम खाने की जगह अगर वो लिख कर दे देता है, अफर्म या डिक्लेरेशन दे देता है, तो हम मान लेंगे कि उसने कसम खाई है, उसको सजा वैसे ही दी जाएगी। उसके बाद ऑफेंस, ऑफेंस का मतलब होता है भैया लॉ को तोड़ देना। ऑफेंस का मतलब होता है अगर आपने कोई एक्ट किया या आपने कोई ओमिशन किया जो कि पनिशेबल था उस टाइम पर, जो लॉ लागू था उस लॉ को तोड़ने पर, जैसे कि अगर मैं रेड लाइट थी और मैं चला जाता हूं रेड लाइट होने के बावजूद भी अपनी गाड़ी लेकर, तो मैंने एक ऐसा एक्ट किया जो भैया क्या करता है, लॉ को तोड़ता है जो उस टाइम फोर्स पे था, तो मुझे कहा जाएगा कि मैंने क्या कर दिया, ऑफेंस कर दिया, मैंने क्या कर दिया, ऑफेंस कर दिया, ठीक है। उसके बाद आता है बेटा ऑफिशियल गैजेटे। ऑफिशियल गैजेटे मतलब गवर्नमेंट की मैगजीन होती है। ऑफिशियल गैजेटे मतलब गवर्नमेंट की मैगजीन होती है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट की भी हो सकती है और स्टेट गवर्नमेंट की भी हो सकती है। इसीलिए अगर किसी एक्ट में ऑफिशियल गैजेटे या सिर्फ गैजेटे वर्ड लिखा है तो उसका मतलब या तो the gazette of India जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर आ रहा है, या ऑफिशियल गैजेट ऑफ स्टेट, जिस स्टेट का गैजेट है, दोनों ही कवर होते हैं, दोनों ही कवर होते हैं। गैजेट ऑफ इंडिया क्या होता है बेटा? एक पब्लिक मैगजीन होती है, एक लीगल डॉक्यूमेंट होता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, या आप मान लो उस स्टेट की गवर्नमेंट का, जिससे कि वो कौन से किसी डिपार्टमेंट के अंदर आता है, डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिकेशन मिनिस्ट्री के अंदर आता है। और इससे गवर्नमेंट क्या करती है, कोई भी ऑफिशियल कम्युनिकेशन अगर पब्लिक के साथ करना है तो इसी गैजेट में वो छाप कर कर देती है। जैसे हमने पहली क्लास में सीखा था, फर्स्ट क्लास में, कि भैया अगर किसी बिल को एक्ट बनने के लिए प्रेसिडेंट का साइन तो लगता है, लेकिन उसको फिर छापा जाता है ऑफिशियल गैजेट में, ताकि लोगों को पता चल जाए कि भैया ये एक्ट जो है आ चुका है, ये एक्ट जो है आ चुका है। चलिए, पर्सन की डेफिनेशन यहां पर बेटा इंक्लूसिव डेफिनेशन है। पर्सन की डेफिनेशन क्या है? इंक्लूसिव डेफिनेशन है। इसमें कंपनी भी आती है, एसोसिएशन भी आता है, बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स भी आते हैं, बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स भी आते हैं। क्या यहां पर सर इंडिविजुअल नहीं आएगा, एच यू एफ नहीं आएगा? बेटा इंक्लूसिव डेफिनेशन है तो सब कुछ आ सकता है, सब कुछ आ सकता है, क्योंकि इंक्लूसिव डेफिनेशन में सब कुछ कवर कर लिया जाएगा। नेक्स्ट आता है, कई बार लॉ में आप पढ़ते हो कि इस डॉक्यूमेंट को रजिस्टर कराना मैंडेटरी है। जैसे कि अगर एक पर्सन दूसरे पर्सन को प्रॉपर्टी बेच रहा है, अगर एक पर्सन दूसरे पर्सन को प्रॉपर्टी सेल आउट कर रहा है तो उसे रजि, उसका रजिस्ट्रेशन कराना मैंडेटरी है। तो रजिस्टर्ड कराने का एग्जैक्ट मतलब क्या है? रजिस्टर्ड, जब हम किसी डॉक्यूमेंट के बारे में बात करते हैं कि इस डॉक्यूमेंट को रजिस्टर कराना जरूरी है, इसका मतलब है कि आपने उसे इंडिया में, आपने उस डॉक्यूमेंट को इंडिया में क्या कराया, रजिस्टर कराया। कौन से लॉ के अंदर? जो लॉ उस टाइम रजिस्ट्रेशन ऑफ डॉक्यूमेंट के लिए बनाया गया था, जैसे कि for example registration act. Registration act India में है। अगर आप किसी डॉक्यूमेंट को रजिस्टर कराना चाहते हो तो वहां जाकर आप करा सकते हो, उस एक्ट का प्रोसीजर फॉलो करके आप अपने डॉक्यूमेंट्स को रजिस्टर करा सकते हो। अब भैया आती है थोड़ी थोड़ी वाहियात डेफिनेशंस। क्यों वाहियात है? क्योंकि ये कॉमन सेंस है, इनकी डेफिनेशंस होने की जरूरत नहीं थी, बट फिर भी दी हुई है। मुझे बताओ, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, सिंपल सा, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये है मेरे बच्चा कि अगर कंपनीज एक्ट में लिखा हुआ है, अगर कंपनीज एक्ट में लिखा हुआ है कि शेड्यूल थ्री देख लो, ये लिखा हुआ है कि शेड्यूल, किसी सेक्शन में लिखा है कि शेड्यूल थ्री पढ़ लो, मुझे बताओ ये कौन से एक्ट का शेड्यूल थ्री होगा, कौन से एक्ट का? अगर कंपनीज एक्ट के किसी सेक्शन में लिखा है शेड्यूल थ्री देखो, बस इतना लिखा हुआ है, तो आप इसे कौन से शेड्यूल, कौन से एक्ट का शेड्यूल थ्री मानोगे? इंप्लाइड है ना यार, कंपनीज एक्ट का ही मानोगे। अगर किसी सेक्शन में लिखा है कि सेक्शन नंबर मान लो सेवन में लिखा है कि सेक्शन नंबर एट पढ़ो, तो आप कौन से एक्ट का सेक्शन एट पढ़ोगे? अगर कुछ नहीं बताया है कौन से एक्ट का पढ़ना है, तो कौन से सेक्शन एक्ट, कौन से कौन से एक्ट का सेक्शन पढ़ोगे? कंपनीज एक्ट का ही पढ़ोगे ना। यानी जिस एक्ट में वो लिखा हुआ है, जिस एक्ट में वो लिखा हुआ है उस एक्ट के ही तो सेक्शन की बात हो रही होगी, उस एक्ट के ही सबसेक्शन की बात हो रही होगी, उस एक्ट के ही रूल्स की बात हो रही होगी। ये बताने की जरूरत नहीं थी, बट general clauses act ने फिर भी बता दिया। क्या बता दिया कि देखो अगर किसी एक्ट में रूल वर्ड यूज हो जाता है तो आप समझ लेना ये उस एक्ट के अंदर बनाए गए रूल्स की बात हो रही है। अगर किसी एक्ट में शेड्यूल वर्ड यूज हो जाता है, अगर किसी एक्ट में शेड्यूल वर्ड यूज हो जाता है तो आप मान लेना ये उसी एक्ट के शेड्यूल की बात हो रही है, उसी एक्ट के शेड्यूल की बात हो रही है। अगर किसी एक्ट में सेक्शन वर्ड यूज हुआ है कि रिफर सेक्शन बहत्तर और आप उस एक्ट को पढ़ रहे थे तो सिंपली मान लेना कि ये आपको उसी एक्ट के section, section means a section of that act जिसमें वो शब्द लिखा हुआ है, जिसमें वो शब्द लिखा हुआ है। Sub section means a subsection of that section जिस वर्ड में वो हुआ है, जिस सेक्शन में वो आया है। ओके, स्वेर का मतलब हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, स्वेर का मतलब हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। राइटिंग में भी कुछ इतना बढ़िया नहीं है। राइटिंग का मतलब होता है कोई भी प्रिंटिंग, लिथोग्राफी, फोटोग्राफी, सब कुछ राइटिंग में कवर हो जाएगी। और ईयर का मतलब होता है ब्रिटिश कैलेंडर वाला ईयर। ये ईयर भी बेटा हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अब आपको एक छोटा सा डिस्कशन मुझे करना है सेक्शन फोर का। अब मैं आपसे छोटा सा डिस्कशन करूंगा, ज्यादा बड़ा नहीं। देखो इसके लिए आपको थोड़ा सा बेसिक समझना पड़ेगा। क्या हुआ था, हम अभी पढ़ रहे हैं ग्यारह मार्च अठारह सौ सत्तानवे को general clauses act अठारह सौ सत्तानवे आया था, ठीक है। इस तारीख को ये एक्ट आया था, मानते हो? यानी इस तारीख के बाद जितने भी सेंट्रल एक्ट आए होंगे, इस तारीख के बाद जितने भी सेंट्रल एक्ट आए होंगे उनकी डेफिनेशन, उनमें जो वर्ड्स होंगे उनके लिए हम डेफिनेशंस यहां आकर ढूंढ सकते हैं। हाँ, बट मेरा क्वेश्चन है यहां पर भाई पहले भी एक general clauses act चलता था जो चौदह जनवरी अठारह सौ सत्तासी को आया था। इस पीरियड के बीच में जितने भी एक्ट्स आए होंगे, जितने भी एक्ट्स आए होंगे, क्या उनके लिए डेफिनेशंस जो अभी हमने पढ़ी वो यूज कर सकते हैं क्या? और तीसरा, इससे पहले भी एक general clauses act आया था, तो इस पीरियड के दौरान, इस पीरियड के दौरान जो एक्ट्स आए होंगे, जो एक्ट्स लागू हुए होंगे, क्या इस एक्ट में दी हुई डेफिनेशंस को, इस एक्ट में दी गई डेफिनेशंस को हम इन एक्ट्स के लिए, इन रेगुलेशंस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं? इसी का आंसर बेटा सेक्शन नंबर फोर देता है। सेक्शन नंबर फोर, दिमाग खोलकर सुनना जो मैं कह रहा हूं। कह रहा है इसको तीन पार्ट में बांटा गया है। एक, डेफिनेशन, आपने जो ईयर की डेफिनेशन पढ़ी, एफिडेविट की डेफिनेशन पढ़ी, इमूवेबल प्रॉपर्टी की डेफिनेशन पढ़ी, मूवेबल प्रॉपर्टी की डेफिनेशन पढ़ी, imprisonment, month, oath, person, section, ये जो आपने डेफिनेशंस पढ़ी है ना, ये जो आपने डेफिनेशन पढ़ी है, ये अप्लाई होंगी। कहां अप्लाई होंगी? उन सारे सेंट्रल एक्ट्स पे जो कब बने थे, थर्ड जनवरी अठारह सौ अड़सठ। यानी उन्होंने बोला अभी जो मैंने आपको डेफिनेशंस बताई ना, वो यहां से एप्लीकेबल होगी। इनके बाद जितने भी सेंट्रल एक्ट्स बन गए उन एक्ट्स में अगर ये वर्ड्स यूज हुए होंगे तो आप इन डेफिनेशंस का इस्तेमाल कर सकते हो, इन डेफिनेशंस का इस्तेमाल कर सकते हो। एंड जितनी भी रेगुलेशन जो है वो बनी थी चौदह जनवरी अठारह सौ सत्तासी के बाद। नेक्स्ट कुछ और डेफिनेशन है, जैसे कि कमेंसमेंट, जैसे कि फाइनेंशियल ईयर की डेफिनेशन, ऑफेंस की डेफिनेशन, रजिस्टर्ड की डेफिनेशन, शेड्यूल की डेफिनेशन, सब सेक्शन की डेफिनेशन, राइटिंग की डेफिनेशन। ये सारी डेफिनेशन आप किन पर लगा सकते हो? जितने सेंट्रल एक्ट या रेगुलेशंस जो बने हैं चौदह जनवरी अठारह सौ सत्तासी के बाद, चौदह जनवरी अठारह सौ सत्तासी के बाद, मतलब वो बोल रहे हैं अभी जो मैंने आपको शब्द बताए इस डेट के बाद जितने भी सेंट्रल एक्ट्स आए होंगे उस पर अगर ये वर्ड्स यूज हुए हैं तो आप इस वाले general clauses act में दी हुई डेफिनेशन का यूज कर सकते हो। बाकी जो कवर नहीं हुई, जैसे गुड फेथ, क्या आपको यहां पर गुड फेथ दिख रहा है कहीं? नहीं दिख रहा। और भी कुछ डेफिनेशन है जो आपको यहां पर नहीं दिख रही, उन डेफिनेशन को कब से अप्लाई किया जाएगा बेटा? जब ग्यारह मार्च को अठारह सौ सत्तासी को ये नया अठारह सौ सत्तानवे को जब ये नया एक्ट आया ना, तब उनके बाद आए हुए सारे सेंट्रल एक्ट्स पे लगाई जाएगी। नहीं समझा कोई बात नहीं, छोड़ देना, बट समझ गया होगा। मुझे लगता है मोस्टली आपको इसमें दिक्कत नहीं आई होगी, क्योंकि मैंने इसको चार्ट फॉर्म में आपको बता दिया कि कुछ डेफिनेशंस इस तारीख से अपनी इस तारीख के बाद के बनाए गए सेंट्रल एक्ट्स के लिए, कुछ डेफिनेशन इस तारीख के बाद बनाए गए सेंट्रल एक्ट्स के लिए, और कुछ डेफिनेशन इस तारीख के बाद बनाए गए सेंट्रल एक्ट्स के लिए। इस तरह से बाइफर्केशन किया हुआ है, इस तरह से बाइफर्केशन किया हुआ है। चलिए, तो ये हमारा सेक्शन फोर हो गया। ओके, उसके बाद एक और सेक्शन फोर है कि कुछ डेफिनेशन तो सारे लॉज पर लग जाती है, सेंट्रल गवर्नमेंट ये वाली डेफिनेशन तो सारे इंडियन लॉज पे लग जाती है, but four A as such इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इसको स्किप भी कर सकते हो। अब हम पढ़ेंगे बच्चों General rules of interpretation, general rules of construction. यानी अगर आप कोई सेंट्रल एक्ट पढ़ रहे हैं और उसको कैसे इंटरप्रेट करना है, उसके कुछ कॉमन रूल्स, उसके कुछ बेसिक रूल्स बेटा यहां पर सेक्शन फाइव से लेकर सेक्शन थर्टीन तक दिए हुए हैं। जैसे कि बात करते हैं सबसे पहले सेक्शन नंबर फाइव की। सेक्शन नंबर फाइव बच्चों ये कहता है कि अगर मान लो कोई सेंट्रल एक्ट, कोई सेंट्रल एक्ट किस दिन कमेंस होता है, ये कैसे पता चलता है? कमेंस मतलब किस दिन वो इनटू फोर्स आता है, किस दिन वो लागू होता है, इसके लिए रूल आपको सेक्शन नंबर फाइव में पता चल जाता है। जनरल रूल ये बोलता है, जनरल रूल क्या है? जनरल रूल is कि जिस दिन उस बिल को प्रेसिडेंट की, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की एसेंट मिल जाएगी, एसेंट मिल जाएगी, उस दिन हम मानेंगे कि वो एक्ट लागू हो गया है, उस दिन वो मानेंगे वो एक्ट लागू हो गया है। फॉर एग्जाम्पल मान लो एक एक्ट है एक्स वाई जेड एक्ट, ठीक है, उसको चार अप्रैल को, चार अप्रैल दो हज़ार तेईस को प्रेसिडेंट की एसेंट मिल गई। कितने बजे मिल गई? मान लीजिए शाम को पांच बजे उसको एसेंट मिल गई, या मान लीजिए तीन बजे, तीन बजे मान लेते हैं, तीन बजे एसेंट मिल गई। तो यहां पर आपको क्वेश्चन आएगा कि कौन सी तारीख को यह एक्ट लागू हुआ, तो आप कहना सर चार अप्रैल दो हज़ार तेईस को यह एक्ट लागू किया गया है। और कोई टाइम पूछ ले कितने बजे, कितने बजे लागू हुआ था, तो आप क्या कहोगे? तीन बजे। नहीं नहीं, तीन बजे तो साइन हुए हैं सर, फिर कौन सी तारीख को माना जाएगा? लॉ कहता है हम फ्रैक्शनल आवर्स को इग्नोर करेंगे, यानी हम ये मानेंगे तीन, ये देखना ये तीन अप्रैल है और ये चार अप्रैल है, यहां तीन बजे साइन हुए, लॉ ये मानेगा यहां पर बारह बजे, जी हां चार अप्रैल जब रात की इस जगह पर जब बारह बजे थे उस टाइम से ही मान लेंगे कि लॉ फोर्स में आ चुका है। यहां पर आवर्स का कोई चक्कर नहीं है, हमेशा कोई भी लॉ बारह बजे से ही लागू हो जाता है। ओके सर, नेक्स्ट, ये तो हो गया जनरल रूल मेरे बच्चा।
अब हम बात करते हैं एक्सेप्शंस की। एक्सेप्शंस की जैसे अगर आप बात करेंगे कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह की, कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह को प्रेसिडेंट की एसेंट कब मिली? प्रेसिडेंट की एसेंट कब मिली? उनतीस अगस्त दो हज़ार तेरह को, उनतीस अगस्त दो हज़ार तेरह को। तो एज पर जनरल रूल अगर मैं पढ़ूं तो भैया जिस दिन प्रेसिडेंट की एसेंट मिली उस दिन कंपनीज एक्ट लागू हो जाना चाहिए था, फोर्स में आ जाना चाहिए था। बट बट कंपनीज एक्ट के सेक्शन वन में हमने शुरू में पढ़ा था, कंपनीज एक्ट के सेक्शन वन में क्या बात लिखी हुई है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है, वो जब चाहे इसको क्या कर सकती है, फोर्स में ला सकती है, ऑफिशियल गैजेट में पब्लिक करके, ऑफिशियल गैजेट में पब्लिक करके, और इवन अलग अलग सेक्शंस को अलग अलग डेट पर लाने की पावर सेंट्रल गवर्नमेंट को दे दी। तो यहां पर मान लो सेंट्रल गवर्नमेंट ने सेक्शन नंबर वन तीस अगस्त को, तीस अगस्त दो हज़ार तेरह को ऑफिशियल गैजेट में पब्लिश कराया, तो कंपनीज एक्ट का सेक्शन वन कौन से दिन लागू हुआ? तीस अगस्त दो हज़ार तेरह को लागू हो गया, तीस अगस्त दो हज़ार तेरह को लागू हो गया। यही बात यहां पर मेरे बच्चा लिखी हुई है, ठीक है। एक ये तो हो गया exception number one. Second exception आता है, मान लो मान लो कोई रेगुलेशंस कोई रेगुलेशंस ऑफिशियल गैजेट में बारह दिसंबर को पब्लिश हुई, बारह दिसंबर दो हज़ार पब्लिश को पब्लिश करी गई ऑफिशियल गैजेट में, बट उस रेगुलेशन में क्लियरली लिखा था कि वो फोर्स में आएंगी, वो फोर्स में आएंगी एक जनवरी दो हज़ार तेईस से। तो हम कौन सी डेट लेंगे बेटा? हम डेट लेंगे एक जनवरी दो हज़ार तेईस की। तो जनरल रूल ये है कि जिस दिन प्रेसिडेंट का साइन मिल गया उस दिन हो गई, बट अगर उसी एक्ट में क्लियरली मेंशन है कि ये कब से होगा तो फिर वो वाला फॉलो कर लेना, और अगर ऑफिशियल गैजेट में छापा है और उसमें डेट मेंशन है कि ये कौन सी दिन से कम इनटू फोर्स आएगा तो हम वो वाला मान लेंगे। आइए तो यहां पर देखिए एग्जाम्पल पढ़ते हैं पहले। The Companies Act received president assent on उनतीस अगस्त, बट उसको सेक्शन वन को ऑफिशियल गैजेट में कब नोटिफाई किया? तीस अगस्त को किया गया, तीस अगस्त को। अकॉर्डिंगली कंपनीज एक्ट कौन से दिन को आया? ऑफिशियल गैजेट में वो जिस दिन पब्लिश हुआ था, यानी तीस अगस्त को आया। नेक्स्ट नेक्स्ट एग्जांपल देखो, सेबी सेबी रेगुलेशंस दो हज़ार पंद्रह किसने इशू करी थी? सेबी ने इशू करी थी। सेबी ने एक रेगुलेशंस लेकर आई, ऑफिशियल गैजेट में वो कौन सी दिन को आई?
चौदह अगस्त को उसे ऑफिशियल गैजेट में प्रिंट किया गया, लेकिन उसके अंदर क्लियरली लिखा था कि ये रेगुलेशन कौन सी तारीख से आएंगी, एक जनवरी दो हज़ार सोलह से आएंगी। तो इस केस में रेगुलेशन की कमेंसमेंट की डेट कौन सी मानी जाएगी, एक जनवरी दो हज़ार सोलह मानी जाएगी, ना कि जिस दिन वो गैजेटे में प्रिंट हुआ था, ना कि चौदह अगस्त दो हज़ार पंद्रह। अच्छा, एक और क्वेश्चन आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है इस पे कि मान लो अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, जैसे आप जानते हो कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह में सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है कि वो किसी भी सेक्शन को फोर्स में ला सकती है ऑफिशियल गैजेटे में पब्लिश करवा के, ठीक है। क्वेश्चन ये आता है, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट पब्लिश नहीं करवाती पब्लिश नहीं करवाती तो क्या कोर्ट के पास ये पावर है कि वो सेंट्रल गवर्नमेंट को लीगल ऑर्डर भेज के ये बोल दे कि तुम इन सेक्शंस को फटाफट से फोर्स में ले आओ क्योंकि बहुत ज्यादा टाइम हो गया है? तो लॉ कहता है the answer is no. तो ये आपको केस लॉ का नाम याद नहीं रखा है, जो मैंने कट करवा रखा है उसे कट कर दीजिएगा। अगर किसी एक्ट ने गवर्नमेंट को पावर दी है कि तुम जब चाहो तब इस एक्ट को पावर में लाना, तो इंडिया का कोई भी कोर्ट इशू नहीं कर सकता मैंडेमस। मैंडेमस में यहां पे लिख लीजिए legal order, legal order to inferior to inferior courts वगैरह के लिए जो लीगल ऑर्डर आता है विद अ व्यू, वो कंपेल नहीं कर सकता कि गवर्नमेंट को कि तुम इसे फटाफट से ऑपरेशन में ले आओ कि चार तारीख को तुम इसे नोटिफाई कर दो। नहीं, ये पावर सी जी की है, सी जी अपने आप एक्सरसाइज करेगी जब जरूरत होगी। बट क्या कोर्ट कोर्ट उन्हें जबरदस्ती तो नहीं कर सकता सेंट्रल गवर्नमेंट को कि इसे फटाफट फोर्स में ले आओ, बट क्या कोर्ट जो है वो क्वेश्चन पूछ सकता है? क्या कोर्ट क्वेश्चन पूछ सकता है कि गवर्नमेंट बहुत टाइम आ गया है, बहुत टाइम हो गया है तुम्हें पावर मिले, लेकिन तुमने अभी तक नोटिफाई नहीं करा, कब का प्लान है नोटिफाई करने का? तो यही नेक्स्ट केस लॉ में बोला है, कोर्ट ने यह हेल्ड करा था अगर सफिशिएंट टाइम हो गया है एक्ट को आए हुए, प्रोविजन को प्रेसिडेंट की एसेंट मिले हुए, लेकिन अभी तक सेंट्रल गवर्नमेंट ने उसे ऑफिशियल गैजेट में नोटिफाई नहीं किया, उसे फोर्स में नहीं लाया, तो कोर्ट जो है वो रिट देके, यहां पर भी रिट का मतलब अब ये लिख लीजिए, लीगल ऑर्डर पास करके गवर्नमेंट को डायरेक्ट ऑर्डर पूछ सकती है, क्वेश्चन पूछ सकती है, क्वेश्चन पूछ सकती है कि भैया कौन सी तारीख को तुम ला रहे हो ये तो बता दो। ठीक है, मैं तुम्हें ये नहीं कह सकती कि ले आओ, बट इतना तो पूछ सकती हूं ना कि कब ला रहे हो, तो वो चीज अलाउड है।
चलिए बाकी आगे का ये वाला पॉइंट आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। लास्ट वाला पॉइंट मैंने आपको समझा दिया है कि लॉ तीन बजे साइन हो चार बजे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये ऑफिशियल गैजेट में कितने बजे आ रहा है, वो रात के बारह बारह बजे क्या हो जाता है, इनफोर्स आ जाता है। तो लॉ जो है ना वो कॉग्निजेंस नहीं लेता, फ्रैक्शन ऑफ डे को मानता नहीं है। यानी अगर किसी एक्ट में लिखा है कि वो एक जनवरी को आएगा, कि वो एक जनवरी को आएगा, तो मतलब जैसे ही इकतीस दिसंबर खत्म होगी, रात के बारह बजेंगे क्लॉक में, तो वो एक जनवरी हो जाएगी, स्टार्ट हो जाती है एक जनवरी। इकतीस दिसंबर को जैसे ही रात बारह बजेंगे एक जनवरी स्टार्ट हो जाएगी, तो वहां से वो जो लॉ है वो लागू हो जाएगा, लागू हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इसी पॉइंट से रिलेटेड कि सर जब कोई लॉ लाया जाता है, तो जब कोई नया लॉ आता है तो क्या वो प्रोस्पेक्टिवली आता है या वो रिट्रोस्पेक्टिवली आता है? प्रोस्पेक्टिवली आता है या रिट्रोस्पेक्टिवली? मान लो एक लॉ को एक जनवरी को प्रेसिडेंट की एसेंट मिली, क्या हम इसे एक जनवरी से पिछले तीन सालों के लिए अप्लाई कर सकते हैं? इसको बोलेंगे रिट्रोस्पेक्टिवली। मतलब लॉ आज आया लेकिन हमने उसे फिर भी पुराने सालों में भी एप्लीकेबल कर दिया, जैसे कि वो पुराने सालों में भी एग्जिस्ट करता था। तो यहां पर बेटा नॉर्मल एजम्पशन ये है कि कोई भी लॉ जब आता है, कोई भी लॉ जब आता है तो हम उसे क्या मानेंगे कि वो प्रोस्पेक्टिवली आया, यानी जिस दिन से वो लागू किया गया है उसके बाद से ही उसकी एप्लीकेबिलिटी होगी। लेकिन अगर एक्सप्रेसली उसमें लिखा हुआ है, अगर उस लॉ में एक्सप्रेसली लिखा हुआ है कि नहीं मैं तो पुरानी डेट से नोटिफाई हुआ, यानी मान लो गवर्नमेंट ने चार जनवरी को कोई चेंज लाया और उसमें लिख दिया कि ये चेंज जो है विद इफेक्ट फ्रॉम एक जनवरी आएगा, तो भले ही गवर्नमेंट ने उसे नोटिफाई चार जनवरी को किया, लेकिन वो क्या होगा, लागू एक जनवरी से होगा। क्या गवर्नमेंट ऐसा कर सकती है? बिल्कुल कर सकती है, लेकिन उसके लिए उसे क्लियरली मेंशन करना होगा या उसकी लैंग्वेज में क्लियरली इंटेंशन बतानी होगी कि वो उसे रिट्रोस्पेक्टिवली करना चाहता है। तो यही बात है, कोई भी लॉ अगर आता है तो जनरली क्या मानते हैं उसे, जनरल एजम्पशन है कि हम उसे प्रोस्पेक्टिव मानते हैं, ये हमारी प्रिजम्पशन है, हम उसे रिट्रोस्पेक्टिवली नहीं मानते। लेकिन अगर क्लियरली लॉ में मेंशन है, क्लियरली एक्सप्रेस वर्ड से लिखा हुआ है कि नहीं मैं चार जनवरी को तो आया हूं बट मैं एप्लीकेबल एक जनवरी से होऊंगा, तो वहां पर हम क्या मानेंगे, रिट्रोस्पेक्टिव मानेंगे। या जो लॉ लैंग्वेज है, अगर आप लॉ की लैंग्वेज पढ़ते हो और उससे आपको क्लियर हो जाता है कि गवर्नमेंट इसे रिट्रोस्पेक्टिव बनाना चाहती है, तो फिर उसे रिट्रोस्पेक्टिव माना जाएगा। ठीक है, तो कैसे पता चलता है कि कोई भी लॉ प्रोस्पेक्टिव है या रिट्रोस्पेक्टिव है? बेटा उसकी लैंग्वेज पढ़ के, उसकी लैंग्वेज पढ़ के आपको समझ आ जाता है। चलिए नेक्स्ट आता है मेरे बच्चा सेक्शन नंबर सिक्स, ये बात करता है रिपील की। किसकी बात करता है? रिपील की बात करता है। पहले हम लोग रिपील का मतलब समझेंगे, रिपील होता क्या है। देखो मान लो सबसे पहले क्या हुआ करता था, कंपनीज एक्ट नाइनटीन थर्टीन हुआ करता था। फिर क्या आया, कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह आया। कंपनीज एक्ट नाइनटीन थर्टीन हुआ करता था, कंपनीज एक्ट, अरे नहीं सर बीच में नाइनटीन फिफ्टी सिक्स भी तो था। ओहो तुम्हें याद है, तुम तो बड़े होशियार हो। फिर उसके बाद कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह आया। ठीक है, अब जब नाइनटीन फिफ्टी सिक्स आया ना, तो ये एक्ट हो गया रिपील, और रिपील के बदले ये वाला हो गया, इसको बोलते हैं री इनेक्टेड एक्ट। इसे क्या बोलते हैं? री इनेक्टेड। यानी ये रिपील हुआ और ये नया एक्ट आ गया, ये नया एक्ट आ गया। और फिर एक दिन ये वाला एक्ट भी रिपील हो गया, इसे भी हटा दिया गया, और फिर ये वाला उसकी जगह एक नया एक्ट आ गया। यानी पुराने एक्ट को हमने क्या कर दिया, रिपील कर दिया, खत्म कर दिया। अब क्वेश्चन आता है सर, जब देखना, हाँ मेरे क्वेश्चन समझना। सबसे पहला क्वेश्चन ये आया सर, जितनी भी कंपनी कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में बनी है, क्या अब वो कंपनियां बंद हो जाएगी? क्योंकि वो एक्ट जिसमें उन्होंने खुद को रजिस्टर कराया था वो एक्ट तो उड़ गया, या अब उन कंपनियों को दोबारा से कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह में रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा? Good question. या मान लो एक शेयर होल्डर ने कॉल्स इन एडवांस दी थी कंपनी को कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह आने से पहले, जिस टाइम पर कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स लागू था। अब उसको इस पर क्या मिलने वाला था? इंटरेस्ट मिलने वाला था, उसको इंटरेस्ट मिलने वाला था। लेकिन जब तक उसको इंटरेस्ट मिलता उससे पहले ही कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स को रिपील कर दिया सरकार ने और कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह को ला दिया। तीसरा क्वेश्चन, मान लो एक डायरेक्टर को दस साल की दस साल की जेल हो गई थी, दस साल की जेल, ठीक है। अब जब डायरेक्टर को दस साल की जेल हुई कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में, पांच साल बाद क्या हुआ, वो पांच साल जेल में था, जेल में था, जेल में था, फाइव इयर्स कंप्लीट हो गए और कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स को रिपील कर दिया और नया कंपनीज एक्ट आ गया, कंपनीज एक्ट दो हज़ार क्या आ गया, कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह आ गया। तो वो कहने लगा कि भैया मुझे छोड़ दो, क्योंकि जिस एक्ट में मुझे सजा सुनाई गई थी वो एक्ट ही सरकार ने हटा दिया, तो अब इस सजा का क्या मतलब, वो एक्ट तो हट चुका है ना, ये बात ठीक है, ओके सर। तो यही इन सभी क्वेश्चंस के आंसर बेटा आपको मिलेंगे सेक्शन नंबर सिक्स में कि अगर कोई सेंट्रल लॉ या रेगुलेशन इस एक्ट के आने के बाद रिपील कर दी जाती है, ठीक है, है ना, तो उस रिपील से यानी कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के हटाने से पहले मैं सेकंड पॉइंट बताता हूं, कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के रिपील होने से उसके अंदर जितने भी काम हुए थे, जैसे कि कंपनीज बनी थी, क्या वो कंपनीज बंद हो जाएगी? The answer is no, it shall not affect. पुरानी कंपनियां जो कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में बन चुकी है उन पर कोई भी अफेक्ट नहीं आएगा। सर जो इंटरेस्ट मेरा एक्रू हुआ था कॉल्स इन एडवांस पे कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में, क्या वो राइट मर गया? लॉ में क्या लिखा है? The repeal shall not affect any right. कोई राइट, कोई ड्यूटी, कोई लायबिलिटी अगर आपको पुराने एक्ट जो रिपील हुआ है उससे मिली है तो उस पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट सर, सर जो जेल हुई थी दस साल की, सर सर जो दस दस साल की जेल हुई थी, पांच साल हुए, क्या आप छूट जाऊंगा? Shall not affect any penalty punishment, मतलब जो मिल गई उस पर कोई भी अफेक्ट नहीं आएगा। जो आपको पुराने लॉ में मिल गई ना, भले ही वो लॉ हटा दिया गया मानते हैं, लेकिन उसके अंदर जो राइट्स, जो पेनल्टीज थी वो कंटिन्यू करेंगी, वो कंटिन्यू करती रहेंगी। सर अगर कोई इंक्वायरी चल रही हो, मान लो पुरानी कंपनीज एक्ट में कोई फ्रॉड हुआ था और किसी कंपनी ने फ्रॉड किया था, कंपनी के प्रमोटर्स ने मिलके, उन पर इंक्वायरी चल रही थी कोर्ट में, उनमें प्रोसीडिंग्स चल रही थी, तो सर जैसे ही ये एक्ट जाएगा तो क्या वो प्रोसीडिंग्स बंद करके छोड़ दिया जाएगा? तो उन्होंने क्या, shall not affect any inquiry, litigation और रेमेडी टू सच क्लेम जो कि आपको वहां पर मिल गई थी, जो कि आपको कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में मिल गई थी। अब एक फर्स्ट पॉइंट हमारा पेंडिंग है, फर्स्ट पॉइंट देखना, ध्यान से समझना, इस पॉइंट को प्लीज ध्यान से समझना, बच्चा कंफ्यूज हो जाता है। देखो आप जानते हो कि कंपनीज एक्ट नाइनटीन थर्टी को, कंपनीज एक्ट नाइनटीन थर्टीन को कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स ने क्या कर दिया था, रिपील कर दिया था। और कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स को कौन रिपील कर रहा है? कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह। तो ये क्वेश्चन आता है सर, अगर नाइनटीन फिफ्टी सिक्स ने नाइनटीन थर्टीन को रिपील कर दिया था, नाइनटीन फिफ्टी सिक्स जब एक्ट आया था तो उसने क्या किया था, कंपनीज एक्ट नाइनटीन थर्टीन को हटा दिया था, है ना। तो जब हमने कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स को हटाया तो क्या नाइनटीन थर्टी वापस से रिवाइव हो जाएगा क्या? क्योंकि उसको रिपील करने वाला एक्ट ही रिपील हो गया। क्या क्या सर? अरे बेटा मैं ये कह रहा हूं कि क्या कंपनीज एक्ट नाइनटीन थर्टी वापस से रिवाइव हो जाएगा, यानी वापस से लागू हो जाएगा क्या, अगर उसे रिपील करने वाला एक्ट रिपील हो गया, खुद रिपील हो गया। तो लॉ ने यहां पर क्या कहा, the repeal, ध्यान से पढ़ना, the repeal shall not revive. Repeal Companies Act nineteen fifty six के रिपील होने से नहीं होगा रिवाइव, नहीं होगा रिवाइव, यानी कंपनीज एक्ट नाइनटीन थर्टीन रिवाइव नहीं होगा अगर कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स repeal हो चुका है, वो रिपील ही माना जाएगा, वो रिपील ही माना जाएगा। ये आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, फिर ये करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है sir, what is the what is the difference between difference between difference between repeal and deletion? Sir repeal and deletion, deletion को हम कई बार ओमिशन भी बोलते हैं। जैसे मैं अभी आपको एग्जांपल देता हूं, don't worry. आ, ये देखो, ये आ, ये मैंने खोल रखा है बच्चों general clauses act eighteen ninety seven. यहां पर अगर आप सेक्शन टू देख रहे होंगे तो सेक्शन टू पे क्या लिखा हुआ है, रिपील्ड। सेक्शन फाइव ए पे क्या लिखा हुआ है, रिपील्ड। सेक्शन थर्टीन ए पे क्या लिखा हुआ है, रिपील्ड। सेक्शन थर्टी ए पे रिपील्ड, सेक्शन थर्टी वन पे रिपील्ड, शेड्यूल पर रिपील्ड। दिख गया, रिपील्ड लिखा हुआ है। वहीं अगर मैं कंपनीज एक्ट पर जाता हूं और कंपनीज एक्ट का सेक्शन इलेवन पर जाता हूं तो सेक्शन इलेवन के आगे क्या लिखा हुआ है, ओमिटेड। दोनों से हट गया। अगर आप ध्यान देखोगे तो दोनों से ही हट चुका है। क्या हट चुका है, रिपील हो गया, वहां से सेक्शन अब नहीं पढ़ने की जरूरत, और इलेवन में ओमिटेड लिखा है, वहां से भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो इसमें उन्होंने पूछा कि भैया क्या डिफरेंस होता है जब गवर्नमेंट कहती है कि हमने सेक्शन को रिपील कर दिया या जब गवर्नमेंट कहती है हमने सेक्शन को डिलीट कर दिया, इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है। तो ये डिफरेंस बेटा आपको लर्न कर लेना है क्योंकि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये केस लॉ हुआ था नवरंगपुरा गांव धर्मदा मिलकत ट्रस्ट वर्सेस रामतुती जी रामाजी। क्या हुआ था इसमें? इसमें देखा गया कि रिपील जो है, अगर हम किसी प्रोविजन को रिपील करते हैं वो डिफरेंट होता है अगर हम किसी प्रोविजन को डिलीट करते हैं। एक्चुअली में देखा जाए तो दोनों से ही प्रोविजन एक्ट में से हटा दिया जाता है। दोनों ही केस में कॉमन क्या है कि अब वो एक्ट में प्रेजेंट नहीं है आज की तारीख में, चाहे ओमिटेड लिखा हो चाहे रिपील्ड लिखा हो। आज की तारीख की अगर मैं बात करता हूं तो वो सेक्शन हमें पढ़ने की जरूरत नहीं है। लेकिन क्यों गवर्नमेंट एक सेक्शन को कह रही है मैंने रिपील कर दिया और क्यों गवर्नमेंट एक सेक्शन को कह रही है मैंने डिलीट कर दिया, इससे इंपैक्ट क्या पड़ता है? तो यहां पर देखिए, रिपील का नॉर्मली ब्रिंग होता, नॉर्मली मीनिंग होता है कि complete deletion of the provision, completely उड़ा दिया उस प्रोविजन को, जैसे कि वो कभी एग्जिस्ट ही नहीं करता था, उससे रिलेटेड सारे राइट, सारे अफेक्ट जो हैं वो हटा दिए जाएंगे, वो सारे हटा दिए जाएंगे। जबकि डिलीशन का नॉर्मली मतलब होता है कि लॉ ने उसे आज की तारीख के लिए डिलीट कर दिया, लेकिन हां जितनी भी पुरानी चीजें थी, जितनी भी पुरानी चीजें थी वो वैसी की वैसी रहेंगी। So for the purpose of this section the above difference is too important. अगर आप सच में इस केस लॉ को पढ़ते हो ना तो ऐसा लगता है दोनों में उल्टा दिया हुआ। एक्चुअली में रिपील में होना चाहिए था कि वो रिपील में होना चाहिए था कि वो एग्जिस्ट करता है, उसकी राइट्स एंड ड्यूटीज इंपैक्ट नहीं करती, और डिलीट में होना चाहिए था कि भैया वो कंप्लीट डिलीशन हो गया। बट अब जो केस लॉ में बोला वो एग्जाम में तो वही लिखना पड़ेगा। नेक्स्ट चलते हैं सेक्शन नंबर सिक्स ए। नेक्स्ट कहा मेरे बच्चा, सेक्शन नंबर सिक्स ए पर चलते हैं। इस बात को ध्यान से समझना, पहले इसका बेसिक बताता हूं। देखो, अगर कम अगर गवर्नमेंट कंपनीज एक्ट में अमेंडमेंट लाना चाहती है तो कैसे लाएगी, क्या आपको पता है? अगर गवर्नमेंट कंपनीज एक्ट में कोई अमेंडमेंट लाना चाहती है तो क्या तरीका है उसको लाने का? मान लो कंपनी एक्ट में दो हज़ार पंद्रह में गवर्नमेंट जो है अमेंडमेंट लाना चाहती है, तो एक नया एक्ट आएगा जिसको हम बोलेंगे कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट दो हज़ार पंद्रह। मान लो दो हज़ार सत्रह में दोबारा चेंज लाना है तो एक और नया एक्ट आएगा। ये एक्ट का क्या पर्पस है? सिर्फ एक पर्पस है, इस एक्ट का पर्पस है to make amendment to make amendment in Companies Act दो हज़ार तेरह। मान लो दो हज़ार सत्रह में कोई अमेंडमेंट लानी है तो एक नया एक्ट बनाया जाएगा, कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट दो हज़ार सत्रह। मान लो कंपनी ने दो हज़ार उन्नीस में, गवर्नमेंट ने दो हज़ार उन्नीस में कंपनीज एक्ट में कोई सेक्शन में एडिशन डिलीशन जो भी करना है कैसे करेगा? मैं रूल्स की बात नहीं कर रहा, रूल्स को चेंज करना है वो तो सेंट्रल गवर्नमेंट कर लेगी, उसके लिए एक्ट बनाने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर एक्ट में चेंज करना है तो पार्लियामेंट के थ्रू वाला पूरा प्रोसीजर फॉलो होता है वो, है ना। तो यहां पर आएगा companies act, companies amendment act दो हज़ार उन्नीस। तो यानी आप जब कहते हो ना कि हम अमेंडेड लॉ पढ़ रहे हैं, कि हम आज का अप टू डेटेड लॉ पढ़ रहे हैं, हम आज का अप टू डेटेड लॉ पढ़ रहे हैं, तो उसका रियलिटी में मीनिंग है कि आप कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह पढ़ रहे हो, उसके बाद दो हज़ार पंद्रह वाले एक्ट ने जो चेंजेस करे वो पढ़ रहे हो, दो हज़ार सत्रह के एक्ट ने जो चेंजेस करे वो पढ़ रहे हो, दो हज़ार उन्नीस के एक्ट ने जो चेंजेस करे वो पढ़ रहे हो। यानी आप एक्चुअली में कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह नहीं, आप चार अलग एक्ट पढ़ रहे हो। कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह भी पढ़ रहे हो, कंपनीज आपको पता नहीं है बट आप पढ़ रहे हो। आपको बस हमने, क्योंकि इसने यहीं पर आके इन एक्ट्स ने चेंज किया तो आपको पता नहीं चला। बट अब गवर्नमेंट कहती है कि यार ये तो हमारे कंपनीज एक्ट में चेंजेस लाने के लिए हम इतने सारे अमेंडमेंट एक्ट ले आए, अब लोग हो जाएंगे कंफ्यूज, लोग हो जाएंगे कंफ्यूज। तो नॉर्मली क्या करती है गवर्नमेंट, कुछ टाइम बाद इन अमेंडमेंट एक्ट को क्या कर देती है, रिपील कर देती है, रिपील कर देती है। तो फिर क्वेश्चन आता है कि सर अगर हम इन अमेंडमेंट एक्ट को रिपील कर दें, अगर हम इन अमेंडमेंट एक्ट को रिपील कर दें तो क्या इन्होंने जो चेंजेस इस कंपनीज एक्ट में किए थे वो चेंजेस हट जाएंगे या वो चेंजेस इन एक्ट के रिपील होने के बाद भी रहेंगे? इसी चीज का आंसर आपको सेक्शन सिक्स ए में मिलता है, where any central act or regulation made after commencement of this act. अगर हमने कोई एक्ट लाया जो कि रिपील कर रहा है ऐसी एक्ट को, हमने एक एक्ट लाया, क्या एक्ट लाया होगा देखना, आज अगर गवर्नमेंट रिपील कर रही होगी तो गवर्नमेंट लाएगी कंपनीज एक्ट रिपील एक्ट, और इन चारों को क्या कर देगी, इन तीनों को क्या कर देगी, उससे रिपील कर देगी। तो वो वही कह रहे हैं, अगर गवर्नमेंट ने कोई एक्ट लाया जो रिपील कर रहा है ऐसे एक्ट को जिसने चेंज किया था सेंट्रल एक्ट को, उसको अमेंड करके, या उसमें आपने हो सकता है अमेंडमेंट कोई भी कर सकते हो, कोई चीज डिलीट करनी हो, कोई चीज ऐड करनी हो, या कोई चीज सब्स्टिट्यूट करनी हो, है ना। तो जब तक डिफरेंट इंटेंशन नहीं है तो कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट डिलीट होने से, उनके रिपील होने से उसने जो अमेंडमेंट लाए थे ना, वो अमेंडमेंट ऑपरेशन में ही रहेंगे। मतलब वो ये कह रहे हैं कि अगर कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट दो हज़ार पंद्रह रिपील भी हो जाता है, लेकिन उस एक्ट ने जो अमेंडमेंट दो हज़ार तेरह के एक्ट में लाए थे वो वैसे के वैसे ही क्या करेंगे, कंटिन्यू करेंगे, वैसे के वैसे ही क्या करेंगे मेरे बच्चा, कंटिन्यू करेंगे। ओके सर, नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं, नेक्स्ट सेक्शन पर आते हैं, रिवाइवल ऑफ रिपील्ड इनएक्टमेंट। मतलब मान लो गवर्नमेंट ने एक एक्ट था एक्स वाई जेड एक्ट, ठीक है, गवर्नमेंट ने उसे क्या कर दिया, रिपील कर दिया। गवर्नमेंट ने उसे क्या कर दिया, रिपील कर दिया। क्या गवर्नमेंट इस एक्ट को जो रिपील किया था, क्या अगर गवर्नमेंट चाहे तो इस एक्ट को वापस ला सकती है? फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल लेते हैं, मान लो कोविड चल रहा था, तो गवर्नमेंट ने कोविड से रिलेटेड लॉ बना दिया कि भैया आपको आरोग्य सेतु ऐप दिखाना हर जगह जरूरी है, ये इतना डिस्टेंस मेंटेन करना जरूरी है, और ये सब पूरा लॉ बना दिया। कोविड चला गया, गवर्नमेंट ने क्या किया, उस एक्ट को रिपील कर दिया।
कुछ सालों बाद फिर से कोविड आ गया, तो गवर्नमेंट ने क्या कहा, गवर्नमेंट ने कहा अरे यार ये तो वापस आ गया, इस एक्ट को वापस क्या कर दो, रिवाइव कर दो, इस एक्ट को वापस क्या कर दो, रिवाइव कर दो। तो यहां पर इसी की बात हो रही है कि अगर कोई सेंट्रल एक्ट या रेगुलेशन जो है अगर रिवाइव कर रही है कोई ऐसे एक्ट को जो पहले रिपील हो चुका था, तो गवर्नमेंट ऐसा कर सकती है, लेकिन उसके लिए गवर्नमेंट को एक्सप्रेसली मेंशन करना पड़ेगा, इंटेंशन मेंशन करनी पड़ेगी कि भैया वो ऐसा करना चाहती है और उसका purpose, to state that purpose कि वो पुराने एक्ट को ही रिवाइव करना चाहती है, ये क्लियरली उसे मेंशन करना पड़ेगा नया एक्ट लाके कि मैं पुराने वाले एक्ट को ही क्या कर रही हूं, रिवाइव कर रही हूं, मैं पुराने वाला एक्ट जो मैंने बंद कर दिया था क्योंकि कोविड चला गया था, मैं उसी एक्ट को वापस से क्या कर रही हूं, लागू कर रही हूं। चलिए ठीक है, ओके सर। फिर ये वाला पॉइंट आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं section number eight. Section number eight बहुत ही सिंपल सी बात करता है, इसको सीधा आप एग्जांपल ये वाला मत पढ़ना, सीधा एग्जांपल नंबर ट्वेंटी पढ़ना। क्या हुआ था मैं बताता हूं। एक सेक्शन है इनकम टैक्स एक्ट में, एक सेक्शन है जो आप सीए फाइनल में पढ़ोगे। इनकम टैक्स एक्ट में, income tax act nineteen sixty one में एक सेक्शन है वन वन फाइव जे बी। कौन सा सेक्शन है? वन वन फाइव जे बी, जिसमें लिखा है कि प्रॉफिट्स को, बुक प्रॉफिट्स को कैलकुलेट किया जाएगा as per as per Companies Act Companies Act nineteen fifty six. ऐसा इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन एक सौ पंद्रह जे बी में लिखा है कि अगर किसी कंपनी का प्रॉफिट निकालना है तो वो हम कंपनीज एक्ट दो नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के हिसाब से निकालेंगे। ये बात कहां लिखी है? इनकम टैक्स एक्ट में लिखी है। आज की तारीख में आप बताओ क्या हो गया? क्या आज की तारीख में कंपनीज एक्ट हटके क्या रियल लाइफ में कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह आ गया है या नहीं आ गया? बिल्कुल आ गया। अब क्वेश्चन आया, सर इनकम टैक्स एक्ट में तो आज भी कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स लिखा है, तो क्या एक सौ पंद्रह जे बी में मैं बुक प्रॉफिट्स अब दो हज़ार तेरह के हिसाब से निकालूं या नाइनटीन फिफ्टी सिक्स के हिसाब से निकालूं, क्योंकि इनकम टैक्स जब मैं खोल के पढ़ता हूं तो वहां तो यही लिखा है। तो उन्होंने कहा इसका आंसर आपको general clauses act देगा, इसका आंसर आपको general clauses act देगा कि भैया ओ भैया यहां पर जो आप प्रॉफिट निकाल रहे हो वो अब कंपनीज एक्ट मत देखना, अब तुम क्या देखना, कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह देखना। यही बात यहां पर लिखी है कि अगर किसी जगह रिपील्ड एक्ट का रेफरेंस दिया हुआ है, जैसे इनकम टैक्स एक्ट में रेफरेंस दिया हुआ है कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स का, जो कि रिपील हो चुका है, तो तुम क्या करना, इसकी जगह किसको रेफरेंस देना, इसकी जगह जो नया री इनेक्टेड एक्ट है, री इनेक्टेड कौन सा है, कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह, तुम उसको पढ़ना। यही बात सेक्शन एट बोलता है, वेयर this act और सेंट्रल एक्ट, ये एक्ट यानी general clauses act या सेंट्रल एक्ट या regulation made after this commencement of this act repeal या रीएनेक्ट कर देती है, मतलब इसे रिपील कर देती है बिना चेंजेस के, तो भैया जो रेफरेंस है दूसरे इनेक्टमेंट में, दूसरा इनेक्टमेंट कौन है बेटा, इनकम टैक्स, जो इनेक्टमेंट दूसरे दूसरे लॉ में या किसी दूसरे डॉक्यूमेंट में दी हुई है उस रिपील्ड इनेक्टमेंट की, तो अगर इंटेंशन अलग नहीं है तो हम नए वाले नए वाले एक्ट को रेफरेंस देंगे। यानी सिंपल सी बात है, अगर कहीं पर पुराने कहीं किसी भी लॉ में अगर पुराने कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स की बात लिखी है तो ऑटोमेटिकली आप उसको क्या समझ लेना कि वो आज की तारीख में नए कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह की बात कर रहा है। ये बात आपको general clauses act ने बता दी, ये बात आपको general clauses act के सेक्शन एट ने बता दी। ठीक है, चलिए क्लियर है सबको? Yes sir. Next आता है बेटा सेक्शन नंबर नाइन। नेक्स्ट आता है बेटा सेक्शन नंबर नाइन, जिसमें वेरी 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 इंपॉर्टेंट लिख लो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, ये क्या बोलता है section number nine? Section number nine कहता है, आप जानते हो हमने पढ़ा था कि भैया कंपनीज एक्ट में कंपनीज एक्ट में डिविडेंड कितने पे दिन में पे हो जाना चाहिए, within thirty days from within thirty days from date of declaration, from date of declaration, यही बात लिखी हुई है। मान लो डेट ऑफ डिक्लेरेशन है, मान लो एक एग्जांपल में डेट ऑफ डिक्लेरेशन है डिविडेंड की थर्टीएथ सितंबर, तो जब तुम थर्टी डेज काउंट करोगे, जब तुम थर्टी डेज काउंट करोगे तो ये तीस सितंबर को काउंट करना है या काउंटिंग एक अक्टूबर से स्टार्ट होगी, यही क्वेश्चन आ रहा है। तो इसी का आंसर general clauses act ने दिया कि अगर फ्रॉम वर्ड है तो ये जो फर्स्ट डे है ना जहां से फ्रॉम है इसको काउंट नहीं करेंगे, मतलब आपके थर्टी डेज कहां से काउंट होने स्टार्ट होंगे, एक अक्टूबर से लेके कहां तक जाएगी काउंटिंग, तीस अक्टूबर तक जाएगी। यानी इन थर्टी डेज के अंदर कंपनी क्या कर सकती है, इन थर्टी डेज के अंदर कंपनी क्या कर सकती है, डिविडेंड पे कर सकती है, डिविडेंड। फिर उसके बाद आपको पता है, अगर मैं इसी रूल को और आगे ले जाऊं, अगर तीस दिन में पे नहीं करा, अगर कंपनीज ने तीस अक्टूबर तक पे नहीं करा तो क्या होगा, सात दिन के अंदर, जहां पर वो थर्टी डेज कंप्लीट हुआ है उसके सात दिन के अंदर क्या करोगे, अनपेड डिविडेंड अकाउंट में डाल दोगे तो भैया अनपेड डिविडेंड अकाउंट में कितने दिन में डाल देंगे? यहां पर फिर ये तीस अक्टूबर काउंट नहीं होगी, फिर सात दिन कहां से मिलेंगे? इकतीस अक्टूबर से लेकर इकतीस से लेकर छह सितंबर तक, इन सात दिनों के अंदर कंपनी को क्या करना है? अनपेड डिविडेंड अकाउंट में पैसा जो है डाल देना है, अनपेड डिविडेंड अकाउंट में पैसा डाल देना है। यानी जिस दिन डिक्लेयर हुआ उस दिन को काउंट नहीं करेंगे, वहां से तीस दिन लेंगे और तीस दिन जहां पर खत्म हुए उसके बाद से नेक्स्ट दिन से आपको और सात दिन मिलेंगे अनपेड डिविडेंड अकाउंट में। इस तरह से काउंटिंग करी जाती है। यही बात सेक्शन नाइन में लिखी है कि अगर किसी लॉ में कैलकुलेट करने के लिए फ्रॉम वर्ड का इस्तेमाल हुआ है तो आप उसमें डे के अंदर फर्स्ट डे उन सीरीज में कौन सा डे काउंट नहीं करेंगे, एक्सक्लूड कर देंगे फर्स्ट डे, यानी थर्टीएथ सितंबर को काउंट नहीं किया जाएगा। और अगर कहीं पे टू वर्ड यूज है, अगर कहीं पे टू वर्ड यूज है, अगर कहीं पे टू वर्ड यूज है तो लास्ट वर्ड, लास्ट को इंक्लूड कर लिया जाएगा, लास्ट डेट को इंक्लूड कर लिया जाएगा, मतलब थर्टीएथ अक्टूबर जो है वो इंक्लूड कर ली जाएगी। तो यही एग्जाम्पल है, आप रीड कर लेना कि अगर तीस सितंबर है तो लास्ट थर्टीएथ डे कहां पे आएगा, तीस अक्टूबर को आ जाएगा और तीस अक्टूबर उसमें इंक्लूड होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आता है सेक्शन नंबर टेन। मान लो हम पढ़ते हैं, हम कई बार पढ़ते हैं कि कि भैया मेंबर्स जो हैं, अगर कंपनी दिक्कत करती है, मेंबर्स जो हैं वो एन सी एल टी के पास जा सकते हैं। बहुत सारे सेक्शंस में हमने पढ़ा था कि भैया अगर ये हो गया तो एन सी एल टी के पास चले जाना, वो हो गया तो एन सी एल टी के पास चले जाना, है ना। तो हमने मान लो बोला था इक्कीस दिन में भैया आप एन सी एल टी के पास जा सकते हो, किसी सेक्शन में लिखा है कि इक्कीस दिन में आप एन सी एल टी के पास जा सकते हो। अब जो ट्वेंटी फर्स्ट डे था वो था मान लो चार जुलाई दो हज़ार तेईस, यानी ट्वेंटी फर्स्ट डे खत्म हो रहा था चार जुलाई, और चार जुलाई को निकल जाता है, चार जुलाई को निकल जाता है हॉलीडे। चार जुलाई को क्या निकल जाता है? हॉलीडे, मतलब उस दिन आपका एन सी एल टी का ऑफिस था क्लोज। तो लॉ बोलता है भैया अब क्या करेंगे, क्या हमारी जो एप्लीकेशन है एन सी एल टी के पास क्या वो तीन जुलाई तक चली जानी चाहिए? ना ना ना, general clauses act करता है, कहता है कि अगर आपको किसी कोर्ट के पास जाना था, किसी अथॉरिटी के पास जाना था विद इन the time, और उस दिन लास्ट डे वो अथॉरिटी की छुट्टी थी, तो आपका जो उसका नेक्स्ट वर्किंग डे होगा ना, next working day, next working day हो सकता है पांच जुलाई को खुल जाए, पांच जुलाई को भी छुट्टी हो सकती है, छह जुलाई को, जब भी नेक्स्ट वर्किंग डे आएगा उस नेक्स्ट वर्किंग डे में जाकर आप एप्लीकेशन फाइल कर सकते हो। यही बात आपकी सेक्शन टेन में लिखी है। अगर किसी लॉ में बोला आपको डायरेक्ट किया गया है कि आप कोर्ट में जा सकते हो, ठीक है, आप ऑफिस में जा सकते हो प्रिस्क्राइब्ड पीरियड में, और उस दिन वो कोर्ट या ऑफिस, ऑफिस मतलब रजिस्टर्ड ऑफिस वगैरह, रजिस्ट्रार वगैरह के ऑफिस जाना है तो वो क्लोज था, लास्ट डे, वो उस पीरियड खत्म होने के लास्ट डे पर क्लोज था, तो आप कौन सा डे लोगे? नेक्स्ट डे, जिस दिन वो कोर्ट या ऑफिस खुलेगा। यानी चार जुलाई के बाद अगर वो पांच जुलाई को खुलेगा तो वो लास्ट डे बन जाएगा, छह जुलाई को खुलेगा तो वो लास्ट डे बन जाएगा, चार जुलाई के बाद अब वो जिस दिन भी खुलेगा ना यार, उस दिन आपका वो लास्ट डे होगा, उस दिन आप जाकर कर सकते हो फाइल, उस दिन आप जाकर कर सकते हो फाइल। ये वाला पॉइंट अब आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए उसके बाद आता है मेजरमेंट ऑफ डिस्टेंस। अगर किसी एक्ट में बोला गया है कि भैया, जैसे हम लोग ये देखते हैं इंडियन पार्टनरशिप एक्ट में बोलते हैं कि भैया आप जो है वो बिजनेस मना कर सकते हो, मतलब कॉम्पिटिंग बिजनेस मना कर सकते हो। मान लो लिख दिया टेन किलोमीटर, मान लो लिख दिया कि टेन किलोमीटर के रेडियस में नहीं किया जाएगा, टेन किलोमीटर के रेडियस में नहीं किया जाएगा। तो ये जो टेन किलोमीटर है और ए पॉइंट और बी पॉइंट के बीच अगर हम ऐसे ऐसे जाएं, ऐसे ऐसे जाएं तो टेन किलोमीटर होता है, और अगर हम एरियल डिस्टेंस नापें तो आठ किलोमीटर होता है, ठीक है। तो कौन सा वाला डिस्टेंस माना जाएगा? बाय रोड वाला डिस्टेंस माना जाएगा, बाय रिवर वाला माना जाएगा, या एरियल प्लेन माना जाएगा? तो इसी का आंसर देता है कि अगर किसी सेंट्रल एक्ट में डिस्टेंस की बात करी गई है तो वो हमेशा स्ट्रेट लाइन मानी जाएगी, स्ट्रेट लाइन। रोड उन, उन पॉइंट्स के बीच कैसा जा रहा हो उससे फर्क नहीं पड़ता, हम हमेशा कैसे मिनेंगे, हम हमेशा उसको स्ट्रेट लाइन में ही नापेंगे कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में स्ट्रेट कितना डिस्टेंस है, उससे उसे कैलकुलेट किया जाएगा, उससे उसे कैलकुलेट किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट आता है प्रोरेटा। ये आप लोग जानते हो प्रोरेटा। प्रोरेटा का बहुत ही सिंपल है बेटा। प्रोरेटा का मतलब होता है रेशियो, प्रोरेटा का मतलब होता है पार्ट कर देना, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक्साइज में लिखा हुआ है, ठीक है, एक्साइज ड्यूटी में, एक्साइज ड्यूटी एक तरह का टैक्स है, वहां लिखा हुआ है कि दो सेंटीमीटर की सिगरेट पे, दो सेंटीमीटर की सिगरेट पे चार रुपए का टैक्स लगेगा, चार रुपए का टैक्स लगेगा। ऐसा रेट लॉ ने प्रिस्क्राइब कर दिया, ऐसा रेट लॉ ने प्रिस्क्राइब कर दिया। मान लो I T C ने एक आठ सेंटीमीटर की सिगरेट बनाई और एक सोलह सेंटीमीटर की सिगरेट बनाई, तो इन पर कितना टैक्स लगेगा? Pro rata. Pro rata मतलब अगर दो सेंटीमीटर के लिए चार रुपए का टैक्स है तो आठ रुपए की आठ सेंटीमीटर की सिगरेट के लिए कितना टैक्स होगा? सोलह रुपए। सोलह रुपए के लिए कितना होगा? बत्तीस रुपए। ये आपने क्या किया? प्रो रेटा कर दिया। इसी की बात ये कर रहे हैं कि अगर कस्टम एक्साइज इस तरह के टैक्स में जो टैक्स लगाया जा रहा है वो क्वांटिटी बता के लगाया जा रहा, हो सकता है वेट कि एक किलो के लिए दस रुपए, आपने पांच किलो प्रोड्यूस करा तो कितना टैक्स लगेगा? पचास रुपए। तो measure value of goods merchandise पे लगाया जाएगा। सो जो ड्यूटी है वो सेम रेट पर लगाई जाएगी डिपेंडिंग अपॉन the quantity. अगर क्वांटिटी ज्यादा होगी तो टैक्स ज्यादा हो जाएगा, अगर क्वांटिटी कम होगी तो टैक्स जो है कम हो जाएगा। ठीक है, सो प्रो रेटा एक लैटिन टर्म है जिसका मतलब होता है प्रोपोर्शनेट एलोकेशन, यानी बंटवारा के अकॉर्डिंगली जितना है उसके हिसाब से बंटवारा उसमें किया जाएगा। For example, example number twenty two देखते हैं। देखिए एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी टू ये बोलता है कि मान लो एक्स ने बैंक से लोन लिया, एक्स ने बैंक से क्या लिया? लोन लिया एक लाख रुपए का, जिसकी गारंटी ए ने ली, बी ने ली, सी ने ली। ए ने फिफ्टी परसेंट की गारंटी ली, बी ने थर्टी परसेंट की गारंटी ली और सी ने ट्वेंटी परसेंट की गारंटी ली। तो अगर एक्स डिफॉल्ट करता है तो इनसे कितना परसेंट लिया जाएगा? सिंपल है, एक्स से लिया जाएगा पचास हजार, वाई से लिया जाएगा तीस हजार और बी से लिया जाएगा बीस हजार। यही बात इसमें बोली है, where several debtors are liable to the whole debt, उन्हें पूरा पैसा पे करना था और ईच is liable, और हमने उनका हिस्सा बता रखा है, तो जितना उनका हिस्सा था वो अपना अपना हिस्सा देके क्या करेंगे, छूट जाएंगे, अपना अपना हिस्सा देके छूट जाएंगे। नेक्स्ट आता है example number twenty three, not much important but बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल है, मतलब क्या बताऊं, इतना बड़ा लिखने की जरूरत ही नहीं थी, प्रो रेटा सिखाने के लिए इतना बड़ा तो लिखने की जरूरत नहीं थी। चलिए ये क्या बोल रहा है, मान लो एक कंपनी है, ठीक है, एक कंपनी है जो जिसमें सौ शेयर्स हैं, कितने शेयर्स हैं, जिसमें टोटल हंड्रेड शेयर्स हैं, और कंपनी ने क्या किया, दो रुपए पर शेयर का डिविडेंड दिया। दो रुपए पर शेयर का क्या दिया, दो रुपए पर शेयर का डिविडेंड, यानी टोटल डिविडेंड कंपनी कितना पे करेगी बताओ, टोटल डिविडेंड कंपनी पे करेगी दो सौ रुपए, क्योंकि सौ शेयर दो रुपए पर शेयर, तो दो सौ रुपए का टोटल डिविडेंड है। अब यहां पर उन्होंने बनाया कि मान लो चार शेयर होल्डर थे, एक के पास पचास, एक के पास पच्चीस, एक के पास पंद्रह, एक के पास दस।
एक ए बी सी डी, चार शेयर होल्डर थे, एक के पास पचास था, पच्चीस पंद्रह दस, एक के पास पच्चीस शेयर्स हैं, एक के पास पंद्रह शेयर्स हैं और एक के पास दस शेयर्स हैं। मुझे बताओ कितना मिलेगा? हम इसको डायरेक्टली भी निकाल सकते थे, फिफ्टी इंटू टू हंड्रेड, इसको हंड्रेड रुपीज का डिविडेंड मिलेगा, इसको पचास रुपए का, इसको तीस रुपए का, इसको बीस रुपए का। इसमें कोई दिमाग लगाने की बात है? कह रहे नहीं, हम तुम्हें ना प्रो रेटा मेथड से सिखाएंगे। पता है कैसे? कह रहे टोटल शेयर कितने थे सौ, तुम्हारे पास कितने थे पचास, टोटल डिविडेंड कितना है दो सौ, तो यहां पर जीरो से जीरो कट गई, जीरो से जीरो कट गई, आ गया हंड्रेड। मैंने कहा वाह क्या बताया। कह रहे ये देखो पचास अपॉन हंड्रेड ऐसे आता है सौ रुपए, ये तुमने डायरेक्ट कैसे मल्टीप्लाई कर लिया दो रुपए से? तो यही बात, the remaining share holder get this, है ना। चलिए, सो इसलिए इस एग्जाम्पल में कोई दम नहीं था। नेक्स्ट आती है सेक्शन नंबर थर्टीन। बड़ा प्यारा सेक्शन है मेरे बच्चा, बड़ा प्यारा सेक्शन है। आप हमेशा जब लॉ पढ़ते हो तो हर जगह लिखा होता है, मान लो एक सेक्शन में लिखा है, कंपनीज एक्ट के एक सेक्शन में लिखा है, if director if director if director contravenes if director contravenes then he is liable for penalty of rupees fifty thousand, then he is liable for penalty of fifty thousand. अब मान लीजिए वो सेक्शन एक डायरेक्टर थी शीला जो कि फीमेल है, उन्होंने वो वो डायरेक्टर थी, उन्होंने वो सेक्शन तोड़ दिया और वो कह रही है कि पेनल्टी मुझ पर नहीं लगेगी क्योंकि यहां पर बोला गया है he is liable for penalty of पचास हजार। यहां पर शी तो बोला ही नहीं गया, यहां पर शी बोला गया है क्या? नहीं, तो मुझ पर यह पेनल्टी नहीं लगेगी। तो फिर आता है general clauses act help में, वो ये कहता है कि देखो भले ही यहां पर ही लिखा है but he includes she, he includes she. तो यही बात देखो इस सेक्शन में लिखी हुई है कि अगर कहीं पर मस्कुलिन जेंडर लिखा हुआ है तो वहां पर वहां पर it includes female, it includes female, वो फीमेल को इंक्लूड करेगा, वो फीमेल को इंक्लूड, क्योंकि पहले जितने भी एक्ट बना करते थे वो मेल को देखकर बनाए जाते थे, मतलब जो वर्ड्स यूज होते थे, बट इंटरप्रिटेशन यही है कि दोनों जो है कवर होंगे। लेकिन इसका एक एक्सेप्शन है, एक भी नहीं बल्कि मुझे दो बताने चाहिए आपको। सर क्या दो एक्सेप्शन है बताओ ना। अगर लॉ की इंटेंशन ही, अगर लॉ की इंटेंशन ही थी कि वो सिर्फ मेल को कवर करना चाहता है। फॉर एग्जाम्पल, एक लॉ में लिखा है कि अगर फैमिली में फादर की डेथ हो जाती है, ठीक है, फादर की डेथ हो जाती है तो उसकी सारी प्रॉपर्टी उनके सन को मिलेगी, उनके एल्डर सन को मिलेगी, ऐसा बोल दिया। क्या यहां पर मैं ये कह सकता हूं कि नहीं, उनकी डॉटर भी यहां पर कवर होंगी? The answer is no, because वहां पर उनका इंटेंशन ही ये था कि वो किसको देना चाहते थे, बेटे को प्रॉपर्टी देना चाहते थे। ठीक है, तो इंटेंशन जो है लॉ की अगर मेल को कवर करने की थी तो वो ऐसा होता है। या मान लो कि अगर एक वर्ड कवर था कैटल, एक वर्ड है काओ और एक वर्ड है बुलक, ठीक है, कैटल में काओ प्लस बुलक दोनों कवर हो जाते हैं। अब मान लो गवर्नमेंट ने जी एस टी में लगा दिया कि कैटल की सप्लाई पर, कैटल की सेल पर कोई जी एस टी नहीं लगेगा, नो जी एस टी। तो यहां पर जब कैटल की सेल होगी तो नो जी एस टी बोला है, तो हम क्या समझे, क्या सिर्फ काउ भी कवर है या बुलक? दोनों कवर है, because cattle का मतलब है दोनों कवर हो जाएंगे। बट अगर लॉ में लिखा होता कि काउ की सेल में, काउ की सेल में नो जी एस टी, तो फिर बुलक की सेल पर जी एस टी लगता क्या? यहां पर देखो उनके पास एक वर्ड अवेलेबल था जिससे कि वो दोनों जेंडर को रिप्रेजेंट कर सकते थे, बट फिर भी गवर्नमेंट ने काउ वर्ड का इस्तेमाल किया, तो यहां पर उनका इंटेंशन सिर्फ काउ की सेल पर एग्जम्पशन देने के लिए था, बुलक की सेल पर नहीं था। मान लो अगर लॉ में लिख दिया कि नहीं, बुलक की सेल पर हम कोई जी एस टी चार्ज नहीं करना चाहते, तो क्या होगा? तो लॉ कहेगा सिर्फ बुलक को एग्जम्पशन मिलेगी, काउ की सेल पे टैक्स लग जाएगा। तो यही बात यहां पर लिखी हुई है, अगर हम पढ़ेंगे देखो, where a word connoting a common gender, अगर कॉमन जेंडर वाला वर्ड अवेलेबल है जैसे कि कैटल, जिससे कि दोनों जेंडर अवेलेबल हो सकते थे, बट फिर भी लॉ ने स्पेसिफिक जेंडर का स्पेसिफिक जेंडर का वर्ड यूज कर लिया, तो वहां पर यह प्रिजम्पशन जो है general clauses act की काम नहीं करती। यानी अगर लॉ में बुलक वर्ड लिखा हुआ है कि हम बुलक को सेल कर रहे हैं, हम बुलक को सेल कर रहे हैं, so it could not be interpreted to include cow, फिर हम बुलक के ऊपर ही वो वाला जो है प्रोविजन लगाया जाएगा, काउ के ऊपर वो वाला प्रोविजन माना नहीं जाएगा, क्योंकि वहां पर स्पेसिफिकली बुलक वर्ड लिखा था। नेक्स्ट आता है नेक्स्ट आता है ये तो मैंने आपको बता दिया कि अगर क्लियरली लिखा हुआ है मेल डिसेंडेंट को प्रॉपर्टी मिलेगी तो उसमें फीमेल डिसेंडेंट नहीं आएंगे। अगर लिखा है कि सारी प्रॉपर्टी मेल डिसेंडेंट को मिलेगी तो फिर आप उसमें फीमेल डिसेंडेंट को कवर नहीं करेंगे। सिमिलरली बेटा, अगर कोई सिंगुलर वर्ड है तो हम ये मानते हैं कि वो प्लूरल को इंक्लूड कर रहा है, एंड वाइस वर्सा, अगर कोई प्लूरल वर्ड लिखा है तो वो सिंगुलर को कवर कर रहा है। सर नहीं समझा, यही तो दिक्कत है तुम्हारी। रुको मैं तुम्हें एक क्वेश्चन दिखाता हूं इसका, इससे तुम्हें बेहतर समझ आएगा, क्योंकि एग्जांपल लूंगा सिमिलर सा, उससे बेटर है क्वेश्चन देख लेते हैं ना मॉड्यूल का। देखिए ये वाला क्वेश्चन देखना, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या लिखा हुआ है, कंपनीज एक्ट के एक सेक्शन में लिखा हुआ है कि whole time key managerial personnel shall not hold office in more than one company except its subsidiary companies। यहां पर क्या है बेटा, सिंगुलर है कि भैया सिंगुलर है, सब्सिडियरीज होता है तो प्लूरल होता है, सब्सिडियरी कंपनीज होता है ना। तो यहां पर क्वेश्चन आया कि general clauses act के सेक्शन थर्टीन को पढ़कर बताओ कि क्या होल टाइम के एम पी सिर्फ एक ही सब्सिडरी में बन सकता है या more than one subsidiary company में बन सकता है। तो बेटा मोर देन वन सब्सिडरी में बन सकता है, क्योंकि singular includes plural, singular includes plural. यानी भले ही यहां पर वर्ड सब्सिडरी कंपनी लिखा है, बट इसका मतलब ये नहीं कि वो सिर्फ एक सब्सिडरी कंपनी में बन सकता है, वो मल्टीपल सब्सिडरी कंपनीज में भी बन सकता है। यही बात सेक्शन नंबर थर्टीन आपको बताने की कोशिश कोशिश करता है। चलिए ठीक है, so words in singular shall include plural, ये आप कट कर देंगे, ये आप कट कर देंगे। उसके बाद आगे चलते हैं, यहां पर जनरल रूल्स हो गए। अब आते हैं पावर्स की बात और फंक्शंस की बात, जो उसके बारे में, और ये बहुत ही सिंपल है, अगर आप इसको सिंपल लेकर चलोगे तो सिंपल लगेगा, डिफिकल्ट बनाना चाहोगे तो बन सकता है, बट बिल्कुल सिंपल लेके समझना। देखो सबसे पहला सेक्शन क्या बोलता है, सेक्शन नंबर फोर्टीन। पहले इसका एग्जांपल देख लो। जैसा कि आप जानते हो कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह में सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है कि वो रूल्स बना सकती है। कब रूल बनाएगी? सेंट्रल गवर्नमेंट को जब लगेगा, जब ठीक लगेगा, टाइम टू टाइम वो रूल बना सकती है, वो रूल बना सकती है। यही बात बेटा सेक्शन फोर्टीन में लिखी है कि अगर किसी सेंट्रल एक्ट या रेगुलेशन में पावर दी गई है, कोई पावर दी गई है, जैसे कि रूल्स बनाने की पावर या कुछ और पावर दी गई है, तो जब तक इंटेंशन अलग नहीं है तब तक लॉ ये मानेगा कि वो पावर उस अथॉरिटी के द्वारा एक्सरसाइज कब करी जा सकती है, जब जब उसे लगेगा, जब जब जरूरत पड़ेगी वो अपनी पावर को एक्सरसाइज कर लेगी। यानी अगर कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह में अगर कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह में सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर थी रूल्स बनाने की, तो सेंट्रल गवर्नमेंट उस पावर को कब एक्सरसाइज कर सकती है, जब जब उसे ठीक लगेगा वो तब तब ये पावर एक्सरसाइज कर सकती है। बाकी नीचे का आपको ऐसा पढ़ने की जरूरत नहीं है।
उसके बाद आगे चलते हैं, नेक्स्ट सेक्शन नंबर फिफ्टीन। अगर किसी लॉ में अपॉइंटमेंट की बात करी गई है, किसी अथॉरिटी को अपॉइंट करने की बात करी गई है, तो उस अथॉरिटी को अपॉइंट, मान लो गवर्नमेंट को लॉ में लिखा है कि इस डिपार्टमेंट का जो अपॉइंटमेंट करना है चेयरमैन का, वो करने के दो तरीके हैं। क्या दो तरीके हैं? या तो आप उस डिपार्टमेंट के उस अपॉइंटमेंट को भरने के लिए उस पर्सन का नाम लिख सकते हो, जैसे कि लिख दिया श्री नरेंद्र मोदी जी, या आपने उनकी डेजिग्नेशन लिख दी, that is prime minister of India, कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, है ना। तो आप अगर किसी पर्सन को अपॉइंट करना चाहते हो तो आप उसका नाम भी लिख सकते हो, उसका टाइटल भी लिख सकते हो, दोनों से काम बन जाएगा। यही बात यहां पे लिखी है, where any law power to appoint any person, कि अगर आपको किसी पर्सन को अपॉइंट करना था और वो पावर आपके पास थी, अब आप उसे अपॉइंट करने जा रहे हो, तो अनलेस कुछ और ना मेंशन हो तो आप उस अपॉइंटमेंट को करने के लिए, आप उसे अपॉइंट करने के लिए या तो नेम से अपॉइंट कर दो कि I am appointing Shri Narendra Modi ji as the chairman of this department, जिस डिपार्टमेंट की पावर थी उनके पास, और दूसरा या आप उनका क्या कर दो, ऑफिस, वो कौन सा ऑफिस कौन सा टाइटल होल्ड करते हैं उस टाइटल का नाम लिख दो, तो मतलब आप उन्हें अपॉइंट कर रहे हैं। ठीक है, ओके सर। जब इस तरह का अपॉइंटमेंट होता है ना, जब आप टाइटल से अपॉइंट करते हो उनके ऑफिस से, तो उसको हम एक्स ऑफिशियो बोलते हैं, ex officio appointment. Ex officio एक लैटिन वर्ड है, ये हमने कहां सीखा था? आई ई पी एफ के आई ई पी एफ के चेयरमैन में हमने सीखा था। अगर मैं आपको दिखाऊं कहां गया, let me search let me search I E P F, तभी तो आपको याद आएगा कुछ पुरानी बातें। About us, about I E P F A की आई ई पी एफ अथॉरिटी में जाऊंगा। यहां पर देखिए कौन है, डेजिग्नेशन चेयरपर्सन है ये, किसके, आई ई पी एफ अथॉरिटी के चेयरपर्सन है, लेकिन एक्स ऑफिशियो, एक्स ऑफिशियो मतलब मनोज जी को ये पोस्ट कैसे मिली, क्योंकि वो एम सी ए की सेक्रेटरी हैं, क्योंकि वो एम सी ए की सेक्रेटरी हैं, इसीलिए। तो यही है chairperson of I E P F, secretary of M C A, इसी को हम बोलते हैं एक्स ऑफिशियो, एक्स ऑफिशियो। ठीक है, ओके सर। नेक्स्ट पॉइंट आता है, बहुत ही सिंपल कॉमन सेंस वाला पॉइंट है, बट यहां पर क्लैरिफाई किया गया है कि अगर किसी को अपॉइंट करने की पावर लॉ में दी गई है, मान लो जैसे एक एग्जांपल है, सी पी सी यानी कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर में कोर्ट के पास अपॉइंट पावर होती है कि वो रिसीवर को अपॉइंट कर सकता है। जब कोई पर्सन इंसॉल्वेंट हो जाता है तो उसका रिसीवर अपॉइंट किया जाता है, ऑफिशियल असाइनी बोलते हैं, ऑफिशियल रिसीवर बोलते हैं, तो रिसीवर अपॉइंट किया जाता है। तो उनको सिर्फ पावर किसकी दी गई है? अपॉइंटमेंट की दी गई है। क्वेश्चन ये आता है क्या वो इसे रिमूव भी कर सकते हैं, क्योंकि लॉ में तो सिर्फ अपॉइंटमेंट की पावर दी गई है। तो वहां पर बेटा सेक्शन सोलह आता है general clauses act का, जो ये बोलता है कि भैया अगर अपॉइंटमेंट की पावर है तो उसे रिमूव करने की पावर, उसे सस्पेंड करने की पावर, उसे डिसमिस करने की भी पावर होगी। यही बात चीफ जस्टिस के लिए भी है कि अगर कॉन्स्टिट्यूशन ने चीफ जस्टिस को पावर दे रखी है ऑफिसर, हाई कोर्ट के ऑफिसर और सर्वेंट्स को अपॉइंट करने की, तो उनके पास उसे सस्पेंड और डिसमिस करने की भी पावर है। तो कुछ बड़ा सेक्शन नहीं है, बट हाँ एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो कॉमन सेंस है, हो जाएगा। उसके बाद आता है substitution of functionaries. Substitution of functionaries, अगर किसी सेंट्रल एक्ट या रेगुलेशन में, ठीक है, किसी को कोई काम, कोई फंक्शन दिया गया है, ठीक है, एग्जीक्यूट करने के लिए कि आपको ये काम दिया गया है, तो आप मान लो गवर्नमेंट कोई काम असाइन करना चाहती है किसी को, ठीक है, मान लो कंपनी से रिलेटेड कोई काम देना है, ठीक है, जैसे कि अभी नया लॉ आ रहा था आई बी सी, तो कंपनी एक्ट ने क्या किया कि भैया हम क्या करते हैं, ये वाला जो काम है आई बी सी से रिलेटेड काम है, ये एन सी एल टी को दे देते हैं। एन सी एल टी को लॉ नया एन सी एल टी कहां बना है? कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह में बना, बट वो काम किसको पकड़ा दिया गया? आई बी सी के अंदर का जितना भी फंक्शन है वो किसको दे दिया गया? एन सी एल टी को दे दिया। तो आप क्या कर सकते हो, अगर कोई काम, कोई ऑफिस का फंक्शन देना है तो आप उस ऑफिसर का टाइटल लिख देना जो करंटली उस फंक्शन को एग्जीक्यूट कर रहा है, जो कि वो नॉर्मली एग्जीक्यूट करता है, काम उससे हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं सक्सेसर। सक्सेसर नॉर्मली कहां होंगे बेटा? ऐसे कॉर्पोरेशन जहां पर की परपेचुअल सक्सेशन है, ऐसे कॉर्पोरेशन जहां पर की परपेचुअल सक्सेशन है, जैसे कि आप जानते हो सेबी परपेचुअल सक्सेशन है, आर बी आई परपेचुअल सक्सेशन है, तो वहां पर एक अथॉरिटी बनाई गई है, Securities Exchange Board of India. तो कोई भी काम देना है, हमने क्या दिया भैया? सिक्योरिटीज एक्सचेंज बोर्ड को काम दे दिया। वहां पर लोग बदलते रहेंगे, उनके सक्सेसर्स आते रहेंगे, लेकिन काम कौन करेगा? सेबी करेगा। सो यही बात यहां पर लिखी है, इन एनी सेंट्रल एक्ट और रेगुलेशन जो कि इस एक्ट के आने के बाद बने हैं, it shall be sufficient कि अगर आप किसी लॉ में सक्सेसर की बात कर रहे हो फंक्शनरी की या कॉर्पोरेशन की जिनकी परपेचुअल सक्सेशन है, तो बस आप उनको मेंशन कर दो कि ये वाला काम हमने इन्हें दिया है। उनके जितने भी सक्सेसर्स होंगे ना, जितने भी सक्सेसर होंगे, मतलब अगर सेबी की पोजीशंस बदलती जा रही है। पहले पांच लोग थे ए बी सी डी, अब वो पांचों हट गए, अब नए लोग आ गए P Q R S T. तो अब वो काम करेंगे जो सेबी को दिया गया था, क्योंकि अब वो उनकी जगह आए हैं वो काम करने। ठीक है, ओके सर। नेक्स्ट आता है official chief and subordinate. Official chief and subordinate, मान लो आर ओ सी है, आर ओ सी के नीचे बहुत सारे ऑफिसर्स हैं, आर ओ सी के नीचे बहुत सारे एम्प्लॉइज हैं, क्योंकि अकेला आर ओ सी क्या क्या कर लेगा, इसीलिए उसके पास बहुत सारे क्या होते हैं, ऑफिसर्स होते हैं, और बहुत सारे क्या होते हैं उसके नीचे एम्प्लॉइज होते हैं। कोई काम अगर आर ओ सी को करने के लिए मना किया गया है तो क्या वो काम वो अपने ऑफिसर से करा सकता है या नहीं? नहीं करा सकता। क्या कोई लायबिलिटी अगर आर ओ सी, तो यहां पर इसको क्या बोलेंगे बेटा, आर ओ सी को हम बोलेंगे सुपीरियर, आर ओ सी को क्या बोला जाएगा, सुपीरियर, और इनको क्या बोला जाएगा, सबऑर्डिनेट्स। इनको क्या बोला जाएगा, सबऑर्डिनेट्स, जो कि उनके नीचे आते हैं। तो आर ओ सी अगर कोई भी अपना काम इन ऑफिसर को डेलीगेट कर देती है कि तुम मेरा काम कर दो, तो क्या जो पेनल्टी थी, जो चीजें मना करी गई थी, क्या वो इनको भी मना होंगी? मतलब अगर आर ओ सी को बोला था कि भाई तुम करप्शन नहीं कर सकते, तुम किसी से ब्राइब नहीं ले सकते, क्या वो ऑटोमेटिकली ऑफिसर्स पे भी अप्लाई हो जाएगा? So a law related to a law related, अबे चल क्यों नहीं रहा है, a law related to superior of an office apply to the subordinate. यानी अगर हमने आर ओ सी को किसी चीज के लिए मना किया है तो उसके जो नीचे जितने भी ऑफिसर्स वगैरह आते हैं, ये काम हमने लॉफुली, जो कि ऑफिसर और एम्प्लॉय क्या काम कर रहे हैं, आर ओ सी का ही काम करने वाले, क्योंकि इसीलिए उसने अपॉइंट करा, तो वो जो ड्यूटी अपने सुपीरियर की प्लेस पे कर रहे थे वो ये चीज अप्लाई नहीं कर पाएंगे। यानी सेम ड्यूटीज जो आर ओ सी के लिए थी वही सेम ड्यूटी उन ऑफिसर्स पे भी अप्लाई होगी जब वो उस काम को निभा रहे होंगे। ये आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं सेक्शन ट्वेंटी से चौबीस। अगेन बड़े ही सिंपल सेक्शंस हैं, है ना। लैंग्वेज थोड़ी सी इस एक्ट की मैं मान सकता हूं कि थोड़ी सी डिफिकल्ट है, अगर आप खुद से पढ़ोगे तो आपको दिक्कत होती है, बट वैसे इसमें कोई दिक्कत नहीं है सेक्शंस में, अगर आप समझ जाओगे तो एक बार इजीली एग्जाम में लिख पाओगे। नेक्स्ट है, आप जानते हो, इसका सीधा एग्जांपल लेते हैं पहले सेक्शन ट्वेंटी का। आप जानते हो कंपनीज एक्ट में एसोसिएट कंपनी की डेफिनेशन दी हुई है, ऐसी कंपनी जिसमें दूसरी कंपनी बीस परसेंट सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस रखती है, याद है ना, दी हुई है ना? हाँ सर दी हुई है। अब मान लो ये डेफिनेशन कहां दी हुई है, कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह में दी गई है। मान लो कि गवर्नमेंट ने रूल्स बनाए और रूल्स में एसोसिएट कंपनी वर्ड लिखा या गवर्नमेंट ने कोई नोटिफिकेशन निकाला, उसमें एसोसिएट कंपनी वर्ड लिखा, कंपनीज एक्ट के अंदर कोई रूल्स बनाए, कोई ऑर्डर निकाला, उसमें इस वर्ड का इस्तेमाल किया, तो इसका मीनिंग अब हम कहां ढूंढेंगे? क्या हम कंपनीज एक्ट वाला ही मीनिंग इन रूल्स में अप्लाई कर सकते हैं, इस नोटिफिकेशन में अप्लाई कर सकते हैं? The answer is yes. और ये बात कहां लिखी है बेटा? ये बात लिखी है सेक्शन नंबर ट्वेंटी में कि अगर किसी लॉ या रेगुलेशन में नोटिफिकेशन निकालने की power, order, scheme, rule, by law, ठीक है, ये सब निकल रहा है और उसमें कोई एक्सप्रेशन यानी कोई वर्ड यूज हुआ है, जैसे कि एसोसिएट कंपनी, उस नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है एसोसिएट कंपनी के बारे में, उसमें ऑर्डर के बारे में लिखा हुआ है, उस रूल बाय लॉ में लिखा हुआ है, तो अगर कुछ और क्लियरली मेंशन नहीं है तो जो मीनिंग एक्ट में था वही मीनिंग एसोसिएट कंपनी का उस रूल्स के लिए होगा। फॉर एग्जाम्पल मान लो collector word rule four land acquisition company rules nineteen sixty three में लिखा हुआ है, ठीक है, नाइनटीन सिक्सटी थ्री के रूल फोर में कलेक्टर वर्ड यूज हुआ है और इसी की डेफिनेशन लैंड एक्विजिशन एक्ट में कलेक्टर वर्ड की डेफिनेशन दी हुई है। तो क्या मैं रूल्स वाले वर्ड में जो कलेक्टर वर्ड है वो सेम मीनिंग असाइन कर सकता हूं जो वहां दिया हुआ था एक्ट में? The answer is yes. क्यों कर सकता हूं? Because ये बात हमें सेक्शन ट्वेंटी ने बताई है, because ये बात हमें किसने बताई है? सेक्शन नंबर ट्वेंटी ने बताई गई है। चलिए नेक्स्ट आता है section number twenty one. Section number twenty one किस बारे में बात करता है? ये कहता है अगर कंपनीज एक्ट में सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है, ये एग्जांपल है, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास रूल्स इशू करने की पावर है तो ऑटोमेटिकली हम ये मान लेंगे कि उसके पास उन रूल्स को चेंज करने की भी पावर है। यही बात, अगर किसी एक्ट में किसी अथॉरिटी को इशू करने की पावर दी गई है, इशू करने की पावर दी गई है, चाहे कोई नोटिफिकेशन इशू करने की पावर दी गई है, चाहे रूल्स इशू करने की पावर दी गई है, ऑर्डर या बायलॉज इशू करने की पावर दी गई है, ठीक है, ऑर्डर या बायलॉज इशू करने की पावर दी गई है, तो उस केस में उस केस में क्या होगा, उनके पास हम ये मान लेंगे कौन सी पावर है, उनके पास अमेंड करने की, चेंज करने की या वापस कैंसल करने की भी पावर उनके पास है। फॉर एग्जाम्पल, यहां पर देखना आप एग्जाम्पल पढ़ना, सुप्रीम कोर्ट ने एक डिसीजन दिया था कि section twenty one of the act, section twenty one of the act मतलब इस वाले सेक्शन की, जनरल क्लॉजेज एक्ट की बात कर रहे हैं, ऑफ the act यहां पे लिख लेना, जी सी ए, जी सी ए की बात हो रही है, अगर किसी अथॉरिटी के पास किसी नोटिफिकेशन को इशू करने की पावर है तो इसमें कोई डाउट ही नहीं है कि उसके पास उस नोटिफिकेशन को कैंसल या मॉडिफाई करने की भी पावर है। ये मान लिया जाएगा कि उसको लॉ ने पावर दी हुई है, मान लिया जाएगा कि लॉ ने उसको पावर दी हुई है। ठीक है, नेक्स्ट आता है मेरे बच्चा सेक्शन नंबर बाईस। इसको पहले एक एग्जांपल से समझते हैं। ये देखो यहां पे दिया हुआ एग्जांपल नंबर सेक्शन बाईस। अगर कंपनीज एक्ट, आप जानते हो कि कंपनीज एक्ट के different section different different time पे आए थे, जैसे कि acceptance of deposit by companies chapter याद है, पढ़ाया था chapter five, acceptance of deposit by companies, eligible company, हाँ कोई बात नहीं। डिपॉजिट चैप्टर ये कौन सी तारीख को आया? एक अप्रैल दो हज़ार चौदह को इसे ऑफिशियल गैजेट में नोटिफाई किया गया। मान लो इस चैप्टर के रूल्स सेंट्रल गवर्नमेंट ने बाईस मार्च दो हज़ार चौदह को ही बना लिए थे, यानी कुछ दिन पहले, इस चैप्टर के आने से पहले, इस सेक्शन के नोटिफाई होने से पहले सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसके सारे रूल्स बना लिए थे। तो क्या ये रूल्स बाईस मार्च से एप्लीकेबल होंगे या जिस दिन इससे रिलेटेड सेक्शन नोटिफाई होंगे उसके बाद ही होंगे? तो लॉ यहीं पर क्लियर करता है कि अगर रूल्स पहले बन भी जाते हैं वो तब तक इनफोर्स नहीं आएंगे जब तक उसका main section, main enactment force में नहीं आ जाता। यही बात यहां पे लिखा है, देखा कि अगर कोई रूल, बायलॉ या ऑर्डर बन भी जाता है ना, वो तब भी अफेक्टिव नहीं होता जब तक कि जब तक कि वो एक्ट या रेगुलेशन, वो एक्ट या रेगुलेशन जिससे वो रिलेट करते हैं वो नोटिफाई ना हो जाए। यही बात आपको सेक्शन नंबर बाईस में लिखी हुई है कि कोई भी रूल आपने बना दिया between passing and commencement of act, यानी एक्ट पास तो हो गया, देखो डिपॉजिट्स का चैप्टर पास हो चुका था, पास हो चुका था मतलब उस पर प्रेसिडेंट के साइन लग चुके थे, है ना, प्रेसिडेंट ने तो उनतीस अगस्त को पूरे कंपनीज एक्ट पे साइन कर दिए थे, लेकिन उसको कमेंस अभी नहीं कराया गया था क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट जिस दिन ऑफिशियल गैजेट में डालेगी उस दिन वो कमेंस होने वाला था। तो उसके बीच के पीरियड में अगर तुमने रूल्स बना भी लिए ना तो भी वो किसी काम के नहीं है, तो भी वो किसी काम के नहीं है। और यहां पर ये जो ऑर्डर वर्ड लिखा हुआ है ये कारोबारों के लिए लिखा हुआ है, आप पढ़ोगे ऑडिट एंड ऑडिटर चैप्टर में हमने पढ़ा भी था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आता है section number twenty three. Section number twenty three क्या कहता है कि देखो यहां पे पहले आपको दोनों मेथड समझने पड़ेंगे। दो मेथड होते हैं, देखो कितने मेथड होते हैं, दो मेथड होते हैं। मान लो आई सी आई के पास पावर है क्या, सीए कोर्स का सिलेबस चेंज करने की, सीए कोर्स का सिलेबस चेंज करने की, जैसे अभी किया भी है। अब लॉ में लिखा हुआ है, दो पॉइंट हो सकते हैं, method number one, method number two. Law में लिखा हुआ है कि I C A I has the power to alter C A syllabus, एक ये हो सकता है, और मेथड नंबर टू हो सकता है I C A I has the power to alter C A syllabus, लेकिन उसके आगे वर्ड ऐड कर दिया। क्या वर्ड ऐड कर दिया? After previous publications. क्या वर्ड ऐड कर दिया? After previous publication. अगर ये वर्ड ऐड हो जाते हैं, देखो पावर दोनों में, यहां पर भी आईसीआई के पास पावर है, यहां पर भी आईसीआई के पास पावर है कि वो सिलेबस चेंज कर सकती है, लेकिन जैसे ही ये वर्ड आ गए आफ्टर प्रीवियस पब्लिकेशन, इससे एक डिटेल्ड प्रोसीजर उसको फॉलो करना पड़ेगा। वो डिटेल्ड प्रोसीजर सेक्शन तेईस में दिया हुआ है। क्या देखो, अथॉरिटी यहां पर मान लो एग्जांपल है, सेबी के पास भी हो सकती है कि सेबी को हमने बोला कि तुम्हारे पास रूल्स बनाने की पावर है लेकिन तुम्हें पब्लिकेशन करना पड़ेगा। इसका एग्जैक्ट मतलब क्या है वो जानते हैं। मान लो अथॉरिटी जैसे कि आईसीआई, उसके पास पावर है टू मेक the rules, यानी टू चेंज the syllabus और bylaws, but before changing them या बिफोर मेकिंग देम, चेंज करना या उन्हें बनाने से पहले उसे, क्योंकि यहां पर यह वर्ड लिखा था आफ्टर प्रीवियस पब्लिकेशन, तो इसका मतलब है उसे पहले एक ड्राफ्ट रेगुलेशंस बनानी पड़ेंगी, ड्राफ्ट कि वो नया सिलेबस कैसा दिखता है। उस सिलेबस को क्या किया जाएगा, पब्लिश किया जाएगा for the information of persons likely to be effective, यानी आप लोगों के लिए, सीए स्टूडेंट्स के लिए पब्लिश कर दिया और बोला जाएगा कि देखो हम ये सिलेबस में चेंजेस लाने जा रहे हैं, आपको कोई कंसीडरेशन है, आपके कुछ ऑब्जेक्शंस हैं, कुछ सजेशंस हैं, तो आप हमें भेज सकते हो, हम उसे टेक केयर करेंगे। अब वो छप गया, फिर वहां पर ना पब्लिकेशन जो है वो किस मेथड से दी जाएगी, जैसा सेंट्रल गवर्नमेंट प्रिस्क्राइब करेगा उस मेथड में दे दी जाएगी, ठीक है। नाउ उस ड्राफ्ट को जब निकाला जाएगा तो उसमें एक डेट मेंशन होगी। क्या डेट मेंशन होगी कि कौन सी तारीख तक आप लोग अपने सजेशंस दे सकते हो, कौन सी तारीख तक, क्योंकि उसके बाद आपके जितने भी सजेशंस होंगे वो नहीं देखे जाएंगे, क्योंकि एक कट ऑफ डेट होगी ना जिसके बाद आईसीएआई कहेगा चलो अब फाइनल ड्राफ्ट बनाते हैं, अभी तो सिर्फ हमने ड्राफ्ट बनाया था, फाइनल सिलेबस बनाते हैं, तो आपके जो जो सजेशन आएंगे, अच्छा ये वाला सजेशन अच्छा इसको इनकॉर्पोरेट कर लेते हैं, ये बेकार सजेशन है, तो ऐसा वो कर सकता है। अब उसमें डेट मेंशन होनी चाहिए किसमें, जब वो ड्राफ्ट निकाला गया था। फिर अथॉरिटी क्या करेगी, वो रूल या बायलॉज बना लेगी, अगर उसे किसी और अथॉरिटी का अप्रूवल चाहिए होगा वो भी ले लेगी। लेकिन जब वो नए फाइनल रूल्स बना रही है ना, तो वो आपके ऑब्जेक्शंस या जो सजेशन आए थे वो उनको क्या करेगी, कंसीडर करेगी अपना फाइनल करते हुए, अपना फाइनल करते हुए जितने भी आपके ऑब्जेक्शन या सजेशन आए थे उनको कंसीडर किया जाएगा, उनमें से जो अच्छे होंगे वो इनकॉर्पोरेट कर लिए जाएंगे। अब क्वेश्चन आता है सर क्या आईसीएआई ने मान लो सिलेबस निकाला, ठीक है, आईसीएआई ने मान लो चार जनवरी को सिलेबस का ड्राफ्ट दिया और बोला कि तुम तीस जून तक अपने ऑब्जेक्शन या सजेशन दे सकते हो। तुम लोगों ने अपने ऑब्जेक्शन सजेशन दे दिए। अब तीस जून के बाद उन्होंने आपके ऑब्जेक्शन सजेशन लेकर पंद्रह जुलाई को एक और ड्राफ्ट फाइनल कर लिया, एक और ड्राफ्ट फाइनल कर लिया कि भैया हमने सारे ऑब्जेक्शन सजेशन, क्या उन्हें फिर से इस ड्राफ्ट को वापस से प्रिंट करना पड़ेगा कि भैया देख लो हमने आपके चेंजेस कर दिए हैं और कुछ है क्या? लॉ कहता है नहीं, एक बार पब्लिश कर दिया ना काम खत्म हो गया। ये बात कहां लिखी हुई है, यहां लिखी हुई है, to republish, it is not necessary for the authority to republish the rule rules in the amended form before the final issue. एक बार कर दिया आपका काम हो गया, नहीं तो ऐसे तो बार बार ही तुम्हारे सजेशन आएंगे, कभी रुकते नहीं रहेंगे। उसके बाद क्या होगा, जब फाइनल बन जाएगा तो इसको कहां पब्लिश किया जाएगा, ऑफिशियल गैजेट में पब्लिश किया जाएगा। और एक बार अगर ये ऑफिशियल गैजेट में पब्लिश हो गया तो ये क्या है, कंक्लूसिव प्रूफ है। कंक्लूसिव प्रूफ मतलब कि ऊपर का जितना भी प्रोसीजर था वो फॉलो हुआ है, उसे चैलेंज नहीं किया जा सकता। इस पर एम सी क्यू बन सकता है कि ये प्राइमरी एविडेंस है या कंक्लूसिव प्रूफ है। तो अगर एक बार ऑफिशियल गैजेट में रूल्स छप गए तो उसमें कोई भी गड़बड़ भी हुई थी ना, मान लो कोई प्रोसीजर में गड़बड़ हो गई आईसीएआई से, तो कोई बात नहीं, लॉ ये मानता है अगर कोई इरेगुलरिटी हो भी गई थी ड्राफ्ट में तो भी आप उसे क्वेश्चन नहीं कर सकते हो, क्योंकि वो कंक्लूसिव प्रूफ है। एक बारी ऑफिशियल गैजेट में छप गया मतलब सब कुछ ठीक हुआ है, ऐसा लॉ मान लेता है, ऐसा लॉ मान लेता है। चलिए next section number twenty four. Section number twenty four क्या कहता है बेटा? सेक्शन नंबर ट्वेंटी फोर का सीधा एग्जाम्पल पढ़ेंगे, पहले देखना। पहले हुआ करता था एक माइन एक्ट नाइनटीन थर्टी टू, ठीक है, कौन सा एक्ट हुआ करता था? माइंस एक्ट नाइनटीन ट्वेंटी थ्री, ठीक है, माइंस एक्ट नाइनटीन ट्वेंटी थ्री हुआ करता था। इसको रिपील कर दिया गया, रिपील मतलब हटा दिया गया, और एक नया माइंस एक्ट लाया गया नाइनटीन फिफ्टी टू। अब ये क्वेश्चन आया, इस माइंस एक्ट के अंदर जो रूल्स थे ये जो नया माइंस एक्ट आया इसके अंदर कोई रूल्स नहीं आए, तो क्या तो क्या ये जो पुराने माइंस एक्ट के रूल्स थे, क्या वो पुराने माइंस एक्ट के रूल्स इस माइंस एक्ट पर लगाए जा सकते हैं? तो देखिए, rules made under the repealed act, rules made under the repealed act deemed to be continue. हम ये मान लेंगे कि अगर माइंस एक्ट नाइनटीन फिफ्टी टू के खुद के नए रूल्स आते तो फिर वो फॉलो होते, वो नहीं लाया, इसका मतलब क्या है कि भैया इस सेक्शन की वजह से वो ही माना जाएगा कि नाइनटीन ट्वेंटी थ्री के अंदर जो बनाए गए रूल्स थे वही सेम नाइनटीन फिफ्टी टू के रूल्स में फॉलो किया जाएगा। यही इस सेक्शन की बात कर रहा है। कॉन्टिन्यूएशन ऑफ ऑर्डर, अगर पुराने एक्ट्स के अंदर कोई ऑर्डर आया था, ठीक है, कोई रूल बना था, कोई ऑर्डर, कोई नोटिफिकेशन, कोई स्कीम वगैरह आई थी पुराने एक्ट के अंदर जो कि रिपील हो चुका है, जिसका नया एक्ट आ चुका है, हम तब तक मानेंगे कि वो कंटिन्यू कर रहे हैं, हम तब तक मानेंगे वो कंटिन्यू कर रहे हैं जब तक कि कोई नया नया एक्ट या नया प्रोविजन उसके बिहाफ पे नहीं डाल दिया जाता। सो, अगर कोई सेंट्रल एक्ट या रेगुलेशन जो इस एक्ट के बनाया गया वो रिपील हो गया या री इनेक्ट हो गया विद और विदाउट मॉडिफिकेशन, तो अगर लॉ में क्लियरली कुछ मेंशन नहीं है तो उस एक्ट के अंदर किए गए नोटिफिकेशन ऑर्डर जो है वो क्या करेंगे, कंटिन्यू इन फोर्स रहेंगे, ठीक है, अंडर this notification. ये आपको यहां तक जो है पढ़ना है, बस यहां तक पढ़ना है, इसके आगे का आपको रीड करने की जरूरत नहीं है। चलिए फिर आते हैं बेटा कुछ मिसलेनियस सेक्शंस। मिसलेनियस सेक्शन में क्या बात, ये जो मैंने कट किया इसको कट कर लेना, ठीक है। फिर आते हैं मेरे बच्चा मिसलेनियस सेक्शन। मिसलेनियस सेक्शंस क्या बोलते हैं? मिसलेनियस सेक्शन में देखो पहला सेक्शन है सेक्शन नंबर पच्चीस। आपने कंपनीज एक्ट पढ़ा हुआ है, वहां पे ये बोला है कि इस पर इतना फाइन लगा देंगे, उस पर उतना फाइन लगा देंगे, उसकी रिकवरी का प्रोसीजर क्या होगा? तो वो कहते हैं, ध्यान से देखना, अगर कोई फाइन मान लो डायरेक्टर पे लगा दिया किसी सेक्शन के अंदर, तो what is the procedure of recovering it, है ना, कैसे गवर्नमेंट उसे रिकवर करेगी अगर वो खुद से फाइन नहीं पे कर रहे हैं। तो यहां पर आपको काम आता है general clauses act, recovery of fines का। ये बोलता है कि इंडियन पेनल कोड के सेक्शन तिरसठ से लेकर सेक्शन सेवेंटी तक और जो कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के जो प्रोविजन है जो भी लागू होंगे related to execution of warrant या फाइन्स के, वो सेम अप्लाई करेंगे to all the fines imposed under any act unless उस एक्ट के खुद रिकवरी के प्रोविजंस हों। यानी अगर किसी एक्ट में खुद के रिकवरी के प्रोविजंस हैं तो तो उस एक्ट में वो वाले रिकवरी के प्रोविजन एप्लीकेबल होंगे, बट अगर किसी एक्ट में फाइन तो लगा रखे हैं दबा के, लेकिन उसको रिकवर करने का प्रोसीजर बताना भूल गए हैं, तो general clauses act बोलता है कि तुम इंडियन पेनल कोड के सेक्शन तिरसठ से लेकर सेक्शन सेवेंटी के जो प्रोसीजर, वहां पर जो प्रोसीजर बताया गया है ना, उस प्रोसीजर को फॉलो कर लेना, उस प्रोसीजर को फॉलो कर लेना। नेक्स्ट आता है मेरे बच्चा सेक्शन नंबर छब्बीस। कौन सा section? Section number छब्बीस, that is अगर कोई ऑफेंस, अगर आपने कोई लॉ तोड़ा, कोई गलत काम किया जिसकी सजा दो या दो से ज्यादा एक्ट्स में बताई गई है, मान लो आपने फ्रॉड कर दिया, फ्रॉड की सजा भैया कंपनीज एक्ट में भी बताई गई है, I P C में भी बताई गई है चार सौ बीस में, तो यहां पर जब आप फ्रॉड कर लेते हो तो आपको सजा कंपनीज एक्ट में मिलेगी या I P C में मिलेगी या दोनों में। मान लो कंपनीज एक्ट में बोला दस साल की जेल, I P C में बोला दस साल की जेल है, ऐसे बीस साल को जेल में डाल दो, या ऐसा होगा। तो सबसे पहले ना आप वहां मत जाओ, कहां मत जाओ, सेक्शन छब्बीस पे, पहले आप कॉन्स्टिट्यूशन में जाओ। कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल बीस कहता है कि किसी भी पर्सन को प्रोसिक्यूट या पनिश नहीं किया जाएगा सेम ऑफेंस के लिए, यानी सेम गलती के लिए दो बार सजा नहीं दी जाएगी। और इसी सेम बात को बेटा रिपीट करता है, रिपीट करता है कि अगर कोई आपने ऑफेंस कर दिया, कोई एक्ट या ओमिशन कर दिया जो कि ऑफेंस है दो एक्ट्स में या दो से ज्यादा एक्ट्स में, तो जो ऑफेंडर है ना, जो ऑफेंडर है जिसने लॉ तोड़ा था, जिसने ऑफेंस किया है, वो लाइबल तो होगा लेकिन प्रोसिक्यूट भी होगा, पनिश भी होगा, ठीक है, लेकिन under any of these enactments but shall not be punished twice for the same offence, यानी वो पनिश नहीं होगा सेम ऑफेंस के लिए दो बार उसे पनिशमेंट नहीं मिलेगी कि भाई दस साल इधर जेल में डाल दिया, दस साल उसमें जेल में डाल दिया। हाँ, जिसमें ज्यादा सजा है वो वाली सुना दो, बट ऐसा मत करो कि दो बार, मान लो एक में बारह साल की बोली थी, एक में दस साल की बोली थी, एक में बारह साल की बोली थी, एक में दस साल की बोली थी, तो कौन से वाली कोर्ट कह रहा है बारह साल वाली सुना देते हैं, बट ऐसा नहीं बारह प्लस दस करके बाईस साल की तुमने कर दी, वो अलाउड नहीं है। ये आर्टिकल ट्वेंटी कॉन्स्टिट्यूशन का भी रोकता है और आपको general clauses act भी रोकता है। ओके सर, नेक्स्ट पॉइंट आता है, अब ये सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के अकॉर्डिंग है, सुप्रीम कोर्ट के अकॉर्डिंग सुप्रीम कोर्ट कहता है कि जब मैंने सेक्शन छब्बीस पढ़ा तो मेरा इंटरप्रिटेशन ये बोलता है कि कहीं पर भी ट्रायल पर रोक नहीं लगाई गई है। ट्रायल पर मतलब कि आप जो सुनवाई है, ट्रायल का मतलब होता है सुनवाई, आप दोनों में करो कोई दिक्कत की बात नहीं है, दोनों एक्ट में सुनवाई चलाओ, लेकिन जब सजा देने की बारी आएगी तो पनिशमेंट उसको दो बार मत देना। सुनवाई दोनों में कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, लेकिन अगर आप लिटरल इंटरप्रिटेशन देखोगे ना तो यहाँ पे प्रोसिक्यूटेड एंड पनिश्ड वर्ड लिखा है, तो एक इंटरप्रिटेशन ये भी है, बट ठीक है, यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि भैया आप ट्रायल और कन्विक्शन पे मुझे नहीं लगता कि कोई भी रोक टोक है, कोई भी रोक टोक है, बट यस पनिशमेंट दो बार नहीं मिलनी चाहिए, इस पर एकदम क्लैरिटी है, इस पर एकदम क्लैरिटी है। फिर ये सेम पॉइंट दोबारा रिपीट हुआ हुआ है सेक्शन से दोबारा आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो, नहीं पढ़ना चाहो दोबारा ऊपर भी यही लाइनें लिखी हुई है, नीचे भी यही लाइन लिखी हुई है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है अगर दो अल्टरनेटिव चार्जेस लगे हुए हैं, दो अल्टरनेटिव मतलब एक बंदे ने गलत काम किया और उसके ऊपर चार्ज, जरूरी नहीं होता कि एक ही चार्ज लगे, कई बार आप घर में घुसे, आपने घर में तोड़फोड़ करके किसी का मर्डर कर दिया, आप मतलब जिसने किया, ठीक है, पर्सनली मत लेना। अब ये जो मर्डर कर दिया है ना और जो तोड़फोड़ करी, ये दो चार्जेस हो गए, two alternative charges. Same trial में दो चार्जेस चल रहे हैं कि भैया इस बंदे ने ये भी गलती करी है और ये भी तोड़फोड़ भी करी है और ये भी करा है, तो दो गलती कर दी, तो ये तो दोनों अलग अलग चार्जेस है ना, ये सेम गलती के नहीं है, एक मर्डर का चार्ज लगा है और एक तोड़फोड़ का चार्ज लगा है। तो हो सकता है कि भैया आप आप प्रूफ हो जाए कि आपने मर्डर नहीं किया, लेकिन हाँ घर में जाकर तोड़फोड़ आपने ही करी थी, तो आपको तोड़फोड़ के लिए पकड़ लेंगे। तो यही, अगर आप किसी एक में छूट जाते हो इसका मतलब ये नहीं कि आप दूसरे में छूट जाओगे। अगर दो अलग अलग टाइप के चार्जेस लगे हैं, सेम ऑफेंस नहीं, चार्जेस ही अलग अलग लगे थे तो चलिए ठीक है, तो यही बात है। अगर दोनों सेम नहीं है इंग्रेडिएंट्स तो भैया दोनों में लगाई जाएगी। अगर दोनों आइडेंटिकल नहीं है, दोनों आइडेंटिकल नहीं है, दोनों में अलग अलग बातें करी गई हैं, तो फिर ये सेक्शन लगाया नहीं जाता। नेक्स्ट आता है meaning of service by post. Meaning of service by post, आप जानते हो कि कंपनीज एक्ट में कहीं जगह कई बार लिखा हुआ है कि हम मेंबर को बाय पोस्ट डॉक्यूमेंट भेजेंगे, बाय पोस्ट हम उसे भेजेंगे। क्वेश्चन ये आता है कि कंपनी ने कंपनी ने पोस्ट से मेंबर को डॉक्यूमेंट भेज तो दिया, पोस्ट से मेंबर को डॉक्यूमेंट भेज दिया, लेकिन वो मेंबर वो पोस्ट वालों से खो गया और मेंबर को नहीं मिला, तो क्या ये जो कंपनी ने मेंबर को भेजा था ये क्या माना जाएगा, उसकी तरफ से जिम्मेदारी खत्म हो गई या नहीं हुई? और यहीं पर आता है बेटा आपका लॉ, general clauses act, कि अगर किसी लॉ में डॉक्यूमेंट को पोस्ट से भेजने बोला गया है तो आपको सिर्फ तीन चीजें चेक करनी है। पहला, एड्रेस उस पर सही लिखा होना चाहिए, मतलब मेंबर का नाम, मेंबर का प्रॉपर एड्रेस। प्रीपे होना चाहिए, मतलब उस पर स्टैंप लगी होनी चाहिए, प्रीपे मतलब उस पर स्टैंप स्टैंप सारी पोस्ट पे लगी होनी चाहिए, और उसे आपने कौन सी पोस्ट से भेजा होना चाहिए, रजिस्टर्ड पोस्ट से भेजा होना चाहिए। कौन सी, रजिस्टर्ड पोस्ट की बात कर रहा है या रजिस्टर्ड पोस्ट एक्नॉलेजमेंट ड्यू की बात कर रहा है? रजिस्टर्ड पोस्ट की बात कर रहा है। सर दोनों में डिफरेंस क्या होता है? बेटा अगर आप रजिस्टर्ड पोस्ट से भेजते हो तो जो डाकिया होता है वो सीधा घर के नीचे चिट्ठी डाल के चला जाता है उस डॉक्यूमेंट को, लेकिन जब आप एक्नॉलेजमेंट ड्यू की बात करते हो तो वो चिट्ठी देने से पहले कहेगा भैया यहां पर साइन करो कि आपने ले लिया है, एक्नॉलेज करके जाता है। ये दोनों फर्क होता है। लेकिन सेक्शन क्या बोल रहा है? सेक्शन सत्ताईस बोल रहा है अगर किसी लॉ में सिर्फ सर्विस बाय पोस्ट बोला है तो आपको तीन चीजें देखनी है, प्रॉपरली एड्रेस होना चाहिए, स्टैंप लगी होनी चाहिए और पोस्टिंग बाय रजिस्टर्ड पोस्ट से किया होना चाहिए, यानी इससे किया है। अब वो उसे मिला नहीं मिला, खो गया, वो घर पर ताला लगा था, जो भी था उससे फर्क नहीं पड़ता, हम मान लेंगे कि भैया उसे जो है मिल गया, उसे जो है मिल गया। तो यही बात यहां पर लिखी हुई है। चलिए ये देखिए, जैसे कि not claimed not met, ये केस लॉ में हुआ था कि हम गए, डाकिया गया लेकिन वहां कोई मिला ही नहीं तो वापस आ गया। तो अगर वो वापस आ गया, नोट पोस्ट not met, कि वहां पर कोई मिला नहीं, तो क्या हम मान लेंगे कि हमने हमने तो भेज दिया था ना यार, तुम घर पे नहीं थे, इसमें तुम्हारी गलती है, हमने तुमने तुमने जो हमें एड्रेस दिया था हमने उस एड्रेस पे भेज दिया, तुम घर पे एक महीने से नहीं हो, बाहर घूमने गए हो, इसमें किसकी गलती है? हमारी तरफ से ड्यूटी कंप्लीट हो गई कि सर्विस बाय पोस्ट हो गया। अच्छा, मेरा एक क्वेश्चन है, अगर किसी लॉ में क्लियरली लिखा है कि आपको रजिस्टर्ड पोस्ट एक्नॉलेजमेंट ड्यू से भेजना है, तब क्या तब भी सिर्फ रजिस्टर्ड पोस्ट से भेजोगे तो काम चल जाएगा? अगर लॉ में क्लियरली मेंशन है, लॉ में क्लियरली मेंशन है कि हमें रजिस्टर्ड पोस्ट एक्नॉलेजमेंट ड्यू से ही भेजना था, तो वहां पर लॉ कहता है, अ नोटिस लॉ में लिखा हुआ है कि रजिस्टर्ड पोस्ट एक्नॉलेजमेंट ड्यू से भेजना है, तो फिर ये सेक्शन आपको प्रोटेक्ट नहीं करेगा अगर आप उसे नॉर्मल पोस्ट यानी रजिस्टर्ड पोस्ट से भेज देते हो, क्योंकि ये कब काम करता है, जब सिर्फ लिखा होता है सर्विस बाय पोस्ट वर्ड। अगर क्लियरली मेंशन है कि रजिस्टर्ड पोस्ट एक्नॉलेजमेंट ड्यू से ही भेजना है तो फॉलो करो ना, लॉ का इंटेंशन है यहां पर कि आरपीएडी से भेजना है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मान लो कि एक ओनर ने टेनेंट को एक ओनर ने टेनेंट को ये तीनों कंडीशन फॉलो करे, प्रॉपरली एड्रेस, स्टैंप लगाकर रजिस्टर्ड पोस्ट से भेज दिया। टेनेंट के पास जब पहुंचा, टेनेंट ने टेनेंट ने दरवाजा खोला और उस पर लिख दिया रिजेक्टेड और रिटर्न कर दिया, कह रहा है मुझे नहीं चाहिए, रिजेक्ट करके वापस कर दिया। तो यहां पर इस केस में क्या माना जाएगा, क्या ओनर ने अपने टेनेंट को जो नोटिस दिया था वो मान लिया जाएगा या नहीं मान लिया जाएगा? तो देखो, अगर लैंडलॉर्ड नोटिस भेजता है रजिस्टर्ड पोस्ट से प्रीपे वगैरह करके, तो और सेम टेनेंट रिटर्न कर देता है ये कहकर कि नहीं rejected, refused, it will be presumed कि नोटिस भेज दिया, उसने अपना काम कर दिया, तुम रिसीव करने से मना कर रहे हो, इसमें तुम्हारी गलती है, इसमें तुम्हारी गलती है। क्या ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया? यस सर, ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया। नेक्स्ट आता है सेक्शन नंबर अट्ठाईस। नेक्स्ट आता है सेक्शन नंबर अट्ठाईस। ये किसके बारे में बात करते हैं? ये बहुत ही सिंपल बात करता है, मैं फिर से बताता हूं। मान लो एक इनकम टैक्स एक्ट है, इनकम टैक्स एक्ट है नाइनटीन सिक्सटी वन, उसे एक किसी सेक्शन में, जैसे हमने पढ़ा था ना वन वन फाइव जे बी, उसे किसी सेक्शन में कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह का को रेफर करना है, तो वो क्या कर सकता है, उसके पास दो ऑप्शन है। या तो वो लिख देगा कि एज पर इनकम टैक्स अगर इस एक्ट को रेफर करना चाहता है, या तो वो उसका नाम लिख देगा एज पर कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह, या वो क्या कर सकता है एज पर अठारह ऑफ दो हज़ार तेरह। अठारह ऑफ दो हज़ार तेरह मतलब बेटा दो हज़ार तेरह का अठारहवां एक्ट था कंपनीज एक्ट, तो आप उसको नंबर और ईयर से भी पहचान सकते हो और उसके टाइटल से भी पहचान सकते हो, उसके टाइटल से भी पहचान सकते हो। सो, किसी भी सेंट्रल एक्ट या रेगुलेशन में अगर रेफरेंस देना है किसी दूसरे एक्ट को, तो आपको उसे करने के लिए या तो आप उसका टाइटल या शॉर्ट टाइटल लिख दो या उसका नंबर एंड ईयर लिख दोगे ना, उसका नंबर, या तो नाम लिख दो उस एक्ट का या उस एक्ट का नंबर और ईयर लिख दोगे तो हम मान लेंगे कि आपने उसका रेफरेंस दिया है। अगर आपको उसको सेक्शन या सब सेक्शन का रेफरेंस देना है तो वो भी आप ऐसे ही दे सकते हो। नेक्स्ट आता है, ये पॉइंट हमने ऊपर कवर हो जाएगा, देखना सेकंड पॉइंट क्या बोल रहा है। सेकंड पॉइंट ये बोल रहा है अगर किसी सेक्शन में, ठीक है, सीरीज ऑफ सेक्शन लिखे हुए हैं, सीरीज ऑफ सेक्शन लिखे हुए हैं, ठीक है, तो यहां पर पहला और आखिरी इंक्लूड होगा या नहीं होगा? सर नहीं, कुछ भी नहीं समझा सर, ये क्या। देखो बेटा, अभी तुमने ऊपर क्या पढ़ा था, ये general clauses act पढ़ रहे थे, यहां पर इन्होंने देखो क्या किया, इंडियन पेनल कोड का रेफरेंस दिया, और इंडियन पेनल कोड के कौन से सेक्शन का रेफरेंस दिया, सेक्शन तैंतीस और सेक्शन से सेवेंटी का रेफरेंस दिया। उन्होंने क्या बोला, general clauses act के general clauses act के सेक्शन थर्टी में, general clauses act के सेक्शन थर्टी में सेक्शन सिक्सटी थ्री से, ओ सॉरी ट्वेंटी फाइव में, यार general clauses act के सेक्शन ट्वेंटी फाइव में सेक्शन सिक्सटी थ्री से लेकर सेवेंटी पे कौन से एक्ट का, I P C act का रेफरेंस था। तो यहां पर ये जो सेक्शन सेवेंटी थ्री से लेकर सेवेंटी का रेफरेंस दिया गया है, इसमें सेक्शन सिक्सटी थ्री इंक्लूडेड है या नहीं है? मतलब हम सिर्फ सेक्शन सिक्सटी थ्री और सेवेंटी के बीच के सेक्शन की बात कर रहे हैं या सेक्शन सिक्सटी थ्री और सेवेंटी की भी बात कर रहे हैं? इसी बात को क्लैरिफाई करता है, इसी बात को क्लैरिफाई करता है ये कि अगर किसी एक्ट में साइटेशन दिया गया है दूसरे एक्ट के किसी पोर्शन का, अभी आपके सामने है ना general clauses act में इंडियन पेनल कोड का, इंडियन पेनल कोड के पोर्शन को साइट किया है, तो अगर इंटेंशन कुछ और नहीं है तो हम ये मानेंगे कि उसमें बिगिनिंग यानी सेक्शन सिक्सटी थ्री भी इंक्लूडेड है और एंडिंग यानी सेक्शन सेवेंटी भी इंक्लूडेड है। आपको बीच के सेक्शन नहीं, पूरे सेक्शन सिक्सटी थ्री से लेकर पूरे सेक्शन सेवेंटी को काउंट करना है इस साइटेशन के अंदर। इस साइटेशन के अंदर बहुत क्लैरिफिकेटरी नेचर है। आपने अगर ये सेक्शन नहीं भी लिखा होता ये सेक्शन में तो भी आप समझ जाते कि ये सारे ही सेक्शन की बात कर रहा है, सारे ही सेक्शन की बात कर रहा है। यहां पे आपको सेक्शन उनतीस और सेक्शन तीस पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो चलिए यहीं पर बच्चों हम क्लास को खत्म करते हैं।